Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं रीजनिंग के अंदर ब्लड रिलेशन के बारे में। तो दोस्तों ब्लड रिलेशन में से एक क्वेश्चन डेफिनेटली हर बार आता है, तो इसके बारे में हमें पता होना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों अगर आप ध्यान से करोगे तो ये जो अपना टॉपिक है बिल्कुल आसान है और बिल्कुल आसानी से आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन भी दिखाऊंगा जो बिल्कुल डिटो कॉपी, बिल्कुल डिटो कॉपी रिपीट हुए हैं। तो ये वीडियो आप पूरा देखना और ध्यान से देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि हमारे लिए ओल्ड पेपर करना हद से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप, आप चाहे paper 1st की बात कर लो या पेपर 2nd की, दोनों के दोनों पेपर हमारे लिए करना बहुत ज़रूरी है। इनके ओल्ड पेपर कीजिए अगर आपको नेट प्लस जे आर एफ लेना है तो। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों ये हमारा जुलाई 2018 का क्वेश्चन पेपर है जो री एग्ज़ाम हुआ था, दोबारा एग्ज़ाम हुआ था, कुछ लोगों का हुआ था अगर आपको पता हो तो। तो उसके अंदर ये क्वेश्चन आया था दोस्तों। ये क्वेश्चन आप देखिए यहाँ पे, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर दिए गए कूट में से सुम-, समुचित विकल्प को चुनिए। ये इन्होंने दिया है गाय दूध, मधुमक्खी शहद, शिक्षक, इसमें हमें बताना है। तो इसका आंसर हम बिल्कुल आसानी से दे सकते हैं। और यही क्वेश्चन बिल्कुल डिटो कॉपी आया है, पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ। ठीक है, ये तो आपने देख लिया जैसे जुलाई 2018 का है और पहले कब आया है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जून 2013 का क्वेश्चन पेपर है और इसके अंदर बिल्कुल सेम डिटो कॉपी यही क्वेश्चन आ गया। देखिए इसमें मधुमक्खी शहद, गाय दूध और शिक्षक दिया हुआ। उसमें क्या था कि ये जो गाय दूध है ये, ये पहले दिया था, ये बाद में दिया था, इस तरह था। तो यानी कि बिल्कुल सेम है दो, दोस्तों। अगर किसी ने ये पहले क्वेश्चन किया है तो अब जो क्वेश्चन आया था बिल्कुल उसका आंसर बिल्कुल आसानी से दे सकता है। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारे लिए ओल्ड पेपर करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके अलावा भी दोस्तों मैंने Videos काफ़ी बनाई हुई है जिसके अंदर मैंने बताया है कि जुलाई 2018 में कितने क्वेश्चन रिपीट हुए थे। करीब 18 क्वेश्चन ऐसे थे दोस्तों जो बिल्कुल डिटो कॉपी रिपीट हुए थे। तो, तो दोस्तों हमारे लिए paper 1st और 2nd ओल्ड पेपर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
हम बात करते हैं आज के क्वेश्चंस के बारे में, करते हैं ब्लड रिलेशन के बारे में। दोस्तों वैसे तो ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन करना आसान होता है, लेकिन काफ़ी बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर आप कुछ स्टेप को ध्यान में रखोगे, कुछ टिप्स को ध्यान में रखोगे तो आपको किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको कुछ स्टेप्स बताता हूँ जिनको आप ध्यान में रख के बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो देखिए, हमें क्वेश्चन के अंदर एक लड़का या लड़की, औरत, बूढ़ा, बुजुर्ग, इस तरह से कुछ दिया हुआ होता है। तो हमें क्या करना है कि अगर कोई मेल है तो उसके सामने प्लस का निशान लिखेंगे और अगर कोई फीमेल है तो उसके सामने माइनस का निशान रखेंगे, क्योंकि इससे हमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा और हमें पता चल जाएगा कि कौन लड़का और कौन सी लड़की है। देखिए अगर कोई आर नाम का लड़का है तो उसके आगे आर प्लस लिखेंगे और अगर लड़की है तो एस माइनस, इस तरह से लिखेंगे। कोई भी हम नाम दे सकते हैं जैसे एस पी आर क्यू, जो भी हमें देना है, बस प्लस और माइनस का हमें ध्यान में रखना है। और आगे आता है दोस्तों टिप्स नंबर टू। इसके अंदर क्या होता है कि अगर हमारा सेम लेवल है, जैसे कि भाई बहन है या कोई चाचा का लड़का है या पति पत्नी है, दोस्त है, तो उसके अंदर हम इस तरह से डिनोट करेंगे उसे, ठीक है। और तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों, अगर हमसे एक स्टेप ऊपर कोई रिश्ता है हमारा, जैसे कि हमारे पापा हो गए, हमारे चाचा हो गए या इस तरह से कोई भी हो गया, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से ऊपर से लेके नीचे इस तरह का साइन लगाएंगे। और आगे आता है दोस्तों, अगर हमसे दो लेवल ऊपर का कोई रिश्ता है, जैसे कि हमारे कोई दादा है, नाना है, दादी है या नानी है, इस तरह का कोई रिलेशन है, तो इसमें हम इस तरह का पोजीशन, इस तरह की पोजीशन हम बनाएंगे। तो दोस्तों अब हम इसके ऊपर क्वेश्चन करके देखते हैं कि किस तरह से हमारे क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से हो सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं जुलाई 2018 के क्वेश्चन पेपर से ही, ठीक है। अब इसमें देखिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 24 है। एक महिला ने अपने पति से राकेश का परिचय कराते हुए कहा। अब दोस्तों हमें यहाँ पे एक एक लाइन को लेके चलना है, थोड़ी थोड़ी लाइन को लेके चलना है ताकि हमें आसानी से समझ में आ सके। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसने कहा कि एक महिला ने, देखिए हमने यहाँ पे पहले एक महिला इस तरह से लिख लिया और इसके सामने माइनस का निशान लगा दिया। इससे हमें पता चल रहा है कि ये कोई पर्सन है, ये फीमेल है। आगे देखिए, अपने पति से राकेश का परिचय कराते हुए, अपने पति, ये इसका हस्बैंड हो गया, ठीक है, और राकेश का परिचय, ये देखिए ये राकेश है, ये महिला है, अपने पति से राकेश का परिचय करवा रही है। तो अब हम आगे देखते हैं कि आगे क्वेश्चन में क्या कहा है। इसके भाई के पिता, अब ये कह रही है कि इसके भाई के पिता यानी कि राकेश के भाई, यानी कि राकेश के भाई के पिता, इस तरह से हमने लिख दिया। यहाँ पे दोस्तों हमें एक एक जो स्टेप है ना वो बड़े बड़े ध्यान से करना है। अब देखिए राकेश लिख दिया, फिर आगे भाई लिख दिया, इन दोनों के सामने प्लस प्लस लगा दिया तो हमें पता चल रहा है कि ये मेल है। और फिर हमने ये इस तरह से लिख दिया, इस तरह से हॉरिजेंटल लिख दिया।
हॉरिजेंटल साइन दे दिया, इससे क्या पता चल रहा है कि इन दोनों का लेवल सेम है। और इसके भाई के पिता, पिता को हमने यहाँ पे लिख दिया, इतना लिख दिया दोस्तों। आगे हम देखते हैं आगे क्या है कि इसके भाई के पिता, इसके भाई के पिता, देखिए इसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलौते पुत्र है, यानी कि मेरे दादा के इकलौते पुत्र, यानी कि जो महिला है उसके दादा के इकलौते पुत्र क्या होंगे, ये हो गए, यानी कि महिला के जो पिता है वो उसके दादा के इकलौते पुत्र हो गए, ये यहाँ पे आ गई। और ये क्या कह रहा कि इसके भाई के पिता, यानी कि राकेश के भाई के पिता ये हो गए पी, और महिला के दादा के इकलौते पुत्र हो गए एफ, यानी कि यहाँ पे आपको पता चलेगा कि एफ जो, यानी कि जो पी और एफ है ये दोनों के दोनों एक ही पर्सन है, एक ही आदमी है ये दोनों के दोनों, ठीक है, यहाँ से हमें पता चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ से क्या होगा कि अब देखिए दादा के दादा, दादा का बेटा क्या होता है अपना, और इसने कहा है कि इकलौते पुत्र, इकलौते पुत्र का मतलब क्या हुआ, उसका बाप, यानी कि जो महिला है उसका पिता और राकेश का भाई है उसका पिता, ये दोनों के दोनों एक ही आदमी है। तो क्या हुआ इसका मतलब कि जो महिला है, राकेश है और ये राकेश का भाई है, ये तीनों के तीनों आपस में भाई बहन है। तो इससे हमें अपना जो आंसर आएगा दोस्तों वो क्या आएगा कि जो महिला है वो राकेश की क्या लगती है, बहन लगती है। तो दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं कि जो महिला है वो राकेश की क्या लगती है, बहन लगती है। तो इस तरह से यहाँ पे हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और दोस्तों आप इस वीडियो को रोक के देख लेना, आसानी से ये ग्राफ आपको समझ में आ जाएगा। और अगर कोई बात समझ में ना आए तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा क्वेश्चन है।
अब ये देखिए दोस्तों हम अगला क्वेश्चन देखते हैं 24। इसमें कहा है कि अजय राकेश का दोस्त है। तो सबसे पहले हम अजय और राकेश का रिलेशन इस तरह से लिख लेंगे। एक बुजुर्ग की ओर इशारा करते हुए अजय ने राकेश से पूछा वह कौन है, यानी कि अजय ने राकेश से पूछा एक बुजुर्ग की ओर इशारा करते हुए कि वो कौन है, यानी कि एक ये बुजुर्ग है, इसकी ओर इशारा करते हुए अजय ने राकेश से पूछा कि ये कौन है। ठीक है, आगे देखते हैं। राकेश ने कहा, अब देखो राकेश बता रहा है, ये जो राकेश है ये बता रहा है कि उसका बेटा मेरे बेटे का चाचा है, यानी कि उसका बेटा, बुजुर्ग का बेटा, ये हमने लिख लिया, ड्रॉप डाउन नीचे की तरफ ऐसे लिख लिया, बुजुर्ग का बेटा राकेश के बेटे का चाचा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप एक बार इस फिगर को अच्छे से देखिए और इसमें जो बातें लिखिए इन दोनों को पढ़िए, आपको ये पूरा का पूरा ग्राफ बिल्कुल समझ में आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों आगे हम देखते हैं कि ये देखिए इसने कहा है कि मेरे बेटे का चाचा, यानी कि मेरे बेटे का अंकल क्या होता है, अब राकेश का क्या होगा, यानी कि सेम रिलेशन हो जाएगा, सेम लेवल का रिलेशन हो जाएगा, भाई का हो जाएगा। ठीक है, और जो भाई का जो पिता होता है वो क्या होता है अपना, वो होता है बाप होता है।
और यहाँ पे देखिए दोस्तों हमें पता चल रहा है कि राकेश के बेटे का चाचा हो गया ये, ठीक है। और जो अपने बेटे का चाचा जो होता है वो अपना क्या होगा, अपना भाई हो जाएगा, और अपने भाई का जो पिता होता है वो अपना भी पिता होता है। तो यहाँ से अपना आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ये फादर आ जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस ग्राफ को आप अच्छे से देखना, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर और दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान देने वाली है कि हमने प्लस और माइनस कहीं भी नहीं लगाया। तो दोस्तों प्लस माइनस का यूज़ हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि इसके अंदर सभी के सभी मेल की बात हो रही है, कहीं भी फीमेल का जिक्र नहीं है, तो इसलिए हमने प्लस माइनस का जो जो ट्रिक है वो यहाँ पे हमने नहीं लगाई। अब ये देखिए दोस्तों हमारे पास अगला क्वेश्चन है, इसमें कहा है कि सी और डी बहनें हैं। तो सबसे पहले हमने सी और डी का रिलेशन यहाँ पे इस तरह से लिख लिया, सी और डी दो बहनें हैं। उसके बाद में ए और बी भाई है, उसके बाद में हमने ए और बी दोनों का लिख लिया, ए और बी दोनों भाई और इनके सामने प्लस प्लस निशान लगा दिया। अब देखिए ई जो है ए का पुत्र है, ई जो है ए का पुत्र, इस तरह से हमने लिख लिया। जो ये ई है ए का बेटा है, इस तरह से हमने लिख लिया। अब देखिए और डी का भाई है, यानी कि ई जो है ए का तो पुत्र है और डी का भाई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमने ये लिख दिया और यहाँ पे हमने ब्रदर लिख दिया। अब देखते हैं कि बी का सी से क्या संबंध है, यानी कि इस बी का इस सी से क्या संबंध है, ये हमें देखना है। तो देखिए हम क्या किस तरह से निकालते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए कि इसने पहले ही कहा था कि सी और डी बहनें, ये दोनों की दोनों बहनें हैं, यानी कि जो रिलेशन डी का बी के साथ होगा वही सी का बी के साथ होगा। अब हम देखते हैं कि डी का बी के साथ क्या रिलेशन है। अब देखिए यहाँ से हमने जब ग्राफ ड्रॉ किया था तो उसमें पता चला कि जो डी है वो ई की बहन है, यहाँ से हमें पता चल रहा है, ठीक है। और जो ई है, ई जो है ए का बेटा है, तो क्या हुआ कि जो डी है वो ए की भी बेटी हो गई, यहाँ से आपको पता चल रहा है। क्योंकि अब इसमें देखिए दोस्तों ई जो है ए का बेटा है, ठीक है, और जो ई है डी का भाई है। तो क्या हुआ कि जो डी है डी ए की बेटी हो गई, यहाँ से हमें पता चल रहा है, ठीक है। और ए जो है बी का भाई है, यानी कि अब क्या होगा, यहाँ से हमारा क्या निकल के आ रहा है कि जो बी है वो डी का क्या हो जाएगा, चाचा हो, यानी कि यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है कि डी और बी का क्या संबंध है, चाचा का रिलेशन है इसके अंदर। तो दोस्तों आप ये ग्राफ देखना, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। और दोस्तों इस पीडीएफ में हमने और भी काफ़ी तरह के क्वेश्चन दे रखे हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए, जो हमारे पीछे जो क्वेश्चन पेपर में रिपीट हुए हैं वो अच्छे से। तो आज के लिए बस इतना ही, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। थैंक यू दोस्तों।
हम बात करेंगे कोडिंग डिकोडिंग के बारे में। दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग के अंदर जैसे कि आप सभी को पता है कि एक क्वेश्चन डेफिनेटली हर बार आता है, तो ये करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग करने से पहले हमें बेसिक अल्फ़ाबेट के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि एम कितने नंबर पर आता है, के कितने पे आता है, डब्ल्यू कितने पे आता है, इन सभी के बारे में हमें पता होना चाहिए, इनकी काउंटिंग के बारे में पता होना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में देखेंगे। और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी ज़िंदगी में अल्फ़ाबेट की काउंटिंग नहीं भूलेंगे। दोस्तों क्वेश्चन पेपर में हमें फटाक से पता चलना चाहिए कि क्यू कितने पे आता है, एम कितने पे आता है, जे कितने पे आता है, यू कितने पे आता है। अगर हम एक सेकंड के अंदर पता कर लेते हैं कि कौन सा अक्षर कितने पे आता है तो हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम इसी के बारे में जानते हैं कि आप किस तरह से इनको जल्दी से याद कर सकते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं A B C D E. देखिए ये ए बी सी डी में पहले पांच अक्षर ये बिल्कुल आसान होते हैं, ये कोई भी बंदा याद रख सकता है कि सी कितने पे आता है, डी कितने पे आता है और ई कितने पे आता है। इसी तरह से लास्ट के अंदर एक्स वाई जेड जो होता है इनको भी हम बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं कि ये 24 पे आता है, वाई 25 पे आता है और जेड 26 पे आता है। दोस्तों कहने का मतलब ये है कि शुरू के जो पांच अक्षर और लास्ट के तीन अक्षर ये हमें याद रखना बहुत आसान है, ये हम बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। और अब हम आगे देखते हैं कि आगे कौन से अक्षर है। अब देखिए दोस्तों इसके अंदर हम बात करते हैं आगे एफ और पी के बारे में बात करते हैं। देखिए दोस्तों एफ और पी के अंदर अगर हम कुछ समानता देखें तो इसके अंदर क्या निकल के आएगी। सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे दोस्तों, ये देखिए एफ और पी दोनों को उल्टा करने पर हमें छः की आकृति मिलती है। एफ और पी को देखिए हम दोनों को उल्टा कर देंगे इस तरह से तो ये हमें कुछ कुछ छः के जैसा मिलेगा। और दोस्तों छः से हमारे कितने नंबर बनते हैं, एक तो छः बनता है, एक सोलह बनता है और एक छब्बीस बनता है, ठीक है। और दोस्तों हमें पता है कि 26 पे तो हमारा जेड आता है, तो ये 26 तो ऐसे कट हो जाएगा यहाँ पे। फिर बचा हमारे पास 6 और 16, तो इसका मतलब क्या हुआ, F जो है वो कितने पे आ जाएगा, 6 पे, और P है वो आ जाएगा 16 पे आ जाएगा। इस तरह से आप इसे बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। देखिए यहाँ से हमारे 6 नंबर से दो अक्षर हो रहे हैं, P और F हो रहे हैं। तो चलिए अब अब हम आगे देखते हैं आगे कौन सा अक्षर है। अब देखिए आगे है हमारे पास जी और क्यू। अब इसमें भी देखिए दोस्तों हम समानता देखने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में कॉमन क्या है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जी इस तरह से लिखते हैं और क्यू इस तरह से। जी के अंदर ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हम सात के जैसा ये दिखाई दे रहा है हमें, और इसी तरह से क्यू के अंदर ये देखिए दोस्तों ये भी सात के जैसा दिखाई दे रहा है यहाँ से। तो दोस्तों वही बात आती है कि सात से हमारे कितने अक्षर कितने नंबर बनते हैं, एक तो सात बनता है, एक सत्रह बनता है, एक सत्ताईस बनता है। और हम सभी को पता है कि सत्ताईस सत्ताईस का किसी भी तरह का कोई अल्फ़ाबेट नहीं आता। तो बाद में हमारे पास क्या बच गए, एक तो सात बच गया और एक सत्रह बच गया। तो सात किसके लिए हो जाएगा, जी के लिए, और क्यू किसके लिए हो जाएगा, सत्रह के लिए हो जाएगा। तो इस तरह से इन दोनों को भी हम याद कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे देखते हैं कि आगे कौन सा अक्षर है। अब देखिए दोस्तों बात आती है एच। एच को हम किस तरह से याद रखेंगे। देखिए दोस्तों एच को हम इस तरह से लिखते हैं, हम सभी को पता है। और एच को देखिए ऊपर और नीचे से इस तरह से हम मिला देंगे। देखिए ये जो एच है ऊपर से और नीचे से हम दोनों, हमने दोनों तरफ से मिला दिया इसे, तो क्या बन जाएगा हमारा, आठ बन जाएगा। तो यानी कि फिर क्या हुआ, एच कितने पे आता है, आठ नंबर पे आता है। तो इस तरह से हम इसे बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। अब हम आगे देखते हैं, आगे आता है दोस्तों हमारे पास आई। दोस्तों आपने देखा होगा कि आई को हम बड़े, बड़े में ऐसे लिखते हैं और छोटे में हम कुछ कुछ इस तरह से लिखते हैं। तो ऐसा लिखने में ये देखिए दोस्तों ये जो ये जो है हमारा अल्फ़ाबेट कुछ कुछ नौ के जैसा हमें दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, आई कितने पे आएगा दोस्तों, वो नौ पे आएगा। तो इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से इसे याद रख सकते हैं, यानी कि देखते ही हमें पता चल रहा है। और आगे देखते हैं हम आगे कौन सा अक्षर आता है। आगे आता है दोस्तों हमारे पास जे आता है। जे को देखिए हम किस तरह से याद रखेंगे। जे में देखिए दोस्तों ऊपर का जो है ये डंडा जो है इसे हम एक मान लेंगे और नीचे जे में जो ये मुड़ा हुआ है इसे हम बिल्कुल जीरो बना देंगे। तो यहाँ से क्या बन जाएगा हमारा, एक और जीरो यानी कि दस, यहाँ से हमारा दस हो जाएगा। यानी कि जे कितने पे आता है फिर दस पे आता है। यहाँ से हम इस तरह से इसे बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। और आगे हम देखते हैं कि आगे कौन सा आता है। आगे आता है दोस्तों के। दोस्तों हरियाणा में, हमारे हरियाणा में बच्चे कहते हैं कि मजाक मजाक में कहते हैं कि ए बी सी डी का ग्यारहवां अक्षर के होवे है, के होवे है। तो यानी कि वो उसी में बता रहा है कि क्या के होता है, ग्यारहवां अक्षर के होता है। तो यहाँ ये बिल्कुल आसानी से हम याद रख सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या आता है। आगे आता है दोस्तों हमारे पास एल। अब देखिए एल को हम किस तरह से याद रखेंगे, और इसमें देखिए एल को हम इस तरह से लिखते हैं, आप सभी को पता है। तो एल में हम क्या करेंगे, ऊपर का जो पोर्शन है उसे थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे, इस तरह से इसे बढ़ा देंगे। तो ये शेप किसकी बन जाएगी दोस्तों, करीब करीब दो के आसपास बन, यानी कि दो की बन जाएगी, दो के जैसी बन जाएगी। और दो से हमारे क्या क्या काउंटिंग बनती है, एक तो दो बनती है, एक बारह बनती है, एक बाईस बनती है, ठीक है। तो बाईस पे तो ये काफ़ी लंबा हो गया, ये नहीं आएगा। और जो ये देखिए दोस्तों जो दो है, दो पे हमें पता है बी आता है, तो बीच में क्या बच जाएगा हमारा, बारह बच जाएगा। यानी कि एल कितने पे आता है, बारह नंबर पे आता है।
और आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा अक्षर आता है हमारे पास। आगे हम लेके चलते हैं दोस्तों, दो अक्षर को लेके चलते हैं, एक तो हमारे पास M है और एक हमारे पास W है। अब देखिए दोस्तों इसमें भी वही लॉजिक लगाएंगे कि M और W से, देखिए M और W को थोड़ा सा बस टेढ़ा कर दो और फिर देखो, ये देखो M और W को इस तरह से करने पे हमें किसकी आकृति प्राप्त हो रही है, तीन के जैसा ये हमें लग रहा है। और तीन से वही बात आती है दोस्तों कि तीन से क्या क्या बनता है, एक तो तीन बनता है, तेरह बनता है, तेईस बनता है। तीन पे हमें पता है कि सी आता है और बाद में क्या रह गया, तेरह रह गया और तेईस रह गया, यानी कि एम कितने पे आएगा, वो तेरह पे आएगा और डब्लू कितने पे आएगा, तेईस पे आएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। आगे आते हैं दोस्तों हमारे पास एन। एन हमें पता है दोस्तों, हम एन को दो तरह से याद रख सकते हैं कि एक तो एम है वो एन के बाद आता है, जैसे कि एम एन, और एम हमने अभी पता है कि वो तेरह नंबर पे आता है तो एन कितने पे आएगा, चौदह नंबर पे आएगा। और इसे हम एक दूसरे तरीके से भी याद रख सकते हैं, जैसे कि एन है इस तरह, एन को हम दो हिस्सों में काट लेंगे, इस तरह से हमने काट लिया। इन दो हिस्सों में काटने के बाद दोस्तों हमारे पास ये देखिए ये भी सात के जैसा लग रहा है और ये भी सात के जैसा लग रहा है। तो इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो सात और सात कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। तो यहाँ से हम इस तरह से भी एन को याद रख सकते हैं। और आगे देखते हैं हम आगे कौन सा आता है। आगे देखिए दोस्तों आगे आता है हमारे पास ओ। ओ को जैसे कि हमने अभी बताया कि एम एन ओ तीनों इकट्ठे आते हैं तो उनको हम इस तरह से याद रख सकते हैं कि एम आता है तेरह पे, एन आता है चौदह पे, ओ आता है पंद्रह पे आता है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। आगे देखते हैं हम, आगे देखिए दोस्तों आगे हमारे पास आता है आर और एस। अब देखिए आर को हम किस तरह से याद करेंगे। आर को वही बात आई दोस्तों, आर को हम इस तरह से लिखते हैं और नीचे से जब हम इसे मिलाएंगे तो ये हमारा आठ के जैसा हो जाएगा। ठीक है, और आठ का हमने पीछे देखा था कि आठ, आठ पे कौन सा अक्षर आता है, अगर आपको याद हो तो आठ पे क्या आता है, एच आता है। तो आठ से हमारे कौन कौन से अक्षर वो अंक बनेंगे, एक तो आठ बन गया, एक अठारह बन गया, एक अट्ठाईस बन गया। तो अट्ठाईस हमें पता है कि अट्ठाईस कुछ होता ही नहीं है और आठ पे हमारा एच आता है और बच गया क्या दोस्तों हमारे पास, अट्ठारह बच गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, आर कितने पे आता है, अट्ठारह नंबर पे आता है। तो इस तरह से हम इसे बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। और आगे दोस्तों हमारे पास आता है टी। अब देखिए टी को याद रखना बिल्कुल आसान है, जैसे कि हम कहते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी मैच होते हैं हमारे यहाँ पे, तो यहाँ से हम इसे बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। टी यानी ट्वेंटी, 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 तो यहाँ से हम बिल्कुल आसानी से याद रख सकते। अब आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आता है हमारे पास यू। यू को देखिए दोस्तों किस तरह से याद रखना है। अब इसके लिए थोड़ा सा हमें माइंड लगाना पड़ेगा। इसे भी दोस्तों हम छोटी ए बी सी डी में लिखने की कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों यू को कुछ कुछ हम छोटी ए बी सी डी में इस तरह से भी लिखते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, ये जो पार्ट है हमारा दो के जैसा लग रहा है और ये जो है हमारा एक के जैसा लग रहा है। तो यहाँ से हम किस तरह से याद कर सकते हैं इसे।
कि ये कितने पे आएगा, 21 नंबर पे ये आएगा। तो इस तरह से कुछ लॉजिक लगा के हम बिल्कुल आसानी से इसे याद रख सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आता है दोस्तों हमारे पास वी। अब देखिए जैसे कि हमने गाड़ियों के पीछे लिखा हुआ देखा है कि वी टू आवर टू, यानी कि वी, वी टू आवर टू, यानी कि इसका मतलब क्या हो गया, वी ये हो गया वी टू आवर टू, यानी कि दो बार दो दो आ गया। तो वी का मतलब क्या हुआ, ये 22 पे आता है। तो इस तरह से हम बिल्कुल वी को बिल्कुल आसानी से याद रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हमारे ए टू जेड सभी अल्फ़ाबेट हो जाएंगे बिल्कुल आसानी से। और अगर आप एक बार फिर से रिवीजन करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हैं।
Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कोडिंग डिकोडिंग से रिपीट होने वाले क्वेश्चन के बारे में और उनकी प्रैक्टिस करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक ऐसा क्वेश्चन दिखा देता हूं जिसे देख के आप हैरान रह जाएंगे और मेरे से ये कहेंगे कि सर आपने ये वीडियो पहले क्यों नहीं बनाई। तो चलिए दोस्तों वो क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों ये हमारा जुलाई 2018 का क्वेश्चन पेपर है और इसके अंदर क्वेश्चन नंबर देखिए 22। इसके अंदर देखिए दोस्तों ये जो सीरीज़ ऊपर दी हुई है इसे आप एक और बिल्कुल अच्छे से देखिए, ध्यान में देखिए। देखिए मैं बता रहा हूँ आपको, इसके अंदर A B D, D G K, H M S, M T B और एस बी एल। ठीक है दोस्तों यहाँ पे आपने देख ली। और अब हम देखते हैं कि ये पहले कहाँ पे रिपीट हुई है। अब ये देखिए दोस्तों ये है हमारा नवंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर। इसमें ही यही क्वेश्चन नंबर देखिए दोस्तों 22 नंबर क्वेश्चन, इसमें देखिए A B D, D G K, M H M S और आगे है एम टी बी। दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। आपको एक बार फिर से मैं ये दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों इसके अंदर ये रहा, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, A B D, D G K, H M S, M T V और इसमें जो है एक्स्ट्रा दोस्तों एस बी एल दिया हुआ है। और इसके अंदर क्या था, इसके अंदर एस बी एल नहीं दिया हुआ था, अगली सीरीज़ इन्होंने पूछी हुई थी। तो अगली सीरीज़ क्या है दोस्तों, एस बी एल है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन बिल्कुल डिट्टो कॉपी, बिल्कुल डिट्टो कॉपी आप देख सकते हैं यहाँ पे रिपीट हुआ है। ये देखिए दोस्तों इसमें नवंबर 2017 के अंदर यहाँ पे एम टी वी तक दिया था, लेकिन जुलाई 2018 में इन्होंने एक और सीरीज़ आगे दे दी और इस सीरीज़ से अगली सीरीज़ इन्होंने पूछ ली। तो यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों कि किस तरह से बिल्कुल डिट्टो कॉपी क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं बार बार। और दोस्तों हमने इसके अलावा भी, और दोस्तों हमने इसके अलावा भी काफ़ी तरह की वीडियो बना रखी है, जैसे कि टीचिंग से, रिसर्च से और कम्युनिकेशन वगैरह से किस तरह से क्वेश्चन रिपीट हुए हैं आज तक, बिल्कुल डिट्टो कॉपी। तो वो वीडियो आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे लिए ओल्ड पेपर करना कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप ओल्ड पेपर करते हो, paper 1st और पेपर 2nd, और उन्हें एनालाइज करते हो, देखते हो कि किस तरह के क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, कौन से टॉपिक रिपीट हो रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको विश्वास के साथ कहता हूं कि आपका एग्ज़ाम नेट क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल आसानी से हो जाएगा, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
तो आइए दोस्तों अब हम कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके देख लेते हैं। दोस्तों अगर आप बार-बार इन क्वेश्चन को करते हो तो ये हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाते हैं। चलिए देखते हैं हम। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जुलाई 2018 में क्वेश्चन आया था, तो इसमें देखते हैं कि किस तरह से करेंगे। दोस्तों इसमें इस तरह से सीरीज़ दी हुई होती है और हमें देखना है कि अगली सीरीज़ क्या आएगी। दोस्तों इसके लिए आप क्या कीजिए, सबसे पहले जो डिजिट दी हुई है यहाँ पे, ये इस तरह से आप लिख लीजिए सभी के सभी। और आप क्या करिए दोस्तों, जो लास्ट के दो अक्षर है जैसे बी और डी इसने दिया हुआ है, इनकी नंबरिंग लिखिए। और आप ना पहले से स्टार्ट मत कीजिए, फर्स्ट से स्टार्ट मत कीजिए, क्योंकि फर्स्ट से जो एग्जामिनर है वो हमें कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा। ठीक है, तो हम लास्ट के जो दो डिजिट है उनसे शुरुआत करते हैं। अब देखिए सभी की जो बीच की और लास्ट की जो डिजिट है उनके अक्षर वो अंक हम लिख लेंगे। इसमें देखिए दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बी दो पे आता है, कल मैंने आपको सिखाया था कि किस तरह से है ये। जी अपना सेवन पे आता है, फिर एम तेरह पे आता है, टी ट्वेंटी पे आता है और बी फिर टू पे आता है। ठीक है, इस तरह से हमने बीच की लिख ली। उसके बाद में लास्ट का जो अक्षर है उसकी लिख लेंगे हम। जैसे कि डी हमारा फोर पे आता है, के हमारा इलेवन पे आता है, एस हमारा उन्नीस पे आता है, बी फिर हमारा टू पे आता है और एल हमारा फिर बारह पे आता है। अब देखिए दोस्तों अब हमें क्या करना है। अब ये देखिए जो बीच के दोनों के दोनों अक्षर है इनके अंदर देखिए डिफरेंस कितने का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका डिफरेंस पाँच का है। फिर आगे देखते हैं इन दोनों में कितने का डिफरेंस है, आगे इसमें छः का है। फिर आगे देखते हैं आगे इसमें सात का है और फिर इन दोनों में आठ का डिफरेंस है। इस, इस तरह से हमें इन दोनों में डिफरेंस देखना है कि बीच बीच के जो अक्षर है उनमें कितना डिफरेंस है। यहाँ से हमें पता चल रहा है, यानी कि पाँच का, छः का, सात का, आठ का और आगे जो अक्षर आएगा दोस्तों अल्फ़ाबेट आएगा उसके अंदर डिफरेंस का, उसके अंदर डिफरेंस कितने का होना चाहिए, नौ का डिफरेंस हमारे पास होना चाहिए। ठीक है, और इसी तरह से अब हम नीचे देखते हैं, यानी कि लास्ट का जो अक्षर है डी और के के अंदर देखते हैं। डी हमारा फोर पे होता है, के हमारा इलेवन पे, इस तरह से हमने लिख लिया ये। तो इन दोनों में देखते हैं तो सेवन का डिफरेंस है, और फिर के और एस के अंदर देखते हैं आठ का है, फिर एस और बी के अंदर नौ का है, और फिर बी और एल के अंदर दोस्तों दस का अंतर है। इस तरह से हम देख सकते हैं। तो अगला जो अंतर आएगा वो कितने का आएगा, ग्यारह का अंतर आएगा। तो दोस्तों हमें क्या करना है कि यहाँ पे जो बी है इसमें प्लस नौ करेंगे, बी और यानी कि बी में नौ जोड़ेंगे, बी अपना दो पे होता है और नौ जोड़ेंगे तो इलेवन हो जाएगा। इलेवन यानी कि के, यानी कि हमारा बीच का जो अक्षर होगा वो क्या होगा दोस्तों, बीच का हो जाएगा अपना के। और लास्ट का क्या होगा, लास्ट का देखते हैं हम, ये देखिए लास्ट का यहाँ पे एल है, एल बारह पे है और डिफरेंस आगे कितने का होना चाहिए, ग्यारह का होना चाहिए। यहाँ से आप देख सकते हैं सात आठ नौ दस और आगे कितना होना चाहिए, ग्यारह का डिफरेंस होना चाहिए। तो ग्यारह बारह के अंदर जब हम ग्यारह प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ट्वेंटी थ्री हमारा हो जाएगा। और ट्वेंटी थ्री पे हमारा कौन सा अक्षर आता है दोस्तों, आपको पता है हमारा आता है डब्लू आता है। तो हमारा जो आंसर है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। और यहाँ पे एक चीज़ और देख सकते हैं दोस्तों आपकी, हमारा जो आंसर आया है के और डब्लू आया है लास्ट के अंदर, के डब्लू केवल और केवल इसी के अंदर है और किसी के अंदर नहीं है। तो इस तरह से हमारा जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा। तो इस तरह से आप दोस्तों निकाल सकते हैं इस क्वेश्चन को। तो आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा क्वेश्चन है। अब देखिए दोस्तों ये भी हमारा जुलाई के अंदर आया था, इसे हम किस तरह से करेंगे। इसमें देखिए दोस्तों एक कोड दे देते हैं, वो कहते हैं कि इस कोड को इस तरह से यानी कि इस तरह से लिखते हैं। तो इस कोड को कोलकाता को हम कैसे लिखेंगे। अब ये देखिए दोस्तों जुलाई 2018 का क्वेश्चन पेपर है, इसके अंदर इन्होंने कहा है कि वाराणसी को हम इस तरह से लिखते हैं तो कोलकाता को हम किस तरह से लिखेंगे। अब देखिए दोस्तों इसके अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले हम वाराणसी और ये जो है डिजिट इन दोनों को हम इस तरह से लिख लेंगे और फिर उनकी हम नंबरिंग देंगे। नंबरिंग देने के बाद दोस्तों हमारा क्वेश्चन बिल्कुल आसान हो जाता है। ये देखिए इन सभी की हमने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए हमने इन सभी की नंबरिंग दे दी है और नंबरिंग के बारे में मैंने कल वीडियो डाली थी, वहाँ से आप आसानी से देख सकते हैं कि किस तरह से हमें नंबर याद रखने हैं। और आगे फिर नीचे भी हमने दे दी है। तो अब इनमें हम डिफरेंस देखते हैं। अब देखिए इन दोनों के अंदर डिफरेंस एक का है, फिर आगे दो का है, फिर तीन का है, फिर चार का है, फिर पाँच का, फिर छः का, सात का, आठ का। तो आगे जो यानी कि आगे हमें जो डिजिट बनानी है आगे, तो वो कैसे बनेगी दोस्तों, उसके अंदर भी क्या होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ का डिफरेंस होना चाहिए। यानी कि कोलकाता के अंदर हम क्या करेंगे, के के अंदर हम एक ऐड करेंगे तो क्या होगा, के के कितने पे होता है अपना, ग्यारह पे होता है, और एक ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। और बारह नंबर पे अपना क्या आता है, एल आता है।
और एल से दोस्तों हमारे कौन कौन से ऑप्शन बन रहे हैं, एक तो ऑप्शन नंबर 4 और एक ऑप्शन नंबर 1 बन रहा है, ठीक है। यहाँ से हमारे ये जो दोनों है ये यहाँ से कट हो जाएंगे। अब हम आगे देखते हैं। आगे दोस्तों आप क्या कीजिए कि लास्ट के 3 अक्षर ले, ले लीजिए और उनका निकालिए, ठीक है। ये जो लास्ट के ए टी है इन तीनों को ले लीजिए और निकाल के देखिए, और देखिए लास्ट में 3 किसके अंदर मैच कर रहे हैं। तो इस तरह से आप दोस्तों आसानी से और जल्द से जल्द क्वेश्चन निकाल सकते हैं। हमें सभी के सभी डिजिट निकालने की ज़रूरत नहीं है, हम कोई भी 4 या 5 निकाल के क्वेश्चन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा क्वेश्चन है। और आगे देखिए दोस्तों, ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं वो आसान ही होते हैं, लेकिन कई बार डिफ़िकल्ट क्वेश्चन भी आ जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर हम प्रैक्टिस करते हैं बार बार तो हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाता है। अब इसमें देखिए दोस्तों हमारे पास कोवलेंट दिया है और इसका जो कोड दिया है इन्होंने ये दिया है, और आगे हमें एलिफेंट का बताना है। तो देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो को, कोवलेंट है, सबसे पहले अपना जो कोवलेंट है और ये जो कोड है ये दोनों हम यहाँ पे लिख लेंगे, इस तरह से लिख लेंगे। और उसके बाद में वही दोस्तों करेंगे कि हम इसमें नंबरिंग देंगे, सभी की सभी नंबरिंग देंगे यहाँ इस तरह से, और नीचे भी इस तरह से हम नंबरिंग देंगे इनको। और फिर हम देखेंगे कि कहाँ पे क्या मैच हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि कहाँ पे क्या हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे सी है तो सी का फिर ये डी कहाँ पे जाके आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है। और ये जो ए है, ए का यहाँ पे बी आ रहा है, और ये 15 का फिर 16 यहाँ पे आ रहा है, 22 का 23 यहाँ पे आ रहा है। तो इस तरह से आपको दोस्तों थोड़ा उसके अंदर देखना है, एनालाइज करना है कि कहाँ पे क्या मैच हो रहा है, क्या हमारी सेटिंग बन रही है, उस हिसाब से हमें क्वेश्चन को करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे, बार-बार प्रैक्टिस करोगे तो ये हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाता है। तो आप इनकी प्रैक्टिस करके देखना, आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाएंगे ये। ये देखिए दोस्तों इन सभी में एक एक प्लस किया हुआ है। सी के बाद में डी यहाँ पे आ गया, ओ के बाद में हमारा पी यहाँ पे आ गया, वी के बाद में हमारा डब्ल्यू यहाँ पे आ गया। इस तरह से आप देख सकते हैं कि प्लस एक किया हुआ है सभी में, लेकिन उनकी जो पोजीशन है वो इन्होंने चेंज कर दी है थोड़ी सी। तो ये हमें देखना है कि कौन सी पोजीशन पे कौन सा अक्षर आ रहा है। तो इस तरह से हमें ये करना है। और आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। अब ये देखिए दोस्तों ये हमारा अगला क्वेश्चन है कि हॉस्पिटल को इस तरह से लिखते हैं तो बायोलॉजिकल को किस तरह से लिखेंगे। तो इसके अंदर दोस्तों कुछ भी प्लस या माइनस नहीं हो रहा, बस इसके अंदर क्या है कि जो ए, ए, इसके अंदर क्या हो रहा है दोस्तों, जो अक्षर की जो पोजीशन है वो चेंज कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एस कहाँ पे आ रहा है, एच कहाँ पे आ रहा है, ओ कहाँ पे लिख रहे हैं, ये आई कहाँ पे लिख रहे हैं, टी कहाँ पे लिख रहे हैं। तो ये सारी की सारी पोजीशन आप यहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों वही बात मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ कि आप कोशिश करके देखिए, ट्राई करके देखिए। जब बार-बार आप क्वेश्चन करोगे तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन हमें किस तरह से करना है।
और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning के अंदर नंबर सीरीज़ शुरू करने वाले हैं। नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन करने से पहले दोस्तों हमें इसके कुछ बेसिक पैटर्न है वो हमें पता होना चाहिए, कुछ बेसिक टिप्स है वो हमें पता होना चाहिए। अगर वो हमें पता चल जाते हैं तो हम बहुत ही आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और ugc net के अंदर बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें तो बिल्कुल आसानी से सभी के सभी क्वेश्चन बिल्कुल राइट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं basic pattern of number series. देखिए हमारे क्वेश्चन पेपर में काफ़ी तरह की नंबर सीरीज़ आती है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसके अंदर क्या होगा। आपने देखा होगा कि किसी के अंदर बढ़ते क्रम में होता है, किसी के अंदर घटते क्रम में होता है और किसी के अंदर मिक्स मिक्स नंबर दिए हुए होते हैं, तो हमें पता नहीं चलता। तो हम एक एक स्टेप देखते हैं और उसमें देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। अब देखिए जो सबसे पहली जो नंबर सीरीज़ है दोस्तों वो हम कह सकते हैं कि प्राइम नंबर की सीरीज़ आ सकती है। प्राइम नंबर के अंदर क्या होता है दोस्तों, जो केवल और केवल खुद से भाग होता हो और या फिर एक से डिवाइड होता हो उसे हम कहते हैं प्राइम नंबर कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है एक, एक दो तीन पाँच सात, ये देखना आप, ये एक तो खुद से डिवाइड हो रहे हैं और दूसरा एक से डिवाइड हो रहे हैं। तो अगला जो नंबर आएगा दोस्तों वो हमारा क्या आएगा, एक तीन पाँच सात, फिर क्या आएगा दोस्तों ग्यारह आएगा, ग्यारह, ना कि नौ, नौ नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि नौ जो है वो तीन से डिवाइड हो रहा है। ठीक है, यानी कि इस तरह का नंबर जो केवल और केवल खुद से और एक से डिवाइड होता है उसे हम कहते हैं प्राइम नंबर कहते हैं। और इसमें दूसरा एग्जाम्पल ये देख सकते हैं, जैसे ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, ये केवल और केवल खुद से डिवाइड हो रहे हैं और एक से हो रहे हैं, इसके अलावा किसी थर्ड नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे। तो इस तरह की नंबर सीरीज़ हमें काफ़ी बार देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों जो हमारी अगली नंबर सीरीज़ आती है इसके अंदर होता है पैटर्न ऑफ डिफरेंस। इसके अंदर क्या होता है कि पैटर्न, उसके अंदर इस तरह का पैटर्न दिया हुआ होता है कि सभी के अंदर जो डिफरेंस है वो सेम होता है। जैसे कि इसके अंदर हम देखते दोस्तों, देखते दोस्तों हम दो और पाँच के अंदर तीन का डिफरेंस है, आगे फिर ती-, पाँच और दस के अंदर पाँच का है, फिर दस और सत्रह के अंदर दोस्तों सात का है, और फिर सत्रह और छब्बीस के अंदर दोस्तों नौ का है। तो आगे हमारा क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे इसमें देखिए दोस्तों, इसमें कितने का डिफरेंस है, दो दो का है। तीन देखिए दोस्तों, तीन पाँच सात नौ, इनके अंदर कितने कितने का डिफरेंस है, दो दो का डिफरेंस है। तो जब हम नौ के अंदर दो ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह यहाँ पे हो जाएगा। और ये जो ग्यारह है दोस्तों, ये ग्यारह हमें छब्बीस के अंदर ऐड करना है, और छब्बीस के अंदर जब इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, थर्टी सेवन इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से भी इसके अंदर पैटर्न होता है, वो हमें समझने की ज़रूरत है।
और ये दोस्तों यहाँ पे माइनस के अंदर भी हो सकता है, यानी कि शुरू के अंदर 26, फिर 17, फिर 10, इस तरह से भी ये पैटर्न हो सकता है। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे हमारे पास स्क्वायर और क्यूब। स्क्वायर का मतलब क्या होता है दोस्तों, आ, किसी भी नंबर की पावर टू, ठीक, और किसी भी नंबर की पावर जब थ्री होती है तो उसे हम क्यूब कहते हैं। ये हमने छोटी क्लासों में पढ़ा हुआ है। अब देखिए इसके अंदर जो सबसे पहला एग्जाम्पल है उसके अंदर देखते हैं कि इसमें दिया है एक चार नौ सोलह पच्चीस। इसके अंदर आप देखना कि एक जो है वो एक की पावर एक हो गया, फिर आगे है दो की पावर दो, तीन की पावर टू, फिर चार की पावर टू। अब इसमें देखिए दोस्तों, एक की पावर एक हो गया, दो की पावर चार, तीन की पावर नौ, चार की पावर सोलह और पाँच की पावर पच्चीस, छः की पावर छत्तीस हो गया। तो यहाँ पे जो ये दिया हुआ है खाली, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे आएगा हमारा सेवन की पावर टू, यानी कि सत्तू सत्तू उनचास। यानी कि यहाँ पे हमने देखा एक दो तीन चार पाँच की पावर होती हुई जा रही है, तो यहाँ पे क्या आएगा, सात की पावर यहाँ पे आ जाएगा, सत्तू सत्तू उनचास इसका आंसर आ जाएगा। इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे देखिए दोस्तों, आगे जो ये ये जो हमारा एग्जाम्पल है इसके अंदर देखो दोस्तों, इसके अंदर आप ध्यान से देखना, इसके अंदर क्या है कि एक है, एक की पावर इन्होंने थ्री दे दी, फिर है टू की पावर थ्री दे दी, और फिर है थ्री की पावर थ्री दे दी। अब ये सभी हम करके देखते हैं दोस्तों, चार की पावर थ्री। अब देखिए एक की पावर थ्री क्या होता है, एक होता है। दो की पावर तीन कितना होता है दोस्तों, नौ होता है। फिर तीन की पावर तीन क्या कितना होता है, सत्ताईस होता है। फिर चार की पावर थ्री कितना होता है दोस्तों, चौंसठ होता है। और फिर इसने ये जो पच्चीस एक सौ पच्चीस है, ये पाँच की पावर थ्री दोस्तों ये एक सौ पच्चीस हो जाएगा। और यहाँ पे आगे जो नंबर आएगा वो क्या आएगा दोस्तों, छः की पावर थ्री आएगा। छः की पावर थ्री कितना होता है दोस्तों, दो सौ सोलह इसका आंसर होता है। तो यहाँ पे इसका दो सौ सोलह आंसर आएगा। तो इस तरह से भी हमें देखना है। और एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पे हमें कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर पावर करनी है या प्लस करना है या क्या करना है। सबसे पहले हमें ये देखना है दोस्तों, ये जो नंबर सीरीज़ हमें दी हुई है, ये हमें ये देखना कि ये कंटिन्यूसली बढ़ रही है या घट रही है, क्या हो रहा है। अब इन दोनों में आप देख लेना दोस्तों, ये कंटिन्यूसली बढ़ती हुई जा रही है, कोई भी नंबर पिछले नंबर से कम नहीं है, ज़्यादा ही है। जब ये देखिए यहाँ पे बढ़ता हुआ जा रहा है एक चार नौ सोलह पच्चीस छत्तीस और फिर चौंसठ है यहाँ पे, तो इसका मतलब क्या है, इसमें प्लस हो रहा है या फिर मल्टीप्लाई हो रहा है या फिर इसका स्क्वायर या क्यूब हो रहा है। ये इन चार चीज़ों में से एक चीज़ होगी, या तो प्लस होगा इनके अंदर या फिर मल्टीप्लाई गुना होगा किसी नंबर से, या फिर इसका स्क्वायर होगा या फिर इसका क्यूब होगा। ये चीज़ हमें देखना है इसके अंदर।
और आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह से है पैटर्न। अब देखिए पैटर्न इन अल्टरनेट नंबर। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है कि पीछे हमने जो देखा था जो पैटर्न है वो नेक्स्ट नंबर से ही जुड़ता हुआ जा रहा है इस तरीके से। लेकिन इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, पैटर्न इन अल्टरनेट नंबर यानी कि एक नंबर का तीसरे नंबर से जो रिश्ता हो सकता है। अब देखिए इसके अंदर हम देखने की कोशिश करते हैं, ये देखिए ध्यान से देखिए इसके अंदर क्या है कि जो हमारे नंबर है वो बढ़ नहीं रहे। ये देखिए इसके अंदर यहाँ से दो से नौ हो गया, नौ से फिर पाँच हो गया, यानी कि पहले प्लस हुआ फिर माइनस हुआ, फिर माइनस हो गया, फिर प्लस हो गया, फिर प्लस हो गया और फिर माइनस हो गया, यानी कि एक बार प्लस हो रहा है एक बार माइनस हो रहा है, प्लस माइनस प्लस माइनस इस तरीके से चल रहा है। इस तरह की सिचुएशन हो तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें एक नंबर का थ्री नंबर से रिलेशन देखना है क्या है। अब देखिए इसके अंदर हम करके देखते हैं, दो और पाँच के अंदर डिफरेंस देखिए दोस्तों कितने का है, तीन का है। और फिर पाँच और आठ के अंदर देखिए तीन का है, और फिर आठ और ग्यारह के अंदर देखिए तीन का है, ठीक है। तो अब जो अगला जो नंबर आएगा दोस्तों, यहाँ पे जो नंबर आएगा, ये एक नंबर छोड़ देते तो यहाँ पे क्या नंबर आएगा, वो आया ग्यारह के अंदर तीन ऐड कर दीजिए, कितना आएगा फोर्टीन, यानी कि चौदह इसका नंबर आ जाएगा। तो इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। अब अगला पैटर्न आता है दोस्तों हमारे पास ओड वन। ओड वन के अंदर क्या होता है दोस्तों, एक नंबर हमें गलत दिया हुआ होता है, वो हमें पहचानना होता है कि कौन सा नंबर इन्होंने गलत दिया है। जैसे कि यहाँ पे इसमें एग्जांपल देखते हैं, यहाँ पे आप देखो तीन पाँच ग्यारह सत्रह इक्कीस। अब ये देखिए दोस्तों इसके अंदर क्या डिफरेंस हो सकता है। इसके अंदर देखो दोस्तों क्या डिफरेंस हो सकता है। इसके अंदर एक तो हमारा चौदह जो नंबर है ये दो सत्ते चौदह से डिवाइड हो रहा है, और एक हमारा इक्कीस। इन दो नंबर को छोड़ के देखिए दोस्तों, एक तो चौदह को एक इक्कीस को हम छोड़ देते हैं तो और जितने भी नंबर है जैसे तीन पाँच ग्यारह सत्रह, ये केवल और केवल अपने आप से डिवाइड हो रहे हैं और एक से डिवाइड हो रहे हैं। जो मैंने प्राइम नंबर की बात की थी आपसे सबसे पहले जो बात की थी, तो इन दो नंबर को छोड़ के और जितने भी नंबर हैं वो हमारे प्राइम नंबर है और ये हमारे प्राइम नंबर नहीं है। तो इस तरह से हमें कई बार पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा गलत है। आगे दोस्तों हमारे पास पैटर्न इन एडजेसेंट नंबर, इसके अंदर क्या होता है दोस्तों हम देखते हैं। देखिए अब इसमें एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। देखिए इस एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है कि पहले तीन छः अठारह बहत्तर दिया है, तो इसे थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए तीन और छः के अंदर क्या रिलेशन है, तीन गुना में दो यानी कि छः आ गया। फिर क्या है, छः का अठारह आ रहा है तो इसका क्या आएगा, छः तिया अट्ठारह आ गया। फिर है दोस्तों हमारे पास अट्ठारह और यहाँ पे कितना है बहत्तर, अठारह चौके बहत्तर। यहाँ पे देखिए दोस्तों पहले दो से गुना, फिर तीन से गुना, फिर चार से गुना। जो पिछले वाला है उस पिछले वाला जो नंबर है उसको दो से तीन से चार से इस तरह से मल्टीप्लाई होता हुआ आ रहा है। तो अब हमारा यहाँ पे जो सीरीज आएगी वो क्या आएगी दोस्तों, बहत्तर को हमें पाँच से मल्टीप्लाई करना है। बहत्तर को पाँच से मल्टीप्लाई करने पे जो हमारा यहाँ पे आंसर आएगा वो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे दोस्तों हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर सीरीज़। अब देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर सीरीज़ जैसे नाम से पता चल रहा है कि ये उलझी हुई थोड़ी सी सीरीज़ हो सकती है। अब इसे समझने की हम कोशिश करते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या है, यहाँ पे सबसे पहले इन दोनों में देखते हैं डिफरेंस कितना है। इन दोनों के अंदर डिफरेंस है हमारा एक का, फिर पाँच और सात के अंदर है दोस्तों दो का, फिर सात और दस के अंदर है तीन का, फिर दस और चौदह के अंदर है दोस्तों चार का। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक दो तीन चार का डिफरेंस आ रहा है। तो अगला क्या डिफरेंस होगा दोस्तों, वो हमारा होगा पाँच का, यानी कि चौदह के अंदर जब हम पाँच ऐड करेंगे तो यहाँ पे उन्नीस आ जाएगा। तो इसकी जो नेक्स्ट सीरीज होगी दोस्तों वो हमारी होगी उन्नीस होगी। और उसके बाद है दोस्तों हमारे पास यूजिंग टू और मोर बेसिक अर्थमेटिक फंक्शन। अब देखिए कई सीरीज़ ऐसी हो सकती है जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा दो फंक्शन भी उसके अंदर लग सकते हैं। अब देखिए इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले देखिए तीन और पाँच के अंदर कितने का डिफरेंस है दोस्तों, यहाँ पे दो का डिफरेंस है। और फिर यहाँ पे देखिए पाँच और दस के अंदर कितने का है, पाँच का है। फिर दस और दो के अंदर है दोस्तों दो का, ठीक है। और फिर बारह और चौबीस के अंदर है दोस्तों बारह का। तो यहाँ पे हमें कुछ अच्छा पैटर्न दिखाई नहीं दे रहा कि क्या पैटर्न बन रहा है, लेकिन आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो इसमें एक पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है। ये देखिए इन दोनों नंबर के अंदर कितने का है, दो का डिफरेंस है। फिर इन दोनों के अंदर कितने का दोस्तों, दो का डिफरेंस है। तो आगे जो हमारी सीरीज़ आएगी उसके अंदर भी दो का डिफरेंस होगा। तो अगली जो सीरीज़ होगी दोस्तों उसके अंदर क्या होगा, चौबीस प्लस में दो यानी कि छब्बीस। यहाँ पे अगर हम छब्बीस लिख देते, देखिए जैसे यहाँ पे हमने छब्बीस लिख दिया। अब देखिए दोस्तों इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया, इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया और इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया। तो इस तरह से ये जो हमारी सीरीज़ है पूरी तरह से बन रही है। दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि कई दोस्त ये सोच सकते हैं कि ये जो पैटर्न है ये तो बहुत आसान आसान पैटर्न है। तो ugc net के अंदर जो पैटर्न आते हैं दोस्तों वो आसान पैटर्न आते हैं, इतने ज़्यादा मुश्किल या कठिन पैटर्न नहीं आते। इसके अलावा भी कई तरह के पैटर्न हो सकते हैं, मुझे पता है अनेक अन्य एग्ज़ाम में आते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे बेसिक करने की ज़रूरत है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
NTA UGC NET यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम नंबर सीरीज़ के अंदर 2012 से लेकर 2019 तक जो भी क्वेश्चन आए हैं उन सभी को हम करने वाले हैं और उसमें हम देखेंगे कि किस तरह की नंबर सीरीज़ पैटर्न यूज हुआ है, क्या ट्रिक यूज हुई है और किस तरह से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और इसमें इस वीडियो में आपको लेवल भी पता चल जाएगा कि ugc net में किस लेवल तक के क्वेश्चन आते हैं नंबर सीरीज़ में। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आगे भी आने की संभावना है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
चलिए दोस्तों अब हम अपना सबसे पहला क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन हमारा दिसंबर 2015 के अंदर आया है। कल जो हमने पैटर्न किया था उसमें से देखते हैं इनमें से कौन सा पैटर्न लगता है। देखिए यहाँ पे इसने दिया है कि 2, 5, फिर 10, फिर 17, फिर 26, फिर 37। तो मैंने कल आपको कई पैटर्न बताए थे। तो सबसे पहले हमें इसमें ये देखना है कि ये बढ़ते क्रम में या चढ़ते क्रम में है, इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सभी के सभी जो नंबर है वो बढ़ रहे हैं, 2 से 5 हो गया, 5 से 10, 10 से 17। अब सबसे पहले हम इसमें ये देखते हैं कि इन सभी में डिफरेंस कितने का है। ये देखिए 2 और 5 के अंदर डिफरेंस है दोस्तों 3 का, फिर 5 और 10 के अंदर है दोस्तों 5 का, फिर है 7 का, और फिर है कितने का है, 9 का है, और फिर कितने का डिफरेंस दोस्तों 11 का है। इस तरीके से इन सभी में आप डिफरेंस देख सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों ये जो है इनके अंदर भी फिर डिफरेंस दिया हुआ है, इनके अंदर दो दो का डिफरेंस दिया है। देखिए 3, 5, 7, 9, 11। तो यहाँ पे जो अगला जो हमारे डिजिट आएगी यानी कि यहाँ पे क्या आएगा, 13 आएगा। 11 के बाद क्या आएगा, 13 आएगा। और ये 13 दोस्तों इसके अंदर हमें ऐड करना है, 37 के अंदर हमें ऐड करना है। जब 37 के अंदर 13 को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, हमारे पास आएगा 50, जो कि इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए दिया है। तो इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह के क्वेश्चन हमारे आते हैं।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा जुलाई 2016 के अंदर आया था। अब इसके अंदर देखिए, इसके अंदर ये दिया है तीन, ग्यारह, तेईस, उनतालीस और 59। अब इनमें भी ये देखिए, इनमें भी बढ़ते क्रम में है, तो इसमें हम देखेंगे कि किस तरह से ये सोल्व करें। देखिए सबसे पहले हम इनके अंदर डिफरेंस देखने की कोशिश करते हैं कि कितना कितना डिफरेंस है। अब तीन और ग्यारह के अंदर देखिए दोस्तों, यहाँ पे आठ का डिफरेंस है, और फिर ग्यारह और तेईस के अंदर है बारह का, और तेईस और उनतालीस के अंदर है दोस्तों सोलह का, और उनतालीस और फिफ्टी नाइन के अंदर है दोस्तों हमारा बीस का अंतर है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो अंतर आया है वो हमारा आठ, बारह, सोलह, बीस। और इनके अंदर देखिए दोस्तों, इनके अंदर कितना कितना का डिफरेंस है, इनके अंदर चार चार का डिफरेंस है, आठ, बारह, सोलह, बीस। तो यहाँ पे जो बीस के बाद आएगा वो क्या आएगा दोस्तों, हमारे पास चौबीस आएगा। और ये चौबीस दोस्तों हमें इसके अंदर ऐड करना है फिफ्टी नाइन के अंदर। जब हम फिफ्टी नाइन के अंदर चौबीस को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, सेवेंटी थ्री हमारा आंसर आएगा। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी हमारा बिल्कुल आसानी से हो जाएगा। तो देख सकते हैं कि कितने आसान क्वेश्चन आ रहे हैं। और ऐसी बात नहीं है कि मुश्किल क्वेश्चन ना आए, मुश्किल क्वेश्चन भी आते हैं ugc net के अंदर, वो भी हम देखने की कोशिश करेंगे। तो अब ये देखिए जून 2012 के अंदर क्वेश्चन पेपर आया था, और इसके अंदर देखिए इसके अंदर किस तरह से क्वेश्चन होगा। इसके अंदर हम देखें तो इसमें भी जो ऑर्डर है वो बढ़ते क्रम में है, दो, छः, बारह, बीस, तीस, इस तरह के से इन्होंने क्वेश्चन दिया हुआ है। तो इसमें हम सबसे पहले इनमें डिफरेंस देखने की कोशिश करते हैं। दो और छः के अंदर देखते हैं कितना है। दो और छः के अंदर दोस्तों चार का डिफरेंस है, फिर छः और बारह के अंदर है दोस्तों छः का है, फिर बारह और बीस के अंदर है दोस्तों आठ का है, फिर बीस और तीस के अंदर है दोस्तों दस का है, फिर यहाँ पे है बारह का, और फिर है यहाँ पे दोस्तों कितने का, चौदह का। तो यहाँ से देखिए चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह। तो अगला जो डिफरेंस होगा दोस्तों वो कितना होगा, सोलह का डिफरेंस होगा। और सोलह को जब हम फिफ्टी सिक्स के अंदर ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, सेवेंटी टू इसका आंसर आएगा। दोस्तों आप समझ रहे हैं ना, आप एक बार देखिए ये जो मैंने किया है, सबसे पहले इनमें डिफरेंस देखिए, दो और छः के अंदर चार का, छः और बारह के अंदर छः का है, बारह और बीस के अंदर आठ का है, बीस और तीस के अंदर दस का है, तीस और बयालीस के अंदर बारह का है। तो इस तरह से आप डिफरेंस देख सकते हैं, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह का है। और तो इस तरह से जब सोलह को हम फिफ्टी सिक्स में ऐड करेंगे तो हमारा आएगा सेवेंटी टू। तो यहाँ पे जो सेवेंटी टू इसका आंसर है, सी आंसर इसका दिया हुआ है। तो दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आगे हमारा क्वेश्चन आया दिसंबर दो हज़ार बारह के अंदर। अब इसमें हम करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं ये क्वेश्चन कैसे आएगा।
दोस्तों सबसे पहले हम इसमें डिफरेंस देखने की कोशिश करते हैं, कितना डिफरेंस है जो हम बेसिकली करते हैं। देखिए जीरो और छः के अंदर है दोस्तों छः का हमारे पास डिफरेंस है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं छः का। छः और चौबीस के अंदर जो डिफरेंस है दोस्तों वो है हमारा अठारह का। चौबीस और साठ के अंदर है दोस्तों वो है हमारा थर्टी सिक्स का। और फिर साठ और एक सौ बीस है के अंदर है दोस्तों साठ का अंतर है। तो यहाँ से हमारा कुछ सही से पैटर्न नहीं बन रहा, हमें समझ में नहीं आ रहा कि क्या आगे प्लस होना चाहिए क्या माइनस होना चाहिए, ये यहाँ पे जो है वो सही से पैटर्न नहीं बन रहा। तो अब हम एक चीज़ देखते हैं दोस्तों, जब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि हमें क्यूब देखना है या स्केयर देखना है, तो वो हम देखते हैं कि क्या ये उसके नज़दीक है या नहीं है। अब देखिए इसके अंदर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, देखिए जीरो का स्केयर या क्यूब करोगे तो वो तो उतना ही रहेगा। अब इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ताकि हम सभी को अच्छे से समझ में आ जाए। जीरो छः चौबीस साठ और फिर हमने लिख लिया एक सौ बीस। अब देखिए इसके अंदर आ, हम जब क्यूब करते हैं तो ये देखिए ये किसके क्यूब के इक्वल टू है, दो का क्यूब करते तो आठ आता है दोस्तों, दो का दो की पावर थ्री करते हैं जब आठ आ गया। और जब इसको ये किसकी पावर के इक्वल है दोस्तों आप सोच के देखिए, ये जब हम तीन की पावर करते तो सत्ताईस, तो ये कहीं ना कहीं सत्ताईस के करीब है, उसके इक्वल नहीं है लेकिन करीब है। फिर बात आती है हमारे पास साठ। अब देखिए किसके क्यूब के इक्वल टू है, ये देखिए जब हम चार का क्यूब करते तो चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, तो कहीं ना कहीं ये क्यूब के पास में जा रहा है। तो उनमें हम देखते कि क्या हो सकता है। ये देखिए हमने जीरो का क्यूब किया और इसमें से मान लो जीरो ही हमने घटा दिया तो ये आ गया हमारे पास जीरो। फिर यहाँ पे छः है तो छः का हम करेंगे, जैसे कि टू का क्यूब किया हमने आठ आ गया, आठ में से हमने कितना घटा दिया दोस्तों, हमने घटा दिया दो, तो ये कितना आ गया छः आ गया। इसी तरीके से आगे है हमारे पास चौबीस, चौबीस है तो तीन का हम क्यूब करेंगे, तीन का क्यूब कितना आ गया दोस्तों सत्ताईस आ गया। सत्ताईस में से हमने कितना माइनस कर दिया तीन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा चौबीस आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से साठ है तो साठ का हम यहाँ पे कर लेते हैं चार, चार का क्यूब हमारे पास चौंसठ होता है। और जिसको क्यूब नहीं पता है दोस्तों, क्यूब का मतलब ये होता है जैसे चार का क्यूब चार गुना चार गुना चार, यानी कि तीन बार गुना करना किसी भी चीज़ को। तो चार का क्यूब होता है दोस्तों चौंसठ, चौंसठ में से हमने चार माइनस किया तो यहाँ पे आ गया हमारे पास साठ आ गया हमारे पास। इसी तरीके से जो ये 120 है, 120 में दोस्तों हम क्या करेंगे, पाँच का क्यूब करेंगे 125, 125 में जब हम पाँच माइनस करेंगे तो हमारे पास बीस, 120 आ जाएगा। तो अगली जो है दोस्तों ये क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे सीधी सी बात है हमें छः का क्यूब करना है, छः का क्यूब और माइनस कितना करना है, छः माइनस करना है। तो छः का क्यूब कितना होता है दोस्तों, वो होता है शायद हमारा 216, हाँ 216 होता है। 216 के अंदर जब हम 6 माइनस करेंगे तो हमारा जो आंसर है दोस्तों वो क्या आएगा, वो हमारा 210 आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से थोड़े डिफ़िकल्ट क्वेश्चन भी हमारे पास आ सकते हैं, बस उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करनी है। हाँ थोड़ा सा टाइम भी ज़्यादा लग सकता है, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे इस तरह के क्वेश्चन की तो आपको आने लग जाएंगे, जल्दी जल्दी आप करने लग जाएंगे ये क्वेश्चन। और अगर किसी दोस्त को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, हम, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और अगर ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो आप एक बार वीडियो दोबारा भी देखना, उससे भी आपको ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। देख तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये दोस्तों हमारे पास जून 2013 का क्वेश्चन पेपर है। इसके अंदर देखिए दोस्तों, <coughs> इसके अंदर हमारे पास 40 का 120 है, फिर 60 है, फिर 180 है, फिर 90 है। अब देखिए इसके अंदर मैंने बताया था आपको कि सबसे पहले हमें देखना है कि सीक्वेंस सही है या गलत है। अब इसमें देखिए सबसे पहले बढ़ गया, 40 से 120 हो गया, फिर माइनस हो गया, फिर प्लस हो गया, फिर माइनस हो गया, प्लस माइनस प्लस माइनस इस तरह से चल रहा है। और इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे तो शुरू में ही आपको क्लू मिल रहा है। अब देखिए 40 गुना 3 कितना होता है, 120 होता है, यानी कि चार तीय बारह एक सौ बीस। और फिर देखिए छः तीय अठारह यानी कि साठ तिया एक सौ अस्सी हो गया। तो नौ, देखिए यहाँ पे क्या है, जो 120 है दोस्तों वो 40, देखिए यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, 40 गुना में 3 कर दिया हमने, फिर 60 गुना में 3 कर दिया हमने। अब देखिए दोस्तों 40 गुना में 3 कर दिया हमने, कितना आ गया, 120 आ गया। फिर 60 गुना में 3 कर दिया, 180 आ गया। तो फिर आगे क्या होगा दोस्तों, 90 गुना में 3 होगा हमारे पास, तो नौ तिया सत्ताईस यानी कि 270 हमारे पास आंसर आ जाएगा। यहाँ पे आप देखो 40 को 3 से गुना किया है, 60 को हमने 3 से गुना किया है और फिर 90 को हम 3 से गुना करेंगे। तो इस तरीके से मैंने कॉम्प्लेक्स भी एक सीरीज बताई थी, उसके अंदर वही उलझा पुलझा हो सकता है। तो इस तरह से इन क्वेश्चन को कर सकते हैं आप, थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। हर बार प्लस ही नहीं होगा, उनके अंदर माइनस भी हो सकता है और प्लस भी हो सकता है और मल्टीप्लाई भाग कुछ भी हो सकता है उनके अंदर, हमें देखने की आवश्यकता है। और उनके अंदर एक जो टर्म है छोड़ के दूसरी टर्म से भी रिलेशन हो सकता है, तो ये थोड़ा आप देखने की कोशिश करना। और बार बार कह रहा हूँ, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अच्छे से क्वेश्चन आपको आएगा। और अब हम देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन, ये हमारा जून 2014 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर 4, 5, 8, 13, 14, 17, 22 दिया है। अब देखिए इसके अंदर ये कह रहा कि इनमें से कौन सा आंकड़ा नहीं आता, कौन सी जो सीरीज है वो गलत है इनके अंदर, वो हमें बतानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले वही करेंगे कि इनके अंदर डिफरेंस है वो देखेंगे दोस्तों। देखिए डिफरेंस हम देखते हैं, 4 और 5 के अंदर दोस्तों एक का, 5 और 8 के अंदर दोस्तों 3 का, फिर है 8 और तेरह के अंदर है दोस्तों पाँच का, और फिर है दोस्तों हमारे पास एक का, फिर है तीन का, और फिर है सत्रह और बाईस के अंदर है दोस्तों हमारा पाँच का। तो ये हमने डिफरेंस देखा है दोस्तों, आप कॉपी में लिख लेना चाहिए, ये क्वेश्चन कॉपी में करके देखोगे ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अब देखिए इनके अंदर हमने एक तीन पाँच एक तीन पाँच ये सीरीज हमारी चल रही है। तो आगे जो सीरीज होगी दोस्तों वो भी क्या होगी, हमें बाईस के अंदर देखिए बाईस के अंदर पहले क्या करना पड़ेगा, पहले हमें एक ऐड करना पड़ेगा, यानी कि कितना आ गया हमारे पास तेईस आ गया। तेईस के अंदर दोस्तों अब हमें क्या करना पड़ेगा, तीन ऐड करना पड़ेगा, कितना आ गया छब्बीस आ गया। अब छब्बीस के अंदर हमें क्या ऐड करना पड़ेगा दोस्तों, पाँच ऐड करना पड़ेगा, तो हमारे पास कितना आ गया इकतीस आ गया। ठीक है, तो ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आंकड़ा नहीं होगा वो हमें बताना है। अब देखिए इकतीस तो इसमें होगा, ये तो ठीक है। अब देखिए इकतीस तक की सीरीज आ गई, इकतीस के बाद हमारा क्या होगा, उसके बाद भी हमें वही सीरीज अपनानी है। यानी कि देखिए मैं बता रहा हूँ आपको, इकतीस के बाद क्या करना है, इकतीस जमा में एक करना है, तो कितना आ गया हमारे पास बत्तीस आ गया। बत्तीस जमा में हमें क्या करना है, तीन करना है, तो ये कितना आ गया पैंतीस आ गया। पैंतीस जमा में कितना करना है, पाँच करना है, तो कितना आ गया चालीस आ गया। तो इनके अंदर ये देखिए दोस्तों हमारे पास इकतीस भी आ गया था, बत्तीस भी आ गया था, पैंतीस भी आ गया, लेकिन जो तैंतीस है वो हमारे पास सीरीज नहीं आई, तैंतीस जो नंबर है वो नहीं आया जो हमने क्वेश्चन किया है। तो इसका राइट जो आंसर है दोस्तों वो हमारा होगा थर्टी थ्री, इसका आंसर होगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं, बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये दिसंबर दो हज़ार चौदह के अंदर आया था दोस्तों। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि अगला पद कौन सा होगा। अब देखिए दो सात अट्ठाईस चौंसठ और एक सौ छब्बीस, दोस्तों ये तो बिल्कुल आंखों के सामने ही है हमारा। देखिए अब चलिए इसको मैं थोड़ा यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये लिख दिया मैंने दो सात अट्ठाईस, फिर है तिरसठ, फिर है एक सौ छब्बीस। अब देखिए दोस्तों इसके अंदर क्या है, इसके अंदर देखिए थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। तिरसठ है, तिरसठ मतलब चौंसठ के करीब है, एक सौ छब्बीस है एक सौ पच्चीस के करीब है, अट्ठाईस है वो सत्ताईस के करीब है, सात है वो आठ के करीब है। यहाँ से क्या कुछ आया समझ में आपको? क्यूब चल रहा है दोस्तों, क्यूब, क्यूब की बात हो रही है यहाँ पे। देखिए अगर हम यहाँ पे एक का क्यूब कर देते हैं और एक के क्यूब में एक ही ऐड कर देते तो, तो हमारे पास दो आ जाएगा। अब देखिए सात है तो दो का क्यूब हमने कर दिया, दो का क्यूब होता है हमारे पास आठ होता है, आठ में से हम माइनस एक कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सात हमारे पास आ जाएगा। इसी तरीके से अट्ठाईस है, अट्ठाईस का क्या होगा दोस्तों, तीन का क्यूब हम कर देते हैं, तीन की पावर तीन कर देते और प्लस में एक कर देते तो कितना आ जाएगा हमारे पास, अट्ठाईस आ जाएगा, क्योंकि तीन का क्यूब होता है सत्ताईस, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस जमा में एक। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा क्यूब हो रहा है, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, और फिर देखिए ये चार का क्यूब, चार का क्यूब कितना होता है, चौंसठ होता है। चौंसठ में से हमने एक माइनस कर दिया, यानी कि यहाँ तो एक दो तीन का हमारे पास क्यूब होता हुआ जा रहा है, यहाँ से क्यूब होता हुआ जा रहा है, और यहाँ पे एक प्लस एक minus plus minus plus minus होता हुआ जा रहा है। तो <clears throat> हमें लास्ट में देखना है कि लास्ट में जो सीरीज है, जैसे हमारी 126 है, 126 देखिए 126 किसका क्यूब होता है, पाँच के क्यूब में जब हम एक जोड़ते हैं तो हमारा 126 आता है। पाँच का क्यूब कितना होता है दोस्तों, 125 होता है। 125 जमा में एक कर दिया तो हमारे पास आ गया 126 आ गया। तो नेक्स्ट जो सीरीज आएगी वो क्या होगा दोस्तों, हमें छः का क्यूब करना है। और अब बताइए छः का क्यूब करने के बाद हमें इसमें प्लस करना है या माइनस करना है। यहाँ पे प्लस हुआ तो अगला क्या होगा, माइनस होगा। तो माइनस करने पे हमारे पास क्या आएगा, छः का क्यूब होता है 216, सॉरी एक मिनट, छः का क्यूब होता है हमारे पास 216 माइनस में एक तो कितना आ जाएगा 215, और 215 इसका ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर दिया हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। और चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा जून 2015 के अंदर क्वेश्चन आया है। इसके अंदर इन्होंने सीरीज दी है दो पाँच नौ उन्नीस सैंतीस। अब इसमें हम करने की कोशिश करते हैं इसमें क्या हो सकता है। ये देखिए दो पाँच नौ उन्नीस और सैंतीस। देखिए कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो देखते ही हमें आइडिया सा लगने लग जाता है। अब देखिए इन दोनों के अंदर कितना रिलेशन है, इन दोनों के अंदर क्या है, इन दोनों के अंदर क्या है। ये देखिए दो दूनी चार जमा में एक कितना हो गया, पाँच हो गया। ध्यान से देखिए दोस्तों, दो दूनी चार जमा में एक कितना हो गया, पाँच हो गया। ठीक है, ये हो गया। अब नौ कैसे हो सकता है, पाँच दूनी दस, दस में से एक माइनस कर दिया कितना हो गया, नौ हो गया। ठीक है, फिर हमारे पास नौ हो गया, नौ दूनी अठारह जमा में एक उन्नीस हो गया। तो यहाँ से बिल्कुल हमारे पास साफ साफ नजर आ रहा है। चलिए मैं आपको थोड़ा करके दिखा देता हूँ। देखिए दो गुना में दो जमा में एक जमा इक्वल टू हो गया पाँच, फिर अब पाँच गुना में दो माइनस में एक कितना हो गया, नौ। फिर क्या है, नौ गुना में दो प्लस में एक कितना हो गया हमारे पास, उन्नीस हो गया। ये करके देखिए दो दूनी चार और एक पाँच, पाँच दूनी दस, दस में से एक गया नौ, नौ दूनी अठारह जमा में एक उन्नीस हो गया। इसी तरीके से सैंतीस कैसे आएगा, उन्नीस गुना में दो, उन्नीस दूनी अड़तीस माइनस में एक, कितना हो गया, सैंतीस हो गया। तो अब देखिए अगला क्या आएगा, सैंतीस गुना में दो और प्लस में एक, तो कितना आएगा, ये आप देखिए ये हमारा आएगा सेवेंटी फाइव। सैंतीस गुना में दो होता है सेवेंटी फोर प्लस में एक सेवेंटी फाइव, इसका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं और आप करके देखना दोस्तों, ये जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं मैंने, आप सभी ये कॉपी में लिखना, इनकी स्टेटमेंट और करके देखना, और सॉल्यूशन मैंने आपको साथ के साथ दिए हुए हैं, आप चेक करना। और फिर भी आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत आती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास अगस्त 2016 का क्वेश्चन है। इसके अंदर देखिए इन्होंने दिया एक पाँच तेरह पच्चीस इकतालीस। अब इसमें देखते हैं कि इसमें हमारा क्या हो सकता है। अब देखिए एक पाँच तेरह पच्चीस और फिर है इकतालीस। अब देखिए इनके अंदर सबसे पहले इनमें देखते हैं एक और पाँच के अंदर कितना डिफरेंस है दोस्तों, चार का है। पाँच और तेरह के अंदर है दोस्तों आठ का है। तेरह और पच्चीस के अंदर कितना है दोस्तों, बारह का है। पच्चीस और इकतालीस के अंदर है दोस्तों सोलह का अंतर है। तो अगला क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे हमारा बीस आएगा। सोलह के बाद क्या आता है बीस। बीस को जब जब हम इकतालीस के अंदर ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, सिक्सटी वन आ जाएगा। और ये क्वेश्चन हमने पहले भी किया था दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। अब देखिए दोस्तों ये हमारा जनवरी 2017 के अं-, के अंदर क्वेश्चन आया था। इसमें देखते हैं कि क्या होगा। और ये क्वेश्चन भी दोस्तों हमने पहले किया है, अभी किया है। वही है कि बार बार रिपीट होते हैं क्वेश्चन पेपर में। क्वेश्चन जो है ugc net के अंदर बहुत क्वेश्चन रिपीट होते हैं, लेकिन आप जो लोग हैं वो ध्यान नहीं देते। देखिए इसके अंदर एक चार सत्ताईस, फिर है सोलह और फिर है डैश दे दिया और फिर है छत्तीस। ये तो दोस्तों बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है। कैसे आसान है देखिए इसके अंदर मैं बताऊं आपको। जैसे एक है, एक का तो चाहे आप क्यूब कर लो, स्क्वायर कर लो, जो कुछ भी कर लो, वो तो एक ही रहेगा। अब देखिए चार है, चार किसके इक्वल टू हो, हो सकता है, दो की पावर दो, दो दूनी चार। सत्ताईस क्या हो सकता है दोस्तों, तीन की पावर तीन। चार क्या हो सकता है, दो की पावर दो। और सोलह क्या हो सकता है दोस्तों, चार की पावर दो। अब देखिए थोड़ा जिन दोस्तों को मैथ थोड़ा कम आता है वो थोड़ा ध्यान दीजिए।
यहाँ पे जैसे एक की पावर हमने तीन ही कर लिया, एक की पावर तीन करेंगे तो एक ही आएगा, दो की पावर हमने दो की दो दूनी चार, तीन की पावर तीन की तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, फिर चार की पावर दो की चार चौके सोलह। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ये जो डैश दिया हुआ है इस तरह का, यहाँ पे इस पे क्या आएगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, पाँच के पावर दो करेंगे या तीन करेंगे, पहले ये बताइए। हम यहाँ पे पावर तीन करेंगे क्योंकि यहाँ पे देखिए पहले पावर तीन है, फिर दो है, फिर तीन है, फिर दो है, तो अब क्या आएगा, तीन पावर आएगी। तो पाँच की पावर जब तीन करते तो कितना आएगा, पंजू पंजू पच्चीस, और पच्चीस गुना में पाँच कितना होता है, एक सौ पच्चीस होता है दोस्तों। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन हमारे पास जुलाई 2018 के अंदर आया था। इसके अंदर देखते हैं, ये देखिए इन्होंने कहा है माइनस वन, फिर फाइव, पाँच, फिर है पंद्रह और फिर है उनतीस। अब देखिए इसके अंदर सबसे पहले हम डिफरेंस देखने की कोशिश करते हैं। अब देखिए माइनस वन और फाइव के अंदर कितना डिफरेंस है ये बताइए दोस्तों। सबसे पहले आप इनके अंदर कितना डिफरेंस है। इसके अंदर कई दोस्त कहेंगे कि पाँच का डिफरेंस है, कई छः कहेंगे। तो रियल में इसके अंदर जो डिफरेंस है दोस्तों वो छः का डिफरेंस है, क्योंकि अंदर, क्योंकि इसके अंदर जीरो हम काउंट करेंगे, जीरो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि छः का डिफरेंस हो गया। फिर पाँच और पंद्रह के अंदर दोस्तों दस का डिफरेंस है। फिर पंद्रह और उनतीस के अंदर दोस्तों हमारे पास चौदह का डिफरेंस है। तो अब देखिए इनके अंदर कितने कितने का डिफरेंस है, नीचे देखिए दोस्तों चार चार का डिफरेंस है। छः जमा में चार दस, दस जमा में चार चौदह, चौदह जमा में चार कितना होगा दोस्तों, अठारह होगा। और ये अठारह जब हम ट्वेंटी नाइन के अंदर ऐड करेंगे तो हमारा कितना आएगा दोस्तों, वो आएगा हमारे पास फोर्टी सेवन आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितने आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, कितने आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन फिर भी हम नहीं कर पाते। तो थोड़ा आपको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। और ये देखिए जुलाई 2018 में क्वेश्चन आया है। और अब हम अगला क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं दोस्तों। अब अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों हमारे पास दिसंबर 2018 का क्वेश्चन। अब देखिए इसके अंदर पाँच, उन्नीस, उनतालीस, एक सौ एक, एक सौ इक्यासी, दो सौ पचानवे इन्होंने सीरीज दी है। और अगली सीरीज हमें देखनी है क्या आएगी। दोस्तों ये क्वेश्चन आप करके देखना, बिल्कुल आसान है, थोड़ा सा बस डिफिकल्ट हो सकता है, थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। चलो मैं आपको हिंट बता देता हूँ इसका हिंट क्या होगा। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, पाँच और उन्नीस के अंदर, फिर उन्नीस और उनतालीस के अंदर, इन सभी के अंदर आप डिफरेंस देखना, ठीक है। सभी के अंदर डिफरेंस देखना। हम मान लेते हैं कि डिफरेंस आ गया दस, चौदह, पच्चीस, इस तरीके से डिफरेंस आ गया। वो डिफरेंस आने के बाद में फिर नीचे जो एक और डिफरेंस आए, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस आए वो डिफरेंस आप देखना, ठीक है। इस तरीके से छः छः आ जाए या चार चार, जो भी डिफरेंस आए वो आप फिर यहाँ पे जो दोस्तों डिफरेंस आए छः छः या चार चार जो भी डिफरेंस आए वो डिफरेंस आपको यहाँ पे जो सीरीज है उसके अंदर ऐड करना है, और ये जो सीरीज आए दोस्तों इसके अंदर वो फिर दो सौ पचानवे के अंदर ऐड करना है। ठीक है, आप मेरी बात समझे मैं क्या कह रहा हूँ। चलो मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। सबसे पहले इनके अंदर डिफरेंस देखना दोस्तों, पाँच और उन्नीस के बीच में, उन्नीस और उनचास के बीच में, एक सौ एक के बीच में, इन सभी के बीच में आप डिफरेंस देखना, और वो जो डिफरेंस आए फिर उनके अंदर डिफरेंस देखना क्या क्या डिफरेंस हो। ठीक है, और वो जो डिफरेंस आए वो कॉमन डिफरेंस कितना है वो डिजिट फिर उसके अंदर ऐड करना। ठीक है, इस तरीके से आप करके देखना, ये आ जाएगा, बिल्कुल आसान है। अगर फिर भी किसी भी दोस्त को ये क्वेश्चन नहीं आता है तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करना, हम आपको आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और वैसे इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे देखिए बी इसका आंसर है, चार सौ उनचास इसका आंसर आएगा। लेकिन आप अपने आप करके देखना कि क्या इसका आंसर चार सौ उनचास ही आता है या नहीं आता है। ठीक है, और आगे दोस्तों, आगे हमारे पास दिसंबर 2018 का ही क्वेश्चन पेपर है ये। तो इसके अंदर देखिए ये भी आसान है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। देखिए इसके अंदर क्या है, जीरो वन नौ छत्तीस और सौ। अब देखिए दोस्तों ये तो बिल्कुल आसान है दोस्तों, बिल्कुल आसान है, ये तो साफ साफ शब्दों में दिख रहा है। देखिए नौ है, नौ किसके पावर होते हैं दोस्तों, तीन तिया नौ, छत्तीस है छिकू छिकू छत्तीस, सौ है दस की पावर दो, यहाँ पे आ गया। यहाँ पे एक है तो एक की पावर एक, जीरो है जीरो की पावर दो कर दो यहाँ पे, एक की पावर। अब देखिए जीरो एक तीन छः दस, यहाँ पे हो गया, सभी की पावर हो रही है, तीन की पावर दो, तीन तिया नौ, छः की पावर छिको छिको छत्तीस, सौ की दस की पावर दस की पावर टू, सौ हो गया। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक का डिफरेंस, यहाँ पे दो का, यहाँ पे तीन का, यहाँ पे चार का, तो आगे क्या आएगा, दस में जब हम पाँच ऐड करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, और पंद्रह की पावर टू कितना होगा दोस्तों, वो हमारे पास होगा दो सौ पच्चीस, यानी कि इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर दो सौ पच्चीस इसका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और अगर आपको जेआरएफ लेना है तो आप ये सभी के सभी क्वेश्चन आप एक बार दोबारा करके देखिए, ये डेफिनेशन, ये जो सवाल है कॉपी में लिखिए, कॉपी में कर करके देखिए, और कोई सवाल नहीं आता तो आंसर हमने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के साथ समझाया हुआ है, आप दोबारा वीडियो देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें।
Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning के अंदर डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन करने वाले हैं और इसकी कुछ ट्रिक्स देखने वाले हैं कि किस तरह से हम इन क्वेश्चन को बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और इसमें से दोस्तों लगभग हर बार क्वेश्चन आने की संभावना रहती है और काफ़ी क्वेश्चन आज तक ugc net paper 1st में आए हैं। तो ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान। चलिए दोस्तों अब हम क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं और क्वेश्चन करने से पहले हमें कुछ ट्रिक्स के बारे में पता होना चाहिए, बेसिक बातें पता होना चाहिए। देखिए जब हम डायरेक्शन और डिस्टेंस के क्वेश्चन करते हैं तो सबसे पहले हमें डायरेक्शन के बारे में पता होना चाहिए कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कौन सी है। कई दोस्त इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो सबसे पहले हम इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए ईस्ट होते हैं जो पूर्व की दिशा होती है उसे हम कहते हैं ईस्ट, वेस्ट जो होते हैं वो जो पश्चिम की दिशा होती है जहाँ पे सूरज छिपता है वो वो कहते हैं, और जो उत्तर की दिशा होती है उसे हम नॉर्थ कहते हैं, और दक्षिण की जो होती है उसे हम साउथ कहते हैं। तो इस तरीके से सबसे पहले बेसिक चीज़ ये हमें पता होना चाहिए। और इसके अंदर एक चीज़ आप ध्यान में रखना दोस्तों कि थोड़ी सी बेसिक चीज़ समझने वाली है, वैसे तो हर कोई अपने हिसाब से क्वेश्चन करता है कि जब भी आप क्वेश्चन करो तो इस तरह से आप बनाने की कोशिश करना अपनी figure, east west north south इस तरीके से, ठीक है। यानी कि आपका जो चेहरा है वो इसकी तरफ होना चाहिए, नॉर्थ की तरफ होना चाहिए, और जो आपका दायां जो हाथ है वो होना चाहिए ईस्ट की तरफ, और बायां जो हाथ है वो होना चाहिए वेस्ट, वेस्ट की तरफ होना चाहिए। इसकी भी मैं फिगर आपको बना के दिखाऊंगा, एक मिनट रुकिए। देखिए जैसे हम बनाते हैं कि एक ये कोई लड़का है यहाँ पे है और इसका ये इस तरीके से यहाँ पे खड़ा हुआ है यहाँ पे, यानी कि इसका जो राइट हैंड है वो ईस्ट की तरफ है और जो इसका लेफ्ट हैंड है वो वेस्ट की तरफ है, और इसका जो चेहरा है वो नॉर्थ की तरफ है। इस तरीके से आपको ये बनानी है, ठीक है। और आगे हम देखते हैं कि इसके अलावा भी जो डायरेक्शन होती है वो क्या होती है। अब एक चीज़ और हो, अब कुछ डायरेक्शन और होती है इनके अंदर, बीच में जो डायरेक्शन होती है, देखिए जैसे ये वेस्ट और नॉर्थ के बीच में जो डायरेक्शन होती है उसे हम नॉर्थ वेस्ट कहते हैं, और वेस्ट और साउथ के बीच में होते हैं उसे हम साउथ वेस्ट कहते हैं। ये चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इनका भी हमारे क्वेश्चन पेपर में यूज हो सकता है।
और हमें दाएं और बाएं किस तरीके से मुड़ना है क्वेश्चन के अंदर आएगा वो भी हम देखेंगे। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कौन सी है और हमें किस तरह किस तरफ मुंह करके खड़ा होना है ताकि हम अच्छे से क्वेश्चन कर सकें। और इसके अंदर और चीज़ें देखते हैं, जैसे हम ये भी आप फिगर देख सकते हो, इसमें भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी सारी की सारी डायरेक्शन। और, और इसके अंदर देखते हैं, जैसे कि देखिए इसके अंदर क्या होता है, अपने आप को हमेशा उत्तर की तरफ करके देखिए, ये चीज़ मैंने आपको बता दी थी। और जिस तरीके से देखिए इसके अंदर क्या कहा जाएगा, हमें क्वेश्चन के अंदर ये कहा जाएगा कि हमें दाएं मुड़ना है बाएं मुड़ना है। जब वो दाएं मुड़ने की बात करें तो हमें दोस्तों जो क्लॉक हमारी चलती, घड़ी जिस तरीके से चलती है उस तरह से हमें मुड़ना है। जब दाएं दाएं कहें तो वो ये सारी की सारी चीज़ें जब हम क्वेश्चन करेंगे तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और एक जो चीज़ है दोस्तों इसके अंदर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो हर बार क्वेश्चन पेपर में पूछी जाती है, उसी के बेस पे क्वेश्चन आते हैं, वो है दोस्तों पाइथागोरस प्रमेय हमारा जो फॉर्मूला है वो लागू होता है। ये जो फॉर्मूला है दोस्तों ये हमने टेंथ क्लास के अंदर किया हुआ है। जैसे कि हमें एक त्रिभुज दे, दे दिया जाता है, जैसे कि इसके अंदर हमें एक सिचुएशन बन जाती है और वो सिचुएशन एक त्रिभुज के आकार की होती है, ट्रायंगल के आकार की बन जाती है सिचुएशन। तो उसके अंदर हमें ये पता करना होता है कि यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, तो उस टाइम हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लागू होता है। और इस फॉर्मूले के अनुसार क्या होता है दोस्तों, जो कर्ण जो होता है, कर्ण यानी कि डायगोनल जो होता है हमारा, ये जो होता है ये इक्वल टू किसके होता है, लंब प्लस आधार। लंब मीन्स जो ये हाइट है इसका स्केयर प्लस में आधार यानी कि बेस है इसका। तो इस बेस पे हम क्वेश्चन निकालते हैं। और यहाँ पे आप अगर इंग्लिश में देखना चाहे तो यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए जैसे पाइथागोरस प्रमेय होता, इसका फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square. A ये हो गया और बी ये हो गया, इसका ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर इक्वल टू किसके होता है, सी का स्क्वायर, यानी कि जो हमारा डायगोनल है, कर्ण जो है उसके स्क्वायर के इक्वल टू होता है। और हमें जैसे इसके अंदर ए निकालना है, मान के चलिए हमें ये निकालना है, तो ये किसके इक्वल टू होगा, यहाँ पे ये जो बी है दोस्तों यहाँ के माइनस हो जाएगा, बी का स्क्वायर यहाँ पे माइनस हो जाएगा। और हमें सिंगल ए निकालना है तो इसका अंडर रूट होगा, इसका जो स्क्वायर रूट है वो हमें तोड़ना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं और इसी तरीके से बी निकाल सकते हैं और सी निकाल सकते हैं। और ये ज़्यादा अच्छे से आपको जब हम क्वेश्चन करने वाले हैं अभी उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए और इसके अंदर यही सारी चीज़ें ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ क्या है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं वैसे हिंदी में पढ़ना चाहे तो। अब हम क्वेश्चन करके देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब देखिए इसने कहा है कि संध्या अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे इसका जो साइज़ है हम वो छोटा कर लेते हैं। देखिए इसमें कहा है कि संध्या जो है वो अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। अब सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हमें जो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जो है वो डायरेक्शन हमें डिफाइन करनी है। तो हम कर लेते हैं, जैसे ये हमने कर लिया ईस्ट, ये कर लिया वेस्ट और ये कर लिया नॉर्थ, ये कर लिया हमने साउथ, जिस तरह से मैंने आपको बताया था। अब देखिए संध्या अपने घर से पूर्व की ओर चलती है चार किलोमीटर। अब देखिए यह ये इस तरफ जाएगी, ठीक है, तो इस तरफ जाएगी तो जिस तरफ हमें जाना है उस तरफ हम जाएंगे और हमारा जो दायां और बायां है वो हाथ देखेंगे कहाँ होगा। देखिए हमारा चेहरा इस तरफ है, हम इस तरफ देखते हुए जा रहे हैं, इस तरफ देखते हुए जा रहे हैं, तो हमारा दायां और बायां हाथ कहाँ होगा दोस्तों वो बताइए। हमारा जो दायां हाथ होगा वो इस तरफ होगा और बायां हाथ होगा वो हमारा इस तरफ होगा, यानी कि राइट हैंड यहाँ पे होगा और लेफ्ट हैंड हमारा यहाँ पे होगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना ज़रूरी है, यानी कि ये थोड़ा समझना ज़रूरी है। जिस तरफ हम देख के चल रहे हैं उसके राइट साइड में हमारा होता है दायां हाथ और जो बायां होता है वो हमारा लेफ्ट साइड में होता है। अब देखिए, अब इसके अनुसार देखते हैं कि किस तरह से हमारा क्वेश्चन होगा। देखिए इसने कहा है कि इसने कहा है कि संध्या अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। तो हम मान लेते हैं ये यहाँ तक चार किलोमीटर हो गया, ये हो गया चार किलोमीटर तक यहाँ तक वो जाती है। फिर वह दाईं ओर मुड़ जाती है। अब देखिए, अब ये बात आती है दाईं ओर मुड़ जाती है। दाईं ओर मुड़ने का मतलब इस तरफ मुड़ना है या इस तरफ मुड़ना है, ये हमें ध्यान में रखना है। और ये चीज़ मैंने अभी भी बताई आपको कि हमारा इस तरफ मुंह है, इस तरफ देखते हुए हम जा रहे हैं, तो हमारा जो दायां जो होगा दोस्तों वो इस तरफ होगा। तो यहाँ पे हम कितने तरह कितना किलोमीटर मुड़ते हैं, तीन किलोमीटर मुड़ते हैं। यहाँ पे हम तीन किलोमीटर चल लिए, यहाँ पे हमें तीन किलोमीटर चले। अब हमें बताना है उसके घर तक पहुंचने के लिए सबसे कम दूरी कौन सी है। अब देखिए वो उसका घर कहाँ था, घर यहाँ पे था संध्या का। अब उसे घर में पहुंचना है, दोबारा घर में जाना है, तो उसकी सबसे कम दूरी कौन सी होगी। सबसे कम दूरी तो दोस्तों ये यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी ये दूरी होगी। तो ये दूरी हमें निकालनी है। और यहाँ पे हमारा क्या क्या लगेगा दोस्तों, यहाँ पे हमारा पाइथागोरस प्रमेय का जो फॉर्मूला था वो लगेगा। और उसके अनुसार क्या होता है दोस्तों, A square plus B square equal to C square. यहाँ पे ए बी सी कौन सा है दोस्तों, ए जो है हमारा ये चार है, बी हमारा ये तीन है और सी जो है हमारा ये है दोस्तों डायगोनल, ये हमें निकालना है। अब देखते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरह से निकलेगा। चलिए मैं इरेज कर देता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए।
अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे निकलेगा। ये क्वेश्चन निकलेगा हमारा, हम चार का स्क्वायर कर देते हैं, तीन का स्क्वायर कर देते हैं और यहाँ पे सी का स्क्वायर, यानी कि जो ये डिस्टेंस हमें निकालनी है ये आ जाएगी। अब इन दोनों का स्क्वायर करते हैं, चार चौके सोलह, तीन तिया नौ, ये आ जाएगा सी का स्क्वायर। सोलह और नौ कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया हमारे पास पच्चीस। पच्चीस अब कहाँ पे लिखे हम, यहाँ पे लिख देते हैं पच्चीस इक्वल टू सी का स्क्वायर हमारे पास ये आ गया। अब यहाँ से हमारे पास सी स्क्वायर क्या आया दोस्तों, सी स्क्वायर जो आया है हमारे पास पच्चीस आया है। और अगर हमें ओनली सी निकालना है तो सी निकालने के लिए क्या होगा दोस्तों, पच्चीस जो है इसका अंडर रूट होगा। अंडर रूट करने पे सी क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा दोस्तों। तो संध्या जहाँ पे अभी वो खड़ी है और उसके घर की जो दूरी है वो क्या होगी दोस्तों, पाँच किलोमीटर हो जाएगी। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई कन्फ्यूज़न है, कोई बात समझ में नहीं आई है, तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए, या आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दे दूँगा। और अब हम देखते हैं दोस्तों, अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं जिससे आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। अब ये देखिए, इसने कहा है कि मोहन ने अपने घर से शुरुआत की और पूर्व दिशा में चलना शुरू किया। अब इसके अंदर भी वही बातें करते हैं हम। इसके अंदर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ लिख लेते हैं। ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ। अब इसके अंदर देखिए दोस्तों, मोहन ने अपने घर से शुरुआत की और पूर्व दिशा की ओर चलना शुरू कर दिया, यानी कि इस तरफ उसने आना शुरू कर दिया। पाँच किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद अब उसने, हम मान लेते हैं यहाँ तक उसने पाँच किलोमीटर दूरी तय कर ली। वह दाईं ओर मुड़ा। अब दाईं ओर मुड़ा मतलब इस तरफ मुड़ा, ये हमें देखना है दाईं कौन सा बाईं कौन सा, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। दाईं ओर मुड़ा और वो तीन तीन किलोमीटर चला। अब दाईं ओर मुड़ा और तीन किलोमीटर चला, और पहले कितना चला था, पाँच किलोमीटर। अब आगे देखते हैं, वह फिर दाईं ओर मुड़ा। अब देखिए यहाँ पे हमें ध्यान में रखने वाली है कि अब इसका चेहरा किस तरफ है, इस तरफ चेहरा है इसका। वह फिर दाईं ओर मुड़ा। अब देखिए यहाँ पे उसका दायां बायां कौन सा होगा, यानी कि राइट और लेफ्ट कौन सा होगा। यहाँ पे इसका दायां यानी कि जो राइट है वो ये साइड होगी दोस्तों, इस तरफ की जो साइड है वो होगी इसकी राइट साइड। फिर क्या है कि ये पाँच किलोमीटर चला, यानी कि इस तरफ मुड़ के ये पाँच किलोमीटर दोबारा फिर चला। अब देखिए इसके बाद उसने दाहिनी ओर दोबारा फिर दायां कह रहा है दोस्तों, तो दायां अब कौन सा होगा। अब देखिए अब इसका चेहरा इस तरफ है, यानी कि ये इस इस तरह से चल रहा है। अब इसका दायां कौन सा होगा दोस्तों, अब इसका दायां इस तरफ होगा।
और मैंने आपको पहले भी बताया था कि दायां बायां जो राइट जो होता है, दायां जो होता है, उसको हम क्लॉकवाइज यानी कि जिस तरह से हमारी घड़ी चलती है उस साइड में हम मुड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये दाईं तरफ मुड़ा और साठ डिग्री, सॉरी तीस डिग्री, यानी कि तीस डिग्री ये मान लेते इस तरीके से ये तीस डिग्री मुड़ा और छः किलोमीटर की दूरी तय की। अब ये मान लेते ये छः किलोमीटर चला यहाँ पे इस तरीके से तीस डिग्री मुड़ के, ये कितना चला, छः किलोमीटर चला। वह किस दिशा में है और वह अपने घर से कितनी दूरी पर है, ये हमें बताना है दोस्तों। यहाँ पे दो क्वेश्चन है, पहला वह किस दिशा दिशा में है और वह अपने घर से कितनी दूरी पे है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या मिल गया, एक चीज़ देखिए, ये हमें क्या मिल गया, एक डायगोनल मिल गया जिस पे हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लागू होगा। अब इसमें हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। अब देखिए ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस इन्होंने बता दी छः किलोमीटर है, और ये जो डिस्टेंस है दोस्तों, ये जो डिस्टेंस है ये ये हमारे तीन किलोमीटर, ये देखिए यहाँ से हमारी आ गई, यानी कि मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, एक मिनट रुकिए, ये इरेज कर देता हूँ एक बार और यहाँ पे लिखता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए ये हमारा इस तरीके से ग्राफ बन गया। यहाँ पे ये छः किलोमीटर आ गया और ये हमारा तीन किलोमीटर, क्योंकि ये देखिए ये जो तीन किलोमीटर है ये इक्वल टू इसके होगा, ये छः और तीन आ गया। अब हमें जो डिस्टेंस निकालनी है दोस्तों, वो डिस्टेंस हमें, ये डिस्टेंस हमें निकालनी है। और ये डिस्टेंस हमारी कैसे निकलेगी, ये उसी तरीके से निकलेगी जो मैंने पाइथागोरस प्रमेय बताया था। इसमें ये कर्ण है दोस्तों हमारा, ये ऊंचाई है, हाइट है, और ये हमारा आधार है, ठीक है। तो ये यानी कि हमारा बेस है। तो इस बेस पे जो हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लगेगा वो आप लगा के निकाल के दिखाना मेरे को और बताना क्या इसका आंसर आएगा। ये बिल्कुल आसान है दोस्तों, बिल्कुल आसान है। अब इसमें फॉर्मूला लगाना बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन आ जाएगा। और जो जो दोस्त इसका आंसर निकाले वो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताना हमें। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी टेन यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी टेन यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी टेन यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। देखिए दोस्तों, जैसे आप ये देख सकते हैं कि ये जनवरी 2017 के अंदर क्वेश्चन आया है और आगे जैसे जुलाई 2016 में, जून 2015 में, तो इस तरह से ये क्वेश्चन काफ़ी आए हैं दोस्तों। ये देख सकते हैं आप, दिसंबर 2012 तक क्वेश्चन आए हैं। तो चलिए हम एक एक क्वेश्चन करके देखते हैं कि किस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे इन्होंने दिया है कि ए का कूट सी है, यानी कि ए को सी लिखा जाता है, एम को आई लिखा जाता है, एन को पी लिखा जाता है। तो इस तरीके से सभी शब्दों को दूसरे से रिप्लेस किया जाता है। तो कंपनी है, कंपनीज को हम किस तरह से लिखेंगे? तो देखिए दोस्तों, इसमें काफ़ी दोस्त क्या करेंगे कि एक एक चीज़ लिखेंगे कि जैसे ए को क्या लिखते हैं, सी लिखते हैं, यहाँ पे एम को कहते हैं, आई कहते हैं, इस तरीके से सारे के सारे शब्द लिखेंगे। लेकिन दोस्तों हमें ऐसे नहीं करना है, हमें जल्द से जल्द ये क्वेश्चन किस तरह से करना है वो हमें आना चाहिए। देखिए हमारा जो तरीका है वो उस तरीके से आप देखने की कोशिश करिए और जिससे आपका बहुत ही आसानी से क्वेश्चन हो जाएगा और जल्दी हो जाएगा। देखिए हम क्या करेंगे कि हम लास्ट के अंदर इसमें तीन चीज़ ले लेंगे, जैसे आई ई एस, ये तीन चीज़ ले लेते हैं और इन्हीं से हमारा क्वेश्चन निकल जाएगा। पूरा कंपनी जो है, कंपनीज का जो कोड है वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। लास्ट के अंदर देखिए आई ई एस ये ले, ले लेते हैं, आई ई एस। अब देखिए आई को हम इसके अंदर किसके द्वारा लिखते हैं, आई का ए, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आई को ए से लिखते हैं। फिर है ई, ई को हम किससे लिखते हैं, ई का है एम, ई का क्या है दोस्तों, एम है। और उसके बाद में एस, एस को किससे डिनोट किया जाता है, ये देखिए एस का है ओ, एस को किससे रिप्लेस किया जाता है, ओ। तो अब हमें लास्ट में जो आई ई एस है इसकी जगह ए एम ओ कौन से ऑप्शन में है वो हमें देखना है दोस्तों। यहाँ से देखिए ऑप्शन नंबर फोर ए एम ओ यहाँ पे केवल और केवल ऑप्शन नंबर फोर में दिया है, एक में, दो में, तीन में नहीं है। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर आएगा। और इसमें आपको पूरी की पूरी जो डिजिट है यानी कि पूरा जो नाम लिखा हो उसका डिकोडिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आप लास्ट के तीन अक्षर कीजिए, वहीं से हमारा आंसर निकल जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से दस सेकंड के अंदर ये आंसर निकाल सकते हैं। और आगे हम और क्वेश्चन देखते हैं, उनमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। अब देखिए आगे इन्होंने कहा है कि सिलेक्शन जो शब्द है, सिलेक्शन को ये लिखा जाता है क्यू सी जे सी ए, यानी कि ये इन्होंने शब्द दिए हैं, ये लिखा जाता है। तो अमेरिकन्स को किस तरह से लिखा जाएगा, तो इसके अंदर भी दोस्तों हम क्या करेंगे कि लास्ट के चार अक्षर लेंगे, लेकिन नॉर्मली दोस्त क्या करते हैं वो शुरू, शुरुआत से शुरू करते हैं, यानी कि शुरू के जो अक्षर होते हैं वहाँ से शुरू करते हैं। और वो क्या होगा दोस्तों, अगर आप शुरू से शुरुआत करेंगे क्वेश्चन की तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन अगर हम लास्ट से शुरू करते हैं क्वेश्चन को तो बहुत आसानी से और जल्दी से हमारा क्वेश्चन निकल जाता है। अब देखिए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो हमारा सिलेक्शन है और ये जो है इन दोनों के अंदर क्या रिलेशन है, वो रिलेशन हमें पता होना चाहिए। ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं कि क्या रिलेशन हो सकता है। सबसे पहले हम जैसे लास्ट में ही लेते हैं टी आई ओ एन, ये ले लेते हैं और नीचे ये ले लेते हैं। ठीक है, एन को एल लिखा जाता है, ओ को एम लिखा जाता है। अब देखिए इन दोनों के अंदर रिलेशन देखते हैं। अब देखिए एम जो एन है, एन है हमारा चौदह पे आता है दोस्तों, और एल है वो आता है हमारा बारह पे आता है। फिर ओ है, ओ आता है हमारा पंद्रह पे आता है, और एम जो है, एम कितने पे आता है दोस्तों हमारा तेरह पे आता है। ठीक है, और फिर आई जो है दोस्तों, आई आता है हमारा नौ के ऊपर आता है, और जी है हमारा सात के ऊपर आता है। अब देखिए दोस्तों इनके अंदर आप एक चीज़ देखिए, ये चौदह है, ये बारह है, ये पंद्रह है, ये तेरह है, तो ये दो दो कम होते हुए जा रहे हैं। ऊपर की जो डिजिट है दोस्तों उनमें से दो नंबर कम करके नीचे वाला लिखा गया है, यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, और जैसे ये है टी है, टी हमारा कितने पे होता है दोस्तों, टी ट्वेंटी, यानी कि मैंने बताया था बीस पे होता है टी, और नीचे है आर, आर कितना है अठारह पे, यानी कि दो नंबर कम कर दिए ना, तो यहाँ से हमें पता चल गया कि दो दो कम हो रहे हैं। तो यही काम हम इसमें करेंगे दोस्तों, सी ए एन एस। अब देखिए जो एस है, एस कितने पे होता है दोस्तों, एस होता है हमारा उन्नीस के ऊपर होता है, सबसे पहले यहाँ पे लिख लीजिए उन्नीस हो गया। और जो एन है, एन होता है हमारा चौदह के ऊपर होता है। ए जो है, ए होता है हमारा एक, और सी जो होता है वो होता है हमारा थ्री। अब इनमें से दो दो कम कर दीजिए, अब उन्नीस में से दो कम करेंगे सत्रह, और सत्रह पे क्या आता है हमारा दोस्तों, सत्रह पे आता है हमारा क्यू आता है। फिर है एन यानी कि चौदह, चौदह में से दो कम करेंगे बारह आएगा, बारह पे क्या अक्षर आता है हमारा एल आता है, ये मैंने आपको बताया था। और उसके बाद आता है दोस्तों जैसे हमारे पास ए, ए में से हम दो कम करेंगे तो एक तो ए कम हो गया और एक जेड कम हो गया, तो क्या आएगा, दो कम करने पे हमारे यहाँ पे वाई आएगा। फिर है सी, सी में से जब हम दो कम करेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारे पास ए। तो अब हमें ये देख लेना दोस्तों लास्ट के जो फोर डिजिट है ए वाई एल क्यू, इन चार ऑप्शन में से कहाँ पे आ रहा है। ये देखिए ऑप्शन नंबर ए हमारा ए वाई एल क्यू यहाँ पे आ रहा है, इसके अंदर लास्ट के अंदर आ रहा है। तो दोस्तों केवल और केवल हम ये चार यूनिट निकाल के चार जो अक्षर है इनको डी कोड करके हमारा पूरा का पूरा क्वेश्चन कर सकते हैं। हमें पूरी की पूरी ये ए एम ई आर आई, ये पूरे की पूरी जो अक्षर है उनको डिकोड करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। और हर क्वेश्चन दोस्तों इसी तरह से करना है हमें, बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है। और जो लोग सोचते हैं कि रीजनिंग है वो काफ़ी डिफिकल्ट होती है, हमारे समझ में नहीं आती, तो दोस्तों ये हमारे अंदर एक गलतफहमी भर जाती है, तो उसको आज तोड़िए। अब देखिए <clears throat> अब आया हमारा ये अगला क्वेश्चन। इसके अंदर मथुरा को इस तरीके से लिखा जाता है, तो होटल्स को किस तरह से लिखा जाएगा। तो सबसे पहले हम वही काम करेंगे दोस्तों, इन दोनों के अंदर रिलेशन देखेंगे कि रिलेशन क्या है इनके अंदर। देखिए जैसे एक मिनट, देखिए ए है, ए हमारा होता है एक पे होता है, ठीक है। और जो एक्स है, एक्स कितने पे होता है दोस्तों, मैंने आपको बताया था एक्स वाई जेड, यानी कि जो जेड होता है 26 पे होता है, वाई होता एक्स वाई जेड यानी कि 24 25 26, यानी कि ये होता है 24 पे होता है हमारा। और जो आर है, आर होता है हमारा 18 पे होता है दोस्तों। और जो ओ होता है वो होता है हमारा 15 पे होता है। तो इस तरह से कर सकते हैं। यू जो होता है हमारा वो 21 पे होता है, 21। और जो आर, उसके बाद है आर, आर होता है हमारा 18 पे होता है। तो अब इन सभी में देखिए दोस्तों कितने कितने का डिफरेंस है। अब इनके अंदर देखते हैं हम कितने का डिफरेंस है। जैसे ए हमने देखा था, ए है हमारा एक, एक मिनट रुकिए मैं थोड़ा सा इसको इरेज कर देता हूँ। हाँ, ए है हमारा एक पे और जो एक्स है वो 24 पे। तो इन दोनों के अंदर कितने का डिफरेंस है दोस्तों, इन दोनों के अंदर हमारा तीन का डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं ये हमारा तीन का डिफरेंस है। फिर 18 और 15 के अंदर ये देखिए इन दोनों के अंदर कितने का, तीन का डिफरेंस है। और फिर ये देखिए 21 और 18 के अंदर भी हमारा तीन का डिफरेंस है, यानी कि तीन तीन डिफरेंस है। और ये जो तीन है दोस्तों ऊपर से माइनस हो रहा है नीचे की तरफ, ऊपर जो है उनमें से तीन, अगर जो तीन नंबर है वो कम करके नीचे डिजिट लिखी गई है, यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं। यानी कि जैसे यहाँ पे अठारह था, आर था, अठारह में से तीन गए पंद्रह, पंद्रह का आ गया हमारे पास ओ आ गया। तो इसी तरीके से हमारा जो होटल है उसके अंदर करना है, ठीक है। तो अब होटल में करके देखते हैं, और होटल में भी हम क्या करेंगे, लास्ट की तीन डिजिट लेंगे। अब देखिए होटल की तीन डिजिट ले ली ई एल एस। अब ई एल एस में तीन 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 कम करते हैं। अब देखिए एस जो है, एस हमारा कितने में होता है दोस्तों, एस होता है हमारा उन्नीस पे होता है, सॉरी एस होता है हमारा उन्नीस पे होता है। उन्नीस पे हम जब तीन कम करेंगे तो हमारे पास आएगा सोलह, तो सोलह पे क्या होता है हमारे पास, पी होता है। फिर आ गया एल, एल कितने पे होता है, एल होता है हमारा बारह, बारह में से जब हम तीन कम करेंगे तो नौ, और नौ क्या होता है दोस्तों, नौ होता है हमारे पास आई। अब बात आती है ई, ई होता है हमारा पाँच नंबर पे, पाँच में से जब हम तीन कम करेंगे तो हमारे पास आएगा दो आएगा, दो पे होता है दोस्तों हमारे पास बी।
अब देखिए B I P, B I P हमें देखना है कि इसके अंदर कौन सा ऑप्शन है लास्ट के अंदर, तो बी आई पी है ऑप्शन नंबर 2 के अंदर। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इसमें देखा दोस्तों हमने पूरा जो होटल है पूरे होटल की डिजिट को डिकोड नहीं किया है, हमने हमने केवल लास्ट के 3 जो अक्षर हैं उनको डिकोड किया है, वहीं से हमारा आंसर आ गया है। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से और बहुत ही जल्द क्वेश्चन कर सकते हैं। अब हम आगे एक और क्वेश्चन करके देखते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अगला क्वेश्चन है स्ट्रीमर्स। अब स्ट्रीमर्स का कोट इन्होंने ये दिया है, तो नॉलेज का क्या होगा वो हमें देखना है। अब देखिए इसके अंदर हम वही चीज़ करके देखते हैं कि लास्ट के अंदर 3 डिजिट ले लेते हैं, पूरा शुरू से नहीं करेंगे, लास्ट के अंदर 3 डिजिट लेके देखते हैं। अब देखिए लास्ट के अंदर हमने ये 3 डिजिट ले ली, ई आर एस ले लिया। अब देखिए जो एस है, एस है हमारा 19 पे है दोस्तों, ये मैं लिख लेता हूँ, एस है हमारा 19 पे, <clears throat> आर जो है दोस्तों, आर है हमारा 18 पे है, और 18, और जो ई है दोस्तों, ई हमारा कितने पे आता है, ई आता है 5 पे आता है, ठीक है। और अब नीचे देखते दोस्तों यहाँ पे, अब देखिए आर जो है, आर है हमारा 18 पे, और जो क्यू है हमारा 17 पे, डी है हमारा 4 पे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे 19, 18, 18, 17, 5, 4, यहाँ से अब हमें पता चल गया ना कि ऊपर जो डिजिट है उसमें से एक माइनस करके नीचे डिजिट लिखी गई है। तो यहाँ से बिल्कुल आसानी से पता चल गया। तो हमें इसमें भी क्या करना है दोस्तों, ऊपर जो डिजिट है उनमें से एक एक माइनस करके नीचे लिखना है। सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर आपको एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात याद रखने वाली ये है कि हमें सभी अक्षर पता होना चाहिए कि के कितने पे है, एन कितने पे, ओ कितने पे, डी कितने पे, जी कितने पे आता है ए बी सी डी के अंदर, ठीक है। तो इस पे मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है, उसके अंदर आप केवल और केवल 5 सेकंड के अंदर बता सकते हैं डब्ल्यू कितने पे, ओ कितने पे है। तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, उसके अंदर आप बहुत ही आसानी से सीख सकते हैं अल्फ़ाबेटिकल रीजनिंग। अब देखिए, अब बात करते हैं इसी क्वेश्चन में, जैसे लास्ट के 3 अक्षर लेते हैं डी जी ई, और ऊपर हमने देखा कि एक एक माइनस होता हुआ आ रहा था ऊपर से, तो ई सबसे पहले हमें पता होना चाहिए ई कितने पे, ई होता है दोस्तों हमारा 5 नंबर पे, फिर है जी, जी होता है हमारा 7 नंबर पे, फिर है डी, डी होता है हमारा 4 नंबर पे। अब एक एक कम करते हैं, 5 में से एक कम किया 4, 4 पे होता है हमारे पास दोस्तों डी। अब देखिए जी, जी है 7, 7 में से हमने एक कम किया तो 6, 6 पे क्या होता है दोस्तों हमारे पास, वो होता है एफ होता है, 6 पे होता है हमारे पास एफ। फिर है डी, डी है 4, 4 में से जब हम एक कम करेंगे 3, 3 होता है दोस्तों सी पे, ठीक है। अब C F D, C F D देखना है दोस्तों हमें यहाँ पे किसके अंदर है, तो ये देखिए सी एफ डी लास्ट के अंदर, इसके अंदर है सी एफ डी। तो ये जो बी इसका आंसर है वो बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से अब बिल्कुल आसानी से, कोई डिफिकल्ट नहीं है, बिल्कुल आसानी से बहुत ही जल्द क्वेश्चन कर सकते हैं।
और इसके बाद भी कई क्वेश्चन आए हैं। देखिए ये जून 2014 के अंदर क्वेश्चन आया है। ये क्वेश्चन आप चाहे तो दोस्तों यहाँ से नोट कर सकते हैं, आप नोट कर लीजिए और आप करके देखना दोस्तों, इन सभी क्वेश्चन के आंसर निकाल के देखना। आंसर वैसे साथ के साथ दिए हुए हैं, आपकी प्रैक्टिस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद जैसे दोस्तों ये है सितंबर 2013 का है और इसका क्वेश्चन आप सभी बताना दोस्तों क्या इसका आंसर आएगा। बहुत ही आसान है दोस्तों, बहुत ही आसान ये क्वेश्चन है। मैं देखना चाहता हूं कि आप कितना कुछ क्या सीख रहे हैं। सितंबर 2013 का इसका आंसर ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा, डी आएगा। ये सभी के सभी दोस्त अपने कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना और मुझे बताना कि क्या इसका राइट आंसर आएगा, जिससे हमें पता चलेगा कि आप कितना सीख रहे हैं। और इसके बाद भी और भी कई क्वेश्चन है, जैसे दिसंबर 2013 में आया है, यहाँ पे ये हमने आंसर भी दिया हुआ है, तो आप ये चेक करना कि क्या इसका आंसर यही होगा या नहीं होगा। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए दोस्तों, करवाने को मैं करवा सकता हूँ, सभी के सभी क्वेश्चन करवा सकता हूँ, बिल्कुल आसान है, लेकिन आपकी प्रैक्टिस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये भी कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने करीब 3 से 4 क्वेश्चन आप सभी के लिए छोड़ दिए हैं, ये आप करके देखना। और इन क्वेश्चन में आप आपको कोई भी किसी भी तरह की कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों, यहाँ पे आप हमें व्हाट्सअप पे मैसेज करके कोई भी सवाल जवाब हमसे कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये हमें व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिए। और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
nta ugc net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper 1st and 2nd, old year question paper 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक for paper 1st and 2nd। Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज की जो वीडियो है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और ये जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि ये आपके होश उड़ा देगी। दोस्तों बिल्कुल सच कह रहा हूँ, ये वीडियो देख के आप बिल्कुल हैरान रह जाएंगे कि ugc net के अंदर दुनिया के सबसे आसान क्वेश्चन डिट्टो कॉपी क्वेश्चन आते हैं। इस तरह के क्वेश्चन दुनिया के शायद किसी एग्जाम के अंदर आते हों। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों, और मेरा ये पूरा दावा है कि ये वीडियो देखने के बाद आप जरूर कहेंगे OMG, जी। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों, और पूरी देखना इस वीडियो को। इस वीडियो में आपको हर एक चीज़ पता चलेगी कि ugc net वो किस तरह से क्वेश्चन देता है और कहाँ से क्वेश्चन देता है। और अगर आप ये वीडियो देख लेते तो आपका नेट तो क्या, आपका जेआरएफ भी हो सकता है दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
तो चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं हमारी वीडियो की और इसमें दिखाते हैं आपको ugc net से रिलेटेड चौंकाने वाले कुछ क्वेश्चन। दोस्तों ये देखिए, ये हमारा ugc NET JRF paper 1st June 2011 का क्वेश्चन पेपर है। ठीक है, इसके अंदर हम क्वेश्चन नंबर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा शायद 20 है वो। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 22 है। थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, आपको अच्छे से दिख जाएगा। ये देखिए, तेल की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, यदि खर्चा नहीं बढ़ाया जा सकता है तो उपभोग में कमी और मूल उपभोग के बीच अनुपात हमें पता करना है। ठीक है, यहाँ पे आप ये क्वेश्चन की एक बार ये जो हेडिंग है ये आप देख लीजिए। अब हम आगे देखते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन कब कब आया और किस तरह से आया है। अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारे पास paper 1st जून 2012 का क्वेश्चन पेपर है और कोड है डब्ल्यू। इसके अंदर हम देखते हैं कि यही क्वेश्चन किस तरह से रिपीट हुआ है। अब इसमें देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 20। पेट्रोल की कीमत में 25% वृद्धि होती है, ग्राहक को अपना उपभोग किस प्रतिशत में कम करना चाहिए जिससे कि पेट्रोल का पहला बिल बदले नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आसानी से किस तरह से इन्होंने क्वेश्चन दिया हुआ है और पहले भी इन्होंने 25% की बात की थी और अब भी ये 25% की बात कर रहे हैं, यानी कि डिट्टो कॉपी क्वेश्चन है। और अब हम ये देखते हैं दोस्तों यही क्वेश्चन दोबारा यानी कि तीसरी बार ये क्वेश्चन कब आया है।
अब ये देखिए दोस्तों, आपके सामने ugc net 2019 का क्वेश्चन पेपर है, 24 जून का पेपर है ये और मॉर्निंग शिफ्ट है। इसके अंदर हम देखते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन किस तरह से रिपीट हुआ है। आप देख के बिल्कुल हैरान रह जाएँगे दोस्तों ये क्वेश्चन। अब ये देखिए, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि in, in a new budget the price of petrol rose by 25%, by how much percent must a person reduce his consumption so that expenditure on it does not increase. इसका मतलब ये है दोस्तों कि प्राइस, जो पेट्रोल का प्राइस है वो 25% बढ़ गया है, तो एक व्यक्ति को अपना कितने प्रतिशत अपना खर्च कम करना चाहिए ताकि उसकी ज़िंदगी पे कोई इफेक्ट ना पड़े। तो दोस्तों यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं, बिल्कुल डिट्टो कॉपी यही हमारा क्वेश्चन 2012 के अंदर आया था और यही अब 2019 के अंदर आ गया है।
और इसके अंदर सबसे खास बात यह है दोस्तों, इसकी जो स्टेटमेंट और इसका जो आंसर है बिल्कुल सेम है, डिट्टो कॉपी है, इसका आंसर हर बार सेम आता है। तो आप ये क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन रिपीट हुआ है। और अब हम ये देखेंगे दोस्तों कि ये क्वेश्चन हमें किस तरह से करना है।
तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से ugc net के अंदर डिट्टो कॉपी क्वेश्चन रिपीट होते हैं। और दोस्तों हमने और भी काफ़ी Videos बनाई हैं, उसके अंदर और जो टॉपिक है उनमें से दिखाए हमने, जैसे लॉजिकल रीजनिंग में, टीचिंग एप्टीट्यूड में, रिसर्च में, ऐसे कौन से क्वेश्चन है जो डिट्टो कॉपी रिपीट होते हैं।
चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि ये पेट्रोल की कीमत में वृद्धि वाले क्वेश्चन किस तरह से किए जाते हैं। दोस्तों इसमें जो एक खास बात होती है वो ये होती है कि जो कीमत है, कीमत के अंदर वृद्धि दी हुई होती है हमें कुछ परसेंटेज, और हमें ये कहा जाता है कि हमारा जो खर्च है उसके अंदर कितना खर्च कम करना चाहिए ताकि हमारा जो है व्यवस्था वो बिगड़े नहीं। तो ये होता है। इसके अंदर क्या होता है कि किसी वस्तु का ए प्रतिशत मूल्य बढ़ा दिया जाता है और उसके बाद हमें पूछा जाता है कि हमारा जो खर्च है, खर्च में कितने प्रतिशत कमी करनी चाहिए। तो ये देखिए इससे हम किस तरह से करेंगे। अब देखिए इसका जो फॉर्मूला है ये, ये है मूल्य वृद्धि पर खर्च में कमी इक्वल टू किसके होगी, 100 गुना में ए। ए होता है जितने प्रतिशत हमें बढ़ाने के लिए कहा जा रहा है। ये देखिए यहाँ पे कीमत में 25% वृद्धि हुई है तो यहाँ एक ही जगह 25% आ जाएगा और बटे में 100 जमा में ए यानी कि 25 ही यहाँ पे आएगा। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम करके देखते हैं कैसे ये क्वेश्चन आएगा। इसमें कहा है कि पेट्रोल की कीमत में 25% की वृद्धि होती है, तो ये इस फॉर्मूले में रख के देखते हैं। तो ये रखा हमने 100 गुना में 25, ये आ गया हमारा दोस्तों 2500 आ गया, 2500 आ गया, ठीक है 2500। और नीचे दिया है 100 जमा में ए यानी कि 100 जमा में 25, ये हो गया 125 हो गया। यहाँ पे हम लिख लेते हैं 125 हो गया। तो ये दोनों के दोनों क्या आएगी दोस्तों, दोनों के दोनों हमारे पास ये आ जाएगा 2500 बटा में 125, ये हमारे पास आ जाएगा। जब दोस्तों अब 2500 को जब हम 125 से डिवाइड करेंगे या काटेंगे तो ये 20% आएगा, यानी कि 20 आंसर इसका आएगा। यहाँ पे ए इसका ऑप्शन है, बिल्कुल राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा। तो इस तरह से हमें बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन करना है। यहाँ पे अगर 25 की जगह 40 दे दे या 50 दे दे, जो भी दे दे, वो हमें एक ही जगह रखते जाना है और वो हमारा आंसर आता जाएगा। और दूसरी बात दोस्तों, अगर यहाँ पे ये कह देते हैं कि वृद्धि की जगह अगर वो कह देते हैं कि कमी की जाती है तो हमारा क्या आएगा, कमी आएगा, तो दोस्तों यहाँ पे माइनस हो जाएगा, जबकि वृद्धि होगी तो यहाँ पे प्लस प्लस हमें लगाना है। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे ये हमारा जून 2011 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर भी वही है दोस्तों, सेम टू सेम बात है। तेल की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, यदि खर्च बढ़ाने की अनुमति नहीं है, यानी कि खर्च नहीं बढ़ा सकता, तो खपत में कमी, वही बात आ गई दोस्तों, यानी कि खर्च में कितना कमी करना है हमें।
वो बतानी है। सबसे पहले हमें वो निकालना है और फिर क्या है, मूल खपत के बीच का अनुपात, यानी कि इसमें थोड़ा सा जो क्वेश्चन है वो बढ़ा दिया। अब देखिए हम जो सबसे पहले इसमें खपत में कमी की ये बात पूछ रहा है, तो यहाँ पे हमने देखा कि खपत में कमी कितनी प्रतिशत करनी पड़ेगी, 20% करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे खपत में कमी हम यहाँ पे निकाल लेते हैं कि 20% हमारा आ गया, ये दोबारा निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब आगे देखते हैं खपत में कमी और मूल खपत के बीच का अनुपात क्या है, ये हमें पता करना है। अब देखिए पहले हम मान के चलते कि 100% जो है खर्चा करते थे, उसके बाद क्या है कि 20% हमने कम कर दिया, तो अब इन दोनों के बीच का जो अनुपात है वो हमें निकालना है। अब देखिए खपत में कमी, खपत में कमी कितने प्रतिशत की है हमने, 20% की है, और टोटल खपत कितनी होती थी, हम मान के चलते हैं 100% परसेंट हमारी खपत होती थी। <clears throat> अब देखिए इन दोनों के बीच में अनुपात कितना होगा। अब इन दोनों के बीच में जो अनुपात होगा दोस्तों वो हमारा एक अनुपात पाँच होगा। तो एक अनुपात पाँच ये ऑप्शन नंबर सी के अंदर हमारा आंसर है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ। देखिए हमारी खपत में कमी कितनी हुई, 20% हम अब कम खर्चा करना शुरू कर दिए हैं, ठीक है। अब ये कह रहा है कि खपत में कमी और मूल खपत के बीच का अनुपात, तो ये देखना खपत में कमी 20% और मूल खपत हम मान लेते हैं 100% पहले करते थे, तो अब इन दोनों के बीच का जो रेशो होगा वो होगा एक रेशो फाइव। तो इस तरह से हम ये आंसर निकाल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये जो 24 जून 2019 में अभी जो हमारा एग्जाम हुआ था उसके अंदर आया था। इसके अंदर देखिए वही क्वेश्चन है। <clears throat> एक बजट में पेट्रोल की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, ठीक है, वही बात सेम चलती हुई आ रही है तीसरे क्वेश्चन में भी। किसी व्यक्ति को अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए ताकि उस पर खर्च न बढ़े। अब देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट भी सही है और जो प्रतिशत वृद्धि है वो भी सेम दे रखी है, तो इसका आंसर है दोस्तों वो भी हमारा बिल्कुल सेम आएगा, यानी कि 20% इसका आंसर आएगा। और वो मैंने आपको बताया था कि किस तरह से होगा, 100 गुना में 25 बटे में 100 जमा में 25, ये मैंने आपको बताया था। तो इस तरह से करके देखना ये, ये जो सवाल आपका बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों एक चीज़ और आती है। अब ये तो बात होगी हमारी पेट्रोल की कीमत में वृद्धि होगी, लेकिन कई तरह के क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके अंदर इन्होंने वृत्त, वृत्त की त्रिज्या, व्यास और जो हमारे आयत होते हैं यानी कि रेक्टेंगल होते हैं उनके बारे में भी कई क्वेश्चन आए हैं। तो वो क्वेश्चन हम किस तरह से करेंगे, सबसे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि किस तरह से आए हैं। यहाँ पे देखिए यदि एक वृत्त की त्रिज्या तीस पचास प्रतिशत तक बढ़ जाती है तो उस वृत्त की परिधि किस सीमा तक बढ़ेगी। यहाँ पे ये सर्कल की बात करें, सर्कल का जो रेडियस है 50% बढ़ जाता है उसका पैरामीटर कितने प्रतिशत बढ़ेगा ये हमें बताना है। और उसके बाद देखिए ये दोबारा फिर दो दो हज़ार सात के अंदर आया था, वृत्त की त्रिज्या पचास प्रतिशत बढ़ जाती है तो उसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। उसके बाद देखिए जैसे ये आया है आयत के बारे में आया, रेक्टेंगल के बारे में आया कि रेक्टेंगल की जो लंबाई और चौड़ाई एक एक प्रतिशत बढ़ जाती है तो उसका जो क्षेत्रफल है उसमें कितना डिफरेंस आएगा वो हमें बताना है। उसके बाद में देखिए ये जून दो हज़ार दस के अंदर आया था, एक वर्ग की एक प्रतिशत त्रुटि हो जाती है तो उस वर्ग के क्षेत्रफल में कितनी त्रुटि आएगी। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं। अब ये देखते हैं दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन हमें कैसे करने हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम वृत्त यानी कि जो सर्कल जो होता है हमारा, यहाँ पे आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, ये क्वेश्चन हमने इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। यानी कि जो सर्कल है, सर्कल की त्रिज्या यानी कि रेडियस। रेडियस अब हम किसे कहते हैं, चलिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ये जैसे मान के चलते हैं ये हमारा सर्कल है, रेडियस होता है दोस्तों यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी होती है उसे हम रेडियस कहते हैं। तो ये कह रहा कि किसी सर्कल की ए प्रतिशत रेडियस बढ़ा दी जाती है तो उसकी परिधि, परिधि माने तो पैरामीटर यानी कि पैरामीटर में क्या डिफरेंस होगा। अब पैरामीटर की बात करें तो पैरामीटर क्या होगा, देखिए पैरामीटर भी मैं बता देता हूँ पैरामीटर क्या होता है। जैसे कि कोई बंदा यहाँ से चला और घूम फिर के यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहीं पे आ गया, ये जो दूरी होती है इसे हम कहते हैं दोस्तों पैरामीटर या परिधि कहते हैं। तो इसमें जो क्वेश्चन है इसमें पूछा है कि किसी वृत्त की जो रेडियस है वो ए प्रतिशत यानी कि पचास परसेंट बढ़ा दी जाती है तो उसके पैरामीटर में कितना परसेंट बदलाव होगा। तो इसका जो आंसर होता है दोस्तों वो बिल्कुल सिंपल है। यदि किसी वृत्त की त्रिज्या ए परसेंट बढ़ाई जाती है तो उसकी परिधि में ए परसेंट की ही बढ़ोतरी होगी। ये बिल्कुल ऐसे ही आएगा दोस्तों। जैसे ये देखिए इसने 50 परसेंट रेडियस बढ़ाई है तो इसका जो पैरामीटर है दोस्तों वो भी 50 परसेंट ही बढ़ेगा। जितना रेडियस बढ़ेगा उतना ही हमारा पैरामीटर बढ़ेगा। इसके अंदर ज़्यादा सोचने समझने की बात नहीं है, बस आप ये बात ध्यान में रखना कि यहाँ पे रेडियस बढ़ रहा है तो पैरामीटर सेम टू सेम बढ़ेगा जितना रेडियस बढ़ रहा है। अगर पैरामीटर की जगह यहाँ पे एरिया दे दिया जाए ना दोस्तों तो हमारी गड़बड़ हो जाए। ये चीज़ आप ध्यान में रखना। सर्कल में अगर रेडियस बढ़ रही है तो उसका पैरामीटर भी सेम टू सेम उतना ही बढ़ेगा। यहाँ पे हमने ये जो एग्जाम्पल भी दे रखा है यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं कि किस तरह से अगर हम रेडियस बढ़ाते हैं तो उसका जो पैरामीटर है वो सेम टू सेम बढ़ता है। यहाँ पे आप देख लेना, और किसी भी दोस्त को कोई भी प्रॉब्लम हो इस क्वेश्चन में तो वो हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और <clears throat> आगे दोस्तों, आगे हमारे पास ये दिसंबर दो हज़ार सात के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर कहा है कि किसी वृत्त की त्रिज्या 50% बढ़ जाती है। अब देखिए यहाँ भी इसने यही कहा था वृत्त की त्रिज्या 50% बढ़ जाती है, लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है वो देखते हैं हम।
देखिए यहाँ पे इन्होंने कहा है कि उसके क्षेत्रफल में वृद्धि हुई, यहाँ पे जो एरिया की बात चल रही है और यहाँ पे क्या है दोस्तों, यहाँ पे हमारे पैरामीटर की बात चल रही है, यानी कि इसकी परिधि की बात चल रही है, परिधि की। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इसमें तो मैंने आपको बताया था कि अगर परिधि की बात पूछे, पैरामीटर की बात पूछे, तो पैरामीटर उतना ही बढ़ेगा जितना हमारी त्रिज्या रेडियस बढ़ रही है। लेकिन अगर यहाँ पे एरिया आ जाए तो एरिया का जो फॉर्मूला है वो अलग होगा दोस्तों। उसका फॉर्मूला क्या होगा, उसका फॉर्मूला हम देख लेते हैं। देखिए <clears throat> ये जो फॉर्मूला है दोस्तों, ये हमारा दो भुजा वाले जितने भी हमारे आयत है, वर्ग है या फिर हमारा जो सर्कल है उसके ऊपर ये लागू होता है। देखिए इसके अंदर क्या होता है, यदि किसी दो भुजा वाली आकृति जैसे आयत, वर्ग या वृत्त, ये वृत्त के अंदर वैसे दो जो भुजा नहीं होती लेकिन फिर भी इस पे लागू होता है, में x प्रतिशत की वृद्धि होती है तो उसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला ये है। अब देखिए उसका फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला ये है 100 जमा में ए, 100 जमा में बी, ये कर लिया हम हमने, बटे में 100 और माइनस में 100, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें ये लागू किस तरह से होगा। तो इसमें होगा दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं बढ़ोतरी की बात चल रही है। सबसे पहले हम 100 प्लस में 50 करते हैं तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, हमारे पास 150 आ जाएगा। और फिर दोबारा 100 जमा में 50 करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 150 आ जाएगा दोस्तों। और फिर बटे में 100 कर लिया हमने और फिर माइनस में 100 करेंगे। तो अब देखते हैं ये क्या होगा, 150 की जब हम 150 से गुना करेंगे तो ये आएगा दोस्तों हमारे पास, जब हम 150 और 150 को गुना करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आएगा, मैं यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे लिख देते हैं, ये आएगा double two five double zero आ जाएगा। अब बटे में यहाँ पे 100 है, यहाँ पे ये देखिए ये 100 है हमारा, तो दो जीरो से दो जीरो कट गई। अब हमारे पास आ, क्या आ गया दोस्तों, 225 आ गया। अब 225 में ये देखिए यहाँ पे हमारे पास 100 है, माइनस 100 करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों हमारे पास 125 आंसर आएगा यहाँ से। तो यहाँ से हम बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान में रखना है कि यहाँ पे एरिया के बारे में पूछा हुआ है या पैरामीटर के बारे में। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अब देखिए इसने यही बात कही है कि जब एक आयत की लंबाई और चौड़ाई में एक एक परसेंट की त्रुटि की जाती है तो आयत के क्षेत्रफल में त्रुटि क्या होगी। अब इसमें सेम टू सेम यही लगेगा दोस्तों, ये जो क्वेश्चन, ये जो फॉर्मूला है ये हमारा लगेगा, ये जो है हमारा, ठीक है। ये आप इसके अंदर करके देखना, इसके अंदर क्या करोगे, 100 जमा में एक, 100 जमा में एक और बटे में 100 माइनस में 100, इस तरीके से आप ये करके देखना, आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आते तो आप हमसे पूछ सकते हैं।
आगे ये जो हमारा क्वेश्चन है दोस्तों ये भी सेम टू सेम वैसा ही है, सेम टू सेम, इसके अंदर वही फॉर्मूला लगेगा और ये, ये क्वेश्चन है इसमें भी वही फॉर्मूला लगेगा। ये तीनों के तीनों क्वेश्चन आप करके देखना दोस्तों। अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो हम इवनिंग की वीडियो में आपको ये करवाएंगे सभी के सभी। तो सबसे पहले आप प्रैक्टिस करके देखना, सभी क्वेश्चन करके देखना, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हमें बताना। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
nta ugc net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G Net पर।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning में एज वाले क्वेश्चन करने वाले हैं। आपने काफ़ी तरह के ऐसे क्वेश्चन देखे होंगे जिसके अंदर पिता की जो उम्र होती है वो बेटे की उम्र से 3 गुना ज़्यादा दी हुई होती है और कहते हैं कि 10 साल बाद उनकी उम्र इतनी हो जाएगी तो उनकी वर्तमान उम्र कितनी है। तो इस तरह के क्वेश्चन ugc net में भी काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं और आगे भी इनमें से आने की संभावना है। तो ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
दोस्तों ये हमारा दिसंबर 2012 के अंदर क्वेश्चन आया था और धीरे-धीरे हम सभी ईयर के दिखाएंगे कि कब कब क्वेश्चन आए हैं। इसमें, इसमें कहा है कि दो व्यक्तियों में ए और बी की आयु का जोड़ कितना है, 50 वर्ष है।
पाँच वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात तीन था। ए और बी की वर्तमान आयु क्या है? देखिए दोस्तों, अगर इस क्वेश्चन को करना चाहे तो हम पूरा डिटेल से करें तो वो भी कर सकते हैं, विद फॉर्मूले से करें तो, लेकिन हमें एग्ज़ाम के अंदर क्या होता है दोस्तों, जल्द से जल्द क्वेश्चन निकालने की कोशिश करनी होती है। तो यहाँ पे इसे हम शॉर्टकट तरीके से कैसे निकालेंगे वो देखेंगे। सबसे पहले देखिए इन्होंने कहा है कि ए और बी की आयु का जोड़ कितना है, पचास वर्ष है। तो इनमें चारों के चारों जो ऑप्शन है उनमें सभी में इनका जोड़ कितना है, पचास वर्ष दिया हुआ है। लेकिन अब दूसरा जो है इस पे हम ध्यान देते हैं, पाँच वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात तीन था। ए और बी की वर्तमान आयु क्या है ये हमें बताना है दोस्तों। ठीक है, तो हम एक, एक टाइम के लिए मान के चलते कोई भी ऑप्शन ले लेते हैं, जैसे बी ऑप्शन हमने ले लिया तो ये यहाँ पे इन्होंने वर्तमान आयु दी हुई है पैंतीस और पंद्रह वर्तमान आयु दी हुई है। अगर हम इनमें पाँच पाँच वर्ष माइनस करते तो कितना आएगा, ये आ जाए, आ, आएगा हमारा तीस वर्ष और ये आएगा हमारा दस वर्ष। अब देखिए क्या इनके अंदर जो अनुपात है वो पाँच अनुपात तीन का अनुपात आ रहा है या नहीं आ रहा। ये देखिए दस, ये देखिए तीस और दस का अनुपात है दोस्तों तीन अनुपात एक है, तो ये जो बी है हमारा वो नहीं होगा। अब देखिए अब हम ऑप्शन नंबर एक देखते हैं, ए जो है इसके अंदर तीस है और बीस है। तीस में से जब हम पाँच माइनस करेंगे और बीस में से पाँच माइनस करेंगे, ये, ये हो जाएगा हमारा पच्चीस और ये हो जाएगा हमारा पंद्रह। अब देखते हैं पच्चीस और पंद्रह इनके अंदर अनुपात कितना है। इसके अंदर देखिए ये जाएगा पंजो पंजो पच्चीस, ये पाँच और ये पाँच ये पंद्रह। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका अनुपात कितना निकल रहा है, पाँच अनुपात तीन निकल रहा है और इन दोनों का जो जोड़ है वो भी पचास आ रहा है। तो इस तरह से दोस्तों हम शॉर्टकट तरीके से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। और दूसरा जो तरीका वो आप जानते ही है कि माना एक ए व्यक्ति की आयु एक्स है तो बी की क्या होगी, पचास माइनस एक्स हो जाएगी। तो उस तरीके से भी हम कर सकते हैं। और आगे हम क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आगे हम किस तरह से शॉर्टकट मेथड से करेंगे। और दोस्तों अगर आपको ये क्वेश्चन अभी भी समझ में नहीं आया तो आप हमें बता सकते हैं। आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज किया करें दोस्तों स्क्रीनशॉट के साथ, और बताया करें कि सर मुझे ये क्वेश्चन नहीं आया, तो हम आपको वहाँ पे समझाने की कोशिश करेंगे। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया था। इसमें कहा है कि अनिल की उम्र सुनीता की उम्र से दो गुनी है। ठीक है, इसने कहा है कि दो गुनी है। तीन वर्ष पूर्व पहले उसकी उम्र सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी। अनिल की वर्तमान उम्र क्या है वो हमें बतानी है। सबसे पहले हम यह लिख देते हैं कि सुनीता की जो उम्र है वो मान लेते हैं एक्स है, तो अनिल की जो उम्र है वो क्या होगी दोस्तों, टू एक्स यहाँ पे
हो जाएगी। अब देखिए तीन वर्ष पहले यानी कि तीन साल पहले की ये बात कर रहा है, तो उसकी उम्र सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी। तो अब देखिए इसमें क्या होगा, इन दोनों में हम माइनस थ्री थ्री कर देते हैं, यहाँ भी और यहाँ भी टू एक्स माइनस थ्री कर देते हैं। अब देखिए इन दोनों को बराबर करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए इससे थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। तीन वर्ष पहले उसकी उम्र सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी, यानी कि इसकी उम्र से सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी। तो इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि जिसकी उम्र कम हो उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी इक्वेशन इक्वल होगी। अब देखिए ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस तीन तिया नौ, यहाँ पे होगा टू एक्स माइनस में थ्री, ये हो जाएगा हमारे पास। अब देखिए ये जो टू एक्स है यहाँ पे आएगा तो ये हमारे पास रह जाएगा दोस्तों एक्स एक रह जाएगा, और फिर ये जो नौ है, नौ यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ये नौ माइनस का है, यहाँ पे यहाँ के क्या हो जाएगा, इस तरफ प्लस का हो जाएगा, प्लस के नौ माइनस के थ्री तो कितना रह जाएगा हमारे पास, एक्स बराबर में क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। अब देखिए एक्स क्या आया है, एक्स आया हमारे पास, सुनीता की उम्र आई है एक्स। अब अनिल की उम्र क्या होगी, छः दूनी बारह यहाँ पे आ जाएगी। और यही इसने पूछा कि अनिल की वर्तमान उम्र क्या है, तो ये है दोस्तों बारह उम्र इन्होंने दी हुई है। दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अगर समझ में ना आए तो आप ये वीडियो एक बार दोबारा देखना, आपको समझ में आ जाएगी ये इक्वेशन। और अगर समझ में ना आए तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन किस तरह से आएगा। ये देखिए ये दिसंबर 2014 के अंदर आया था। ये देखिए इसके अंदर इसने क्या कहा है, पिता और उसके पुत्र की आयु का मध्यमान 27 वर्ष है। अब मध्यमान का मतलब होता है दोस्तों उनका हाफ एवरेज, यानी कि हाफ आधा कहते हैं मध्यमान, ठीक है। पिता और उसके पुत्र की आयु का मध्यमान 27 है, तो यानी कि टोटल योग कितना होगा दोस्तों, टोटल के लिए हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे, सत्ताईस दूनी चौवन, यानी कि इसका अर्थ ये कि पिता और पुत्र की आयु का योग कितना है, चौवन वर्ष है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं, जैसे कि पिता को हम पी लिख देते हैं और बेटे को हम बी लिख देते हैं, दोनों की आयु का योग कितना है, चौवन वर्ष है। अब देखिए यहाँ पे हमारी दो इक्वेशन बन रही है, एक तो सबसे पहले पिता और पुत्र की आयु का योग कितना है, चौवन। अब ये देखिए चारों के चारों ऑप्शन है ना, चारों को आप ऐड कर लेना, चारों की उम्र चौवन वर्ष आ रही है। तो सबसे पहले यहाँ से तो हमारा क्वेश्चन निकल नहीं रहा। अब दूसरा देखते हैं अठारह साल बाद। अब देखिए 18 साल बाद की ये बात कर रहा है, अपने पुत्र पिता अपने पुत्र की आयु से दो गुना हो जाएगा। अब देखिए ये जो ऑप्शन है ना, इन सभी में हम 18 18 ऐड करके देख लेते हैं और इनमें से रैंडम तरीके से आप एक ले लीजिए, हम ले लेते हैं, जैसे ये ले लेते हैं, हम 40 ले लेते हैं, 40 जमा में 18 हमने किया, ठीक है, और फिर हम चौदह जमा में अठारह करते हैं। अब देखिए चालीस और अठारह, चालीस में से अठारह ऐड किया तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी एट हो जाएगा। और चौदह प्लस में अठारह करेंगे तो ये कितना आएगा दोस्तों, अट्ठारह दूनी छत्तीस और यानी कि बत्तीस यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए इसमें कहा है कि 18 साल बाद पिता अपने पुत्र की आयु से दोगुना हो जाएगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये दोगुना नहीं है, ये जो अट्ठावन है बत्तीस का दोगुना नहीं है, तो ये जो ऑप्शन अपना टू है ये नहीं होगा। अब हम ऑप्शन नंबर ए देखते हैं। अब ए में ए करके देखिए दोस्तों, ए करके दिखा रहा हूँ मैं आपको। ए में बयालीस वर्ष दी है, इसमें हम 18 वर्ष ऐड कर रहे हैं। इसी तरीके से 12 वर्ष दिए, 12 में हम 18 ऐड कर रहे हैं। 42 का हो जाएगा दोस्तों हमारे पास 60 वर्ष, और ये हो जाएगा 12 जमा में 18, ये हो जाएगा 30। अब ये देखिए ये बिल्कुल सही आ रहा है, ये जो 60 है ये 30 का दो गुना है, ये जो नीचे वाली है ये हमारी पुत्र की आयु है और ऊपर वाली ये हमारी पिता की आयु है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से शॉर्टकट मेथड अपना के भी ये क्वेश्चन निकाल सकते हैं। और दूसरा जो ट्रेडिशनल तरीका है वो उस तरीके से निकाल सकते हैं कि पिता की आयु और पुता, पिता और पुत्र की आयु का योग है वो हमारा चौवन वर्ष है। जैसे कि P प्लस में B हो गया चौवन वर्ष, तो P क्या होगा, P हो जाएगा चौवन माइनस में B। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं और आगे फिर 18 साल का करके वो पूरा लंबा प्रोसेस करके ये क्वेश्चन आप निकाल सकते हैं। लेकिन बेटर ये रहेगा कि आप ऑप्शन में पुटअप करके देखिए, वहाँ से जल्दी ऑप्शन आ जाएगा। और अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये हमारा जून 2015 का क्वेश्चन है। इसके अंदर देखिए, वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है, तो इसे देखिए, इसे हम कैसे करेंगे, इसमें हम सिस्टमेटिक ढंग से चलने की कोशिश करेंगे। वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है, तो पहली लाइन से ही हमें क्वेश्चन को साथ में लेके चलना है। यहाँ पे इसने कहा है कि एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बेटा बड़ा है, तो इसमें बेटे की जो उम्र है वो मान लेते हैं दोस्तों, हमने एक्स मान ली, और जो व्यक्ति है, व्यक्ति को हम वी ही लिख लेते हैं। व्यक्ति, व्यक्ति की उम्र कितनी होगी दोस्तों, चार एक्स हो जाएगी, क्योंकि इसने कहा है कि बेटे से चार गुना बड़ा है। अपनी पत्नी से तीन साल बड़ा है, और जो इसकी पत्नी है, इसका मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ से पढ़ने की कोशिश कीजिए, अपनी पत्नी से तीन साल बड़ा है, तो इसका मतलब क्या है, इसकी जो पत्नी है पी से डिनोट करते हैं, वो क्या होगा, चार एक्स माइनस थ्री, यानी कि सीधा सा मतलब है कि इसकी जो पत्नी है वो अपने पति से तीन साल छोटी है। ये हमारी इक्वेशन बन गई। अब आगे देखते हैं, तीन साल के बाद, तीन साल बाद की ये बात कर रहा है, तीन साल के बाद उसके बेटे की आयु पंद्रह साल हो जाएगी। अब तीन साल के बाद, तीन साल के बाद इक्वेशन क्या बनेगी, x प्लस में
थ्री कितनी हो जाएगी उसकी उम्र? पंद्रह साल हो जाएगी। ये देखिए, ये इक्वेशन जो बन रही है ना, उसे समझने की कोशिश करो दोस्तों। तीन साल के बाद उसके बेटे की आयु पंद्रह वर्ष हो जाएगी। बेटे की आयु ये है, इसमें तीन ऐड कर दिए तो टोटल कितनी हो जाएगी? पंद्रह वर्ष हो जाएगी। यहाँ से एक्स हमारा कितना आ रहा है दोस्तों, पंद्रह माइनस में तीन करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास? बारह आ जाएगा। अब देखिए बारह क्या है हमारे पास, बारह है बेटे की आयु, और पत्नी की आयु की इक्वेशन क्या है? चार एक्स माइनस थ्री। अब चार एक्स की जगह जब हम बारह रखेंगे, यहाँ पे हम करके देख लेते हैं, चार इंटू में बारह माइनस में थ्री, तो बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस में से तीन गया क्या आएगा दोस्तों? पैंतालीस हमारे पास आ गया। ये जो पैंतालीस है ना दोस्तों, ये पैंतालीस जो लेडीज़ है उसकी वर्तमान आयु है, ठीक है ना, उसकी प्रेजेंट आयु है। अब देखिए उस व्यक्ति की पत्नी की आयु पाँच साल बाद कितनी होगी, तो पैंतालीस के अंदर जब हम पाँच ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? पचास इसका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन भी निकाल सकते हैं। बस इन क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको सोचने की ज़रूरत होती है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन होते हैं ये।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी टेन यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी टेन यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी टेन यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
nta ugc net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G Net पर। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning में औसत यानी कि एवरेज वाले क्वेश्चन करने वाले हैं। आपने इस तरह के क्वेश्चन देखे हुए होंगे क्वेश्चन पेपर में और इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन करना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है और ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, बस थोड़ा सा हमें इनको समझने की ज़रूरत है। आप बिल्कुल आसानी से इन क्वेश्चन को कर सकते हैं दस सेकंड के अंदर। तो इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल आसानी से बताएंगे कि आप किस तरह से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2012 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि एक ग्रुप में प्रेक्षणों की संख्या 40 है, यानी कि यहाँ पे हम मान लेते हैं कि एक ग्रुप में मेंबर है 40 है, 40 मेंबर दिए हुए हैं, ये यहाँ पे हम लिख लेते हैं टोटल है 40। अब इसमें पहले 10 सदस्यों का औसत कितना दिया हुआ है, 4.5 दिया हुआ है, ये भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। पहले 10 का जो औसत है 4.5 यहाँ पे है।
और फिर शेष 30 सदस्यों का औसत इन्होंने 35 दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक हो गए, 35 नहीं है ये 3.5 है, यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो 30 का जो औसत है वो भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, इक्वल टू 3.5 है। अब देखिए, अब इसने कहा कि पूरे ग्रुप का औसत क्या है, और पूरे ग्रुप का औसत निकालना बिल्कुल आसान है दोस्तों। सबसे पहले टेन, दस को 4.5 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 45 आ जाएगा, और उसके बाद में 30 को जब हम 3.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 105 हमारे पास आ जाएगा। अब इन दोनों को हम ऐड करेंगे, ये देखिए ऐड करेंगे, ये आ जाएगा 0, पाँच और पाँच दस की जीरो हासिल एक, और ये आ जाएगा पाँच, और ये आ जाएगा एक, यानी कि 150 हमारे पास आ गया। और ये देखिए यहाँ पे हमारे पास कितना था, टोटल कितना था, 40 लोग थे। तो इसका औसत क्या होगा दोस्तों, औसत के लिए हम टोटल यानी कि जो हमारा ये आया बटे में जो जितने भी सदस्य हैं बटे में चालीस, एक सौ पचास बटे में चालीस, जीरो से जीरो कट गई, पंद्रह बटे चार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और आगे देखना दोस्तों, यूजीसी ऐसे ही आसान आसान क्वेश्चन देता है, हमेशा एवरेज जो है ना, एवरेज क्वेश्चन देता है यूजीसी, ऐसे नहीं है कि बहुत मुश्किल कभी नहीं देता, बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने की ज़रूरत होती है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये हमारा जून 2013 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि ए बी सी डी चार संख्याओं का माध्य 100 है। चार संख्याएं दी है ए बी सी डी, इनका माध्य कितना दिया है, या माध्य मतलब मीन या एवरेज हम कह सकते हैं, वो इन्होंने दिया है 100 दिया है। यदि सी 70 है तो शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, ये हमें बताना है। अब देखिए इसके अंदर क्या है कि इन्होंने एवरेज दी है और इन्होंने ये बताया नहीं है कि ए कितना है, बी कितना है और डी कितना है। अब देखिए चार संख्याओं का माध्य कितना है दोस्तों, 100 यहाँ पे दिया है, तो टोटल कितना हो जाएगा दोस्तों। सबसे पहले हम टोटल निकालते हैं, तो टोटल के लिए क्या करेंगे, चार गुना में 100 करेंगे, कितना आ जाएगा हमारे पास, 400 आ जाएगा। अब देखिए, अब इसने कहा है कि यदि सी 70 है, सी की जो वैल्यू है वो कितनी दी हुई है दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने 70 दी हुई है, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, 400 में से हम 70 माइनस करेंगे, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, 330 हमारे पास आ जाएगा। अब इसने कहा कि शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, जो लास्ट में बच गई, कितनी बच गई हमारे पास,
तीन संख्याएं बच गई, उनका माध्य क्या होगा। अब देखिए 330 बटे में 3 करेंगे हम, ये आएगा 110, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा। और जो 110 है वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने आसान आसान क्वेश्चन यूजीसी दे रहा है। और अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया था। विद्यार्थियों की एक कक्षा के प्राप्त अंकों का माध्य 65 है, यानी कि एक क्लास है उसके अंदर जितने भी विद्यार्थी है उनके जो अंक आए हैं उनका जो एवरेज है दोस्तों वो 65 यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। कक्षा के आधे विद्यार्थियों का प्राप्त अंक 45 है। अब देखिए जो आधे विद्यार्थी हैं उनका जो मध्यांक यानी कि एवरेज है वो कितनी है, 45 है। और सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे जो टोटल विद्यार्थी है वो कितने हैं दोस्तों, 40 है हमारे पास। टोटल कितने हैं, 40, और 40 के सभी के सभी का एवरेज कितना है, 65 है। अब यहाँ पे कक्षा के आधे विद्यार्थियों का माध्य 45 है। आधे का मतलब क्या है दोस्तों, 20 जो विद्यार्थी है उनका जो माध्य है 45 है। अब क्या करना है, बचे हुए विद्यार्थियों के प्राप्त अंक का माध्य क्या है वो हमें निकालना है। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले 65 को हम 40 से गुना करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास छब्बीस सौ, टू सिक्स डबल जीरो आ जाएगा। और आगे इन्होंने कहा है कि आधे विद्यार्थियों का माध्य कितना है, 45 है। जब हम 20 को 45 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 900। अब देखिए अब हमारे पास कितने विद्यार्थी रह गए, 20 हमारे पास विद्यार्थी रह गए। और यहाँ पे जो अंक है वो कितने रह गए, जब 2600 में से हम 900 माइनस करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास 1700 आ जाएगा। अब एवरेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 1700 डिवाइड बाय 20 यहाँ पे कर देंगे तो 0 से 0 कट गया और दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस, यानी कि 85 यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। और जो 85 है वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए ये क्वेश्चन भी बिल्कुल आसान है। इसके अंदर क्या कहा है, 210 छात्रों का एक समूह किसी परीक्षा में शामिल हुआ। ठीक है, 210 छात्र है टोटल, वो किसी एग्जाम के अंदर बैठे। एक बटे तीन में एक, एक तिहाई में छात्रों का माध्य 60 पाया जाता है, शेष छात्रों का माध्य 78 पाया जाता है, तब संपूर्ण समूह का माध्य क्या होगा। अब ये देखिए दोस्तों ये बिल्कुल आसान है, मैं आपको बता देता हूँ कैसे होगा ये। <clears throat> देखिए टोटल हमारे पास कितने हैं, टोटल है हमारे पास 210 है। अब देखिए एक तिहाई छात्रों का माध्य 60 है। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एक तिहाई कितना होता है दस, दो सौ दस का। देखिए 210 का एक तिहाई हम निकालते हैं, 210 बटे में थ्री कर लेते हैं तो ये कितना आएगा दोस्तों हमारे पास सत्तर यहाँ से आ जाएगा। यानी कि सत्तर जो स्टूडेंट है उनका एवरेज कितना है, साठ दिया है, और शेष छात्रों का सेवेंटी एट पाया जाता है। अब शेष छात्र कितने रहेंगे दोस्तों हमारे पास, वो रहेंगे एक सौ चालीस रहेंगे, ठीक है। एक सौ चालीस का जो माध्य है वो कितना है, सेवेंटी एट दिया है। अब देखिए, अब हमें टोटल का वो अब माध्य निकालना है, तो सत्तर को साठ से गुना करेंगे, छः सत्ता बयालीस, यानी कि बयालीस सौ आ जाएगा यहाँ से हमारे पास। और फिर एक सौ चालीस को सेवेंटी एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो मैं अभी करके देख लेता हूँ वो कितना आएगा। एक सौ चालीस मल्टीप्लाई में सेवेंटी एट, ये आ जाएगा दस हज़ार नौ सौ बीस यहाँ से आ जाएगा, यानी कि दस हज़ार नौ सौ बीस यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे, फिर हम, हम जो है पूरा एवरेज निकालेंगे। अब देखिए, इनको जब हम ऐड करेंगे प्लस में बयालीस सौ, ये पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ जाएगा, पंद्रह हज़ार एक सौ बीस यहाँ से आ गया हमारे पास। अब हमें एवरेज निकालना है टोटल का, तो पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को हम डिवाइड किससे करेंगे, दो सौ दस से हम डिवाइड करेंगे। दो सौ दस से हम जब इनको डिवाइड करेंगे, जब हम पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को दो सौ दस से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू आ जाएगा, और सेवेंटी टू हमारा ऑप्शन नंबर फोर दिया हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और एक बार फिर से मैं बता देता हूँ ये आने, ये क्वेश्चन कैसे आएगा। सबसे पहले हमारे पास टोटल जो दो सौ दस दिए हुए हैं, दो सौ दस में एक तिहाई छात्रों का माध्य साठ दिया है। एक तिहाई का मतलब होता है दोस्तों सत्तर जो स्टूडेंट है उनका माध्य साठ दिया है। और फिर एक जो बच गए शेष छात्र, शेष छात्र बचे हमारे पास एक सौ चालीस, एक सौ चालीस का सेवेंटी एट दिया हुआ है इन्होंने। तो अब टोटल का हमें निकालना है। टोटल का निकालने के लिए पहले सत्तर को साठ से मल्टीप्लाई करेंगे, बयालीस सौ आ गया। फिर एक सौ चालीस को सेवेंटी एट से करेंगे तो दस हज़ार नौ सौ बीस आ जाएगा। और फिर इन दोनों को हम ऐड करेंगे, इन दोनों को ऐड करने से पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ गया। अब पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को दो सौ दस से हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन अब की बार भी आने की संभावना है, क्यों, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी सालों से आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अगस्त दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन पेपर है। और ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी को करना है, अपने हिसाब से करना बिल्कुल आसान है दोस्तों, कोई इसमें घबराने वाली बात नहीं है। जैसे जैसे हमने पीछे के क्वेश्चन किए वैसे ही ये क्वेश्चन है। आप थोड़ा सा दिमाग लगाना और देखना इसका आंसर क्या आएगा। प्रैक्टिस करना ज़रूरी है दोस्तों। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है इस क्वेश्चन के अंदर, आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, ये नंबर हमने दिया हुआ है और इस नंबर से आप हमारा पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप हमें इस नंबर पे मैसेज कीजिए, हम आपको पूरी की पूरी जानकारी दे देंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning में तीन से चार तरह के क्वेश्चन करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, वैसे तो Mathematical Reasoning बहुत ज़्यादा बड़ी है, उसके अंदर काफ़ी तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन हम उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो ugc net के अंदर बार-बार पूछी जाती है, जो कॉन्सेप्ट बार-बार आता है ugc net के अंदर। तो आज हम आपके सामने तीन से चार तरह के क्वेश्चन लेके आए हैं। इनमें से करीब 10 से 15 बार क्वेश्चन आए हैं दोस्तों। तो ये जो टॉपिक है हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये होती है दोस्तों कि हमें ये पता होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना और क्या नहीं पढ़ना, तभी हमारा एग्ज़ाम क्लियर हो सकता है। तो हम यहाँ पे आपके लिए चुनिंदा ऐसे क्वेश्चन लेके आए हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं क्वेश्चन पेपर में। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से। अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2014 के अंदर क्वेश्चन आया था अनुपात का, यानी कि रेशो का, और ये क्वेश्चन हमारा तीन से चार बार आ चुका है। और अभी जो हमारा रिसेंटली पेपर हुआ था, जून 2019 का क्वेश्चन पेपर हुआ था, उसमें भी ये क्वेश्चन आया था। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे वो हम बिल्कुल आसानी से देखेंगे। देखिए सबसे पहले इसने दिया है कि दो संख्याएँ जिनका अनुपात कितना है, थ्री अनुपात फाइव, यानी कि रेशो कितना दिया है, थ्री रेशो फाइव दिया है। अगर उन, अगर इसमें से 9 को उन संख्या में से घटा दिया जाए, यानी कि ये जो ऊपर रेशो दिया है इसमें से 9 माइनस कर दिया जाए, तो हमारा जो रेशो है वो कितना हो जाएगा, बारह रेशो तेईस हो जाएगा। हमें यहाँ पे क्या है कि संख्याएँ निकालनी है, दी हुई नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए हम x मान लेते हैं।
तो यहाँ पे मान लिया थ्री एक्स जो संख्या है और दूसरी हमने मान ली फाइव एक्स। अब इसमें क्या करेंगे, अगर उनमें से नौ को घटा दिया जाए तो इनमें हम माइनस नाइन कर लेते हैं और यहाँ भी हमने माइनस नाइन कर लिया। अब देखिए अब जो रेशो है वो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, इक्वल टू बारह बटे तेईस इसका रेशो हो जाएगा। अब देखिए इसको कैसे सोल्व करेंगे। अब इनमें हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यानी कि एक दूसरे के साथ गुना करेंगे। तेईस है, तेईस की इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और बारह है, बारह की इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे। अब देखिए यहाँ पे मैं इक्वेशन लिख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तेईस इंटू में थ्री एक्स माइनस में नाइन लिख लिया, इक्वल टू में क्या होगा, बारह इंटू में फाइव एक्स माइनस में नाइन, ये मैंने लिख लिया। अब देखिए अब दोनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं, तेईस को जब हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी नाइन, ये आ जाएगा सिक्सटी नाइन एक्स आ जाएगा। माइनस में जब हम तेईस को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास दो सौ सात आ जाएगा इक्वल टू में। अब ये देखिए बारह पंजे साठ, ये ये हो जाएगा साठ एक्स और बारह निमे एक सौ आठ, यानी कि ये आ जाएगा हमारे पास एक सौ आठ आ जाएगा। अब देखिए अब इसे हम कैसे करेंगे, ये जो साठ एक्स है दोस्तों ये यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ये प्लस है, यहाँ के क्या आ जाएगा माइनस हो जाएगा। सिक्सटी नाइन में से जब साठ एक्स माइनस होंगे तो क्या रह जाएगा हमारे पास, नाइन एक्स यहाँ पे रह जाएगा। और इक्वल टू में ये देखिए यहाँ पे दो सौ सात जो ये है, यहाँ पे ये माइनस का है और यहाँ आके क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास प्लस का हो जाएगा। अब देखिए प्लस के दो सौ सात है हमारे पास और माइनस के एक सौ आठ, तो यानी कि दो सौ सात में से एक सौ आठ जब हम माइनस करेंगे तो कितना रह जाएगा हमारे पास, नाइन्टी नाइन यहाँ पे इस साइड में रह जाएगा। अब देखिए यहाँ पे नाइन एक्स है और यहाँ पे नाइन्टी नाइन है, तो यहाँ से x की जो वैल्यू है दोस्तों वो, वो क्या आ जाएगी हमारे पास, ग्यारह वैल्यू आ जाएगी। यानी कि नाइन्टी नाइन बटे में नाइन करेंगे, यहाँ पे मैं करके दिखा देता हूँ, नाइन्टी नाइन बटे में नाइन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। अब देखिए अब ग्यारह ग्यारह क्या है हमारी इलेवन एक्स की वैल्यू आई है, और जब ये x की वैल्यू थ्री एक्स और फाइव एक्स के अंदर रखेंगे तो क्या होगा, थ्री एक्स के अंदर x की वैल्यू रखेंगे तो ग्यारह तीन तैंतीस हो जाएगा, एक जो हमारी जो रकम है वो हो जाएगी तैंतीस, और दूसरी क्या होगी फाइव एक्स की जगह वो इलेवन रखेंगे तो ग्यारह पंजे पचपन, यानी कि दूसरी क्या हो जाएगी फिफ्टी फाइव। तो हमारी दोनों की दोनों संख्या क्या होगी, एक होगी थर्टी थ्री और दूसरी होगी फिफ्टी फाइव। तो हमारा जो आंसर होगा वो सी आंसर यहाँ से आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये समझ में ना आए तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, हम आपको सॉल्यूशन दे देंगे, अच्छे से समझा देंगे। और चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं दोस्तों, उसमें आपको बिल्कुल आसानी से और भी समझ में आ जाएगा अगर कोई कन्फ्यूज़न रहा हुआ है तो।
अब देखिए दोस्तों, ये हमारा जुलाई 2018 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर कहा है कि दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात पाँच है, यदि दोनों संख्याओं में सोलह जोड़ दिया जाए तो उनका अनुपात क्या हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। सेम टू सेम ये वही क्वेश्चन है दोस्तों, उसी तरीके से हमें करना है। अब देखिए जो संख्या है वो हम x लेके चलते हैं, तो अब देखिए इसमें टू एक्स मान लिया और दूसरी हमने मान ली फाइव एक्स मान ली। अब देखिए यदि दोनों संख्याओं में सोलह जोड़ दिया जाए, अब देखिए इनमें हम सोलह सोलह ऐड कर लेते हैं, इसमें सोलह ऐड कर लिया और इसमें सोलह ऐड कर लिया प्लस में यहाँ पे। अब देखिए तो उनका अनुपात कितना हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये डिवाइड कर दिए तो इक्वल टू में किसके हो जाएंगे, एक बटे दो हो जाएगा। अब दोबारा इसमें वही करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई किया और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, जब दो को यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, दो को हम जब दो एक्स प्लस में सोलह यहाँ पे ये आ गया हमारे पास, और इक्वल टू में ये एक है, ये आ गया फाइव एक्स प्लस में सोलह यहाँ पे। अब देखिए दो दूनी चार एक्स, सोलह दूनी बत्तीस बराबर में ये तो एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही रहेगा फाइव एक्स प्लस में सोलह। अब देखिए अब इसमें क्या करेंगे, ये जो फोर एक्स है इसको यहाँ पे लेके आएंगे तो यहाँ क्या रह जाएगा दोस्तों, यहाँ हमारे पास केवल x रह जाएगा, यानी कि पाँच एक्स में से जब चार एक्स जाएगा तो एक एक्स रह जाएगा। और ये जो सोलह है दोस्तों, सोलह को इस साइड में लेके आएंगे तो ये यहाँ पे क्या रह जाएगा हमारे पास, सोलह रह जाएगा, यानी कि x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास यहाँ पे सोलह वैल्यू आ जाएगी। अब देखिए x यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, सोलह आ गया। और अब देखिए अब जो रियल जो हमारी संख्या है वो निकालते हैं, सोलह को जब हम टू एक्स और फाइव एक्स के अंदर रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे रखेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, एक जो संख्या वो हमारी बत्तीस आ जाएगी और दूसरी क्या होगी, सोलह गुना में पाँच करेंगे तो सोलह पंजे अस्सी, दूसरी क्या आ जाएगी हमारे पास अस्सी। तो दोनों की दोनों जो संख्या वो क्या हो जाएगी, एक तो बत्तीस हो जाएगी और दूसरी हो जाएगी अस्सी। ये हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से भी मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये हमारा जून 2019 के अंदर आया था। अब ये देखिए ये थोड़ा सा उनसे अलग है लेकिन बिल्कुल आसान है। इसमें कहा है कि यदि एक सौ बावन को तीन, चार, पाँच और सात के अनुपात में चार भागों में विभाजित किया जाता है तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी, सबसे छोटा भाग क्या होगा। यहाँ पे आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। यानी कि एक संख्या है हमारे पास एक सौ बावन टोटल, और जो अदर जो संख्या है जो चार संख्या से मिलके ये एक सौ बावन बना है तो उनका जो अनुपात है तीन, चार, पाँच, सात इन्होंने अनुपात दिया हुआ है। तो ये कह रहा है कि सबसे छोटा जो पार्ट है यानी कि सबसे छोटा थ्री है यहाँ पे,
थ्री की रियल वैल्यू क्या होगी वो हमें पता करना है। तो इसके लिए बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, तीन, चार, पाँच और सात, इन इन सभी को आप काउंट कर लीजिए। ये कितना होगा, ये हमारा होगा दोस्तों उन्नीस हो जाएगा। तीन, चार, पाँच और सात, ये होता है उन्नीस होता है। ये मान लिया हमने उन्नीस एक्स हमने मान लिया। अब देखिए x की वैल्यू क्या आएगी, x इक्वल टू एक सौ बावन बटे में उन्नीस। अब देखिए अब देखिए दोस्तों एक सौ बावन को जब हम उन्नीस से कट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, अभी देख लेते हैं, मैं डिवाइड कर लेता हूँ। यहाँ पे आएगा आठ आएगा दोस्तों। x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, आठ आ जाएगी। और जब हम आठ को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, आठ तिया चौबीस, यानी कि चौबीस इसका आंसर बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं और फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है इसके अंदर तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो अब हम अगले तरह का क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये थोड़ा अलग टाइप है, ये अनुपात का टाइप नहीं है, ये अलग टाइप आ गया इसके अंदर। इसके अंदर क्या है कि ये थोड़ा बेसिक क्वेश्चन है दोस्तों। इस तरह इस तरह के क्वेश्चन में कोई ज़्यादा हमें फॉर्मूले वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें हम ये क्वेश्चन पढ़ के देखते हैं। एक से पैंतालीस तक की उन विषम संख्याओं को जो तीन से विभाजित हो एक आरोही क्रम में रखा गया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करते हैं। इसने कहा है कि the odd number from one to forty five. Odd number कौन से होते हैं दोस्तों, जो थ्री से डिवाइड होते हैं। और इसमें कहा है कि which are exactly divide by three, यानी कि जो नंबर तीन से डिवाइड होते हैं उनको हमें काउंट करना है और एक से लेके पैंतालीस तक हमें काउंट करना है। और आ, आगे देखिए इसने क्या कहा है, the number at sixth position, जो छठे नंबर पोजीशन पे जो आए वो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा आएगा। अब देखिए इसके अंदर ओड नंबर कौन से होते हैं, यानी कि तीन की काउंटिंग हम कह सकते हैं तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह और अट्ठारह। अब देखिए ये सभी के सभी तीन से डिवाइड हो रहे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए ये कह रहा है कि छठे नंबर पे कौन सी संख्या आएगी, छठे नंबर पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छठे पे क्या आ रहा है, अठारह आ रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। ये बेसिक क्वेश्चन होते हैं, बस थोड़ा सा ध्यान लगाने की ज़रूरत होती है। इनमें कोई फॉर्मूला यूज़ नहीं करना और ना ही कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया है। ये भी देखिए, ये भी बिल्कुल आसान है। इसने कहा है कि निम्नलिखित सीरीज़, ये इन्होंने एक सीरीज़ दी है इतनी बड़ी, इसमें क्या करना है कि कितने युग्मों के बीच में दो का अंतर है। अब हमें ये ऐसी डिजिट देखनी इनके बीच में कि जिनके अंदर डिफरेंस दो दो का हो। अब देखिए, ये देखिए छः और चार, इन दोनों के बीच में दो का अंतर है। फिर आगे हम देखते हैं कि पाँच और तीन के बीच में अंतर है। अब देखिए आठ और छः, इन दोनों के बीच में भी दो का अंतर है। तो इस तरह से हमें डिजिट देखने की ऐसे कितने डिजिट बनती है, हमारे कितने युग्म बनते हैं जिनके अंदर दो दो का अंतर है। तो दोस्तों आप ये बिल्कुल आसानी से देखना, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, करके देखना, आपको आसानी से ये आंसर आ जाएगा। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला है हमारा दोबारा फिर दिसंबर 2013 के अंदर ही आया था। जीरो से लेकर 99 तक की सभी संख्याएं लिखता है। कोई व्यक्ति है जो जीरो से लेकर निन्यानवे तक संख्याएं लिखता है। उसके बाद क्या करता है, इसमें अंक तीन कितनी बार आया। अब ये कह रहा है कि तीन जो है वो कितनी बार आता है वो हमें पता करना है। अब देखिए तीन कैसे कैसे आ सकता है, जैसे तीन आ गया, तेरह आ गया, तेईस आ गया, और फिर क्या आएगा, जैसे तीस आ गया, इकतीस आ गया, बत्तीस आ गया। इस तरीके से ये कह रहा है कि तीन जो है वो कितनी बार काउंट हुआ है ये हमें बताना है। तो दोस्तों ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ये आप करके देखना, सोच के देखना, आ जाएगा। इसके अंदर ऐसा कोई नहीं है कि हम इसमें कोई फॉर्मूला लगाए या इसकी कोई ट्रिक है। तो ये बिल्कुल आसान है, आप थोड़ा समझने की कोशिश करना। और अगर फिर भी आपको नहीं आए तो मैं कह रहा हूँ कि आप हमें व्हाट्सअप कीजिए इस नंबर पर, हम आपको इसका पूरा सोल्यूशन दे देंगे। अब ये देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा पहले वाले क्वेश्चन से बिल्कुल डिफरेंट है। पहले वाले क्या थे, हमारे रेशो के क्वेश्चन थे और सिंपल क्वेश्चन थे, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन क्या है कि ये थोड़े हमें पजल कर देते हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखते हैं हम, इसमें क्या कहा गया है। यादव, अर्जुन, राजेश तथा कमल क्रिकेट खेलते हैं। राजेश तथा कमल टेनिस खेलते लेकिन फुटबॉल नहीं खेलते। यादव बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता। अब देखिए कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसमें काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं हम और हमें पता नहीं चलता कि इसका सही से आंसर क्या है। लेकिन अगर हम इसे सही सिस्टमेटिक ढंग से करें तो ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे होगा, इसके लिए हम शुरू से ही एक टेबल बना के चलते हैं ताकि हमें आसानी से सब कुछ समझ में आ जाए। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले यहाँ से पढ़ते हैं, यादव, अर्जुन, राजेश तथा कमल क्रिकेट खेलते हैं, तो इनकी हम टेबल बना लेते हैं। यादव को हम लिख लेते हैं वाई लिख लिया हमने, उसके बाद में अर्जुन, ये हमने लाइन लगा ली, फिर लिख लिया हमने ए, ए की फिर ये लाइन लगा ली हमने। उसके बाद में राजेश, राजेश का आर लिख लिया, फिर ये लगा ली हमने लाइन। उसके बाद में कमल, कमल का हमने लिख लिया के, फिर हमने ये लाइन लगा ली। ये क्या है कि चारों के चारों क्या है, क्रिकेट खेलते हैं, तो क्रिकेट के लिए ऊपर से हम इस तरीके से टेबल बना लेंगे। ये, ये हमने बना ली और यहाँ पे ऊपर हमने, हम लिख लेंगे यहाँ पे क्रिकेट यानी कि सी हम यहाँ पे लिख लेंगे। ये चारों के चारों क्रिकेट खेलते हैं तो यहाँ पे टिक मार्क कर देते हैं कि ये सभी के सभी खेलते हैं क्रिकेट। उसके बाद में देखिए राजेश तथा कमल टेनिस खेलते हैं। अब देखिए राजेश और कमल क्या है, वो टेनिस खेलते हैं, तो टेनिस का हम यहाँ पे कॉलम बना लेते हैं। ये बना लिया, राजेश और कमल टेनिस खेलते तो इनके आगे टिक कर देते हैं। उसके बाद क्या है, लेकिन फुटबॉल नहीं खेलते। अब फुटबॉल का यहाँ पे ये बना लेते हैं, फुटबॉल का हम लिख लेते हैं एफ, फुटबॉल ये दोनों के दोनों नहीं खेलते। उसके बाद क्या है, यादव बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता है। अब देखिए दो चीज़ और रही आ गई यहाँ पे, एक बैडमिंटन आ गया एक गोल्फ आ गया, तो इनका भी हम यहाँ पे बना लेते हैं। यहाँ पे हमने बी बना लिया बैडमिंटन का और जी बना लिया हमने गोल्फ का। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है कि यादव जो है बैडमिंटन नहीं खेलता। यादव ये रहा हमारा बैडमिंटन, ये रहा, इस पे हम कट कर देते हैं। बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता है, गोल्फ के आगे हम टिक कर देते हैं। अब देखिए आगे क्या है, अर्जुन टेनिस नहीं खेलता। अब देखिए अर्जुन कहाँ है, अर्जुन हमारा ये, अर्जुन जो है टेनिस नहीं खेलता, तो यहाँ पे हमने जो क्रॉस कर दिया। उसके बाद में कि ये फुल स्टॉप है दोस्तों, गलती से हो गया। कमल कभी कभी बैडमिंटन खेलता है। कमल क्या है, वो बैडमिंटन खेलता है। कमल कहाँ पे हमारा, ये रहा कमल। कमल क्या है, बैडमिंटन खेलता है। ये यहाँ में, यहाँ पे हमने इस पे राइट क्लिक कर दिया। अब देखिए कौन केवल क्रिकेट खेलता। अब हमें बताना कि ऐसा कौन सा बंदा है जो केवल और केवल क्रिकेट खेलता और कुछ नहीं खेलता, वो हमें बताना है। अब देखिए यहाँ पे इस पूरे ग्राफ में देखिए जो केवल क्रिकेट खेलता है, क्रिकेट का हमारा ये कॉलम है, इसके अंदर केवल क्रिकेट खेलने वाला कौन है, ये देखिए ये हमारा अर्जुन है। ठीक है, अर्जुन केवल और केवल क्रिकेट खेलता और कुछ भी नहीं खेलता, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पे ये रहा अर्जुन। कुल अस अब ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने एक टेबल बनाई, ये पूरी की पूरी टेबल से हमारा जो आंसर है बिल्कुल आसानी से आ गया, कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ। तो इसी तरीके से दोस्तों आपको क्वेश्चन करना है एग्जाम के अंदर, बिल्कुल आसानी से आपका आंसर आ जाएगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, आगे हमारा कौन सा क्वेश्चन है। अब ये देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन हमारा अभी तक दो बार आया है और अब की बार भी मेरे को शक है कहीं ऐसा क्वेश्चन ना आ जाए तो मैं करवा देता हूँ। ये देखिए जनवरी 2017 के अंदर क्वेश्चन आया था, इसमें कहा है कि निम्नलिखित में से सतत प्रकार के डेटा की पहचान कीजिए। सतत प्रकार का डेटा वो होता है जो कंटिन्यूस जो कंटिन्यूस चलता रहे उसे हम कहते हैं। अब देखिए कंटिन्यूस का मतलब ये है कि जो चलता रहे चलता रहे, जिसका कोई पैटर्न ना हो उसे हम कहेंगे। अब देखिए इसमें किस तरह से इसे हम आइडेंटिफाई करेंगे।
देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए, एक व्यक्ति द्वारा बोले जा सकने वाली भाषाओं की संख्या। अब देखिए एक व्यक्ति है उसकी संख्या को हम काउंट कर सकते हैं अच्छे से, हमें पता है कि कोई व्यक्ति दो बोलता है, चार बोलता है, कितनी बोलता है, ये हमें पता है, ठीक है। तो ये कंटिन्यूस नहीं होगा। उसके बाद में घर में बच्चों की संख्या, ये भी हम अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि एक घर में चार बच्चे, दस बच्चे, कितने बच्चे, वो हमें सभी का पता होता है। अब आगे कि शहर की जनसंख्या, ये भी हम अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि एक शहर की संख्या कितनी है, इतने लाख जनसंख्या है। अगला है हमारा एक कक्षा में छात्रों का वज़न। अब देखिए ये हमारा ऊपर नीचे हो सकता है, ये बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, कंटिन्यूस तरीके से बढ़ सकता है और घट भी सकता है। तो ये देखिए जो वज़न है वो हो सकता है किसी का मान के चलते कि 40 किलो हो, दूसरे बच्चे का साढ़े चालीस किलो हो, तीसरे बच्चे का 35 किलो हो, तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये इस तरीके से हो सकता है, इस तरीके से कंटिन्यू हो सकता है। ये हम ये नहीं कह सकते कि एक क्लास है उसके अंदर सभी बच्चों का वज़न है वो 45 किलो है, ये ऐसे हम नहीं कह सकते, बिल्कुल सही रूप से इसको नहीं कह सकते। तो इसका जो आंसर होगा ये कक्षा में छात्रों का वज़न, इस तरीके से इसको आइडेंटिफाई करें। दोस्तों हमारी तरह से इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। अगर किसी दोस्त को इस क्वेश्चन का आंसर देने का और भी कोई तरीका पता है तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए बता सकते हैं, लेकिन हमारी तरफ से यही एक तरीका, इस तरीके से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम आपको ऐसे क्वेश्चन दिखाने वाले हैं जो सन 2008 से लेकर जून 2019 तक आए हैं। और काफ़ी बार तो ऐसा होता है दोस्तों इन क्वेश्चन में बिल्कुल डिट्टो कॉपी स्टेटमेंट होते हैं और उनके जो ऑप्शन होते हैं वो भी बिल्कुल सेम होते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों। और मैं बार बार आपको कहता हूँ कि ugc net के अंदर हमेशा क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अगर उन क्वेश्चन को हम अच्छे से देख लेते हैं तो बिल्कुल आसानी से हम एग्ज़ाम कर सकते हैं और अपना नेट प्लस में जेआरएफ बिल्कुल आसानी से हो सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आप पूरा, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो बार बार रिपीट हुए। ये देखिए ये जून 2008 का क्वेश्चन पेपर है, इसके अंदर ये क्वेश्चन देखिए, अगर एक वस्तु को 11% की हानि से एक रुपए में बेचा गया है तो उसे 11% लाभ पाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा। यहाँ से देखिए ये क्या कह रहा है, इसे समझने की कोशिश कीजिए। कोई वस्तु है उसे हम 11% हानि पे एक सौ अठहत्तर रुपये में बेचते हैं, उसी वस्तु पर अगर हमें 11% का लाभ चाहिए तो उसे कितने रुपए में बेचना होगा, ये यहाँ पे बात कह रहा है। अब यही क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों दोबारा कब आया है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा 26 जून 2019 मॉर्निंग का पेपर है। इसके अंदर ये क्वेश्चन देख सकते हैं 25। इसमें कहा है a person insure 10% loss by selling a watch for rate अठारह सौ रुपये, यानी कि एक व्यक्ति है जो 10% हानि पर किसी वस्तु को यानी कि वॉच को अठारह सौ रुपये में बेचता है। At what price should the watch we should to earn ten percent profit, यानी कि उसी वॉच को 10% लाभ कमाने के लिए कितने रुपए में बेचना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों के दोनों जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन सेम है। और इसी तरह का क्वेश्चन दोबारा फिर आया था जो 26 जून 2019 इवनिंग की जो शिफ्ट थी उसमें दोबारा फिर ये क्वेश्चन आया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते कि ये तीनों के तीनों क्वेश्चन किस तरह से हम करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन करने से पहले सबसे पहले हमें इनका फॉर्मूला पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन दो फॉर्मूले से हमारा ये क्वेश्चन निकलेगा। अब देखिए हानि होने पर क्रय मूल्य, अब देखिए यहाँ पे ये क्या कह रहा है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये बेचने की बात कर रहा है, ये इसने चीज़ बेची है तो अब लाभ कमाने के ये, अब देखिए 11% लाभ कमाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा, यानी कि यहाँ पे हमें विक्रय मूल्य पता करना, तो इससे पहले हमें क्रय मूल्य पता होना चाहिए कि वो वस्तु कितने रुपए में उसने खरीदी है, वो हमें पता होना चाहिए। ठीक है, तो इसका जो फॉर्मूला है वो यहाँ पे ये दिया हुआ है दोस्तों, हानि होने पर क्रय मूल्य। क्रय मूल्य वो होता है दोस्तों जिस कीमत पर हम कोई वस्तु खरीदते हैं, और विक्रय मूल्य वो होता है जिस कीमत पर हम कोई वस्तु बेचते हैं। अब देखिए हानि होने पर क्रय मूल्य क्या होगा, विक्रय मूल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में हानि प्रतिशत। अब इसके अंदर ये देखते कि ये जो पूरा का पूरा फॉर्मूला है इसके अंदर कहाँ पे किस तरीके से बैठता है। अब देखिए इसके अंदर विक्रय मूल्य क्या होगा, एक सौ अठहत्तर रुपये होगा, और हानि प्रतिशत क्या होगी हमारी, 11% होगी। तो अब इसका हम क्रय मूल्य निकालते हैं, हानि होने पर क्रय मूल्य। अब क्रय मूल्य को हम यहाँ पे के लिख देते हैं, यहाँ पे क्रय मूल्य हमने के लिख दिया। ये क्या होगा दोस्तों, ये होगा हमारा विक्रय मूल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में जो हानि प्रतिशत है वो लिख देते हैं। हानि प्रतिशत कितना अपना यहाँ पे 11% है। तो अब इसमें पूरा का पूरा लिखते हैं, इसमें विक्रय मूल्य कितना है 178 गुना में 100 बटे में 100 माइनस में ग्यारह। अब ये देखिए एक सौ अठहत्तर को जब सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, हमारे पास ये आ जाएगा एक सौ अठहत्तर और लास्ट में दो ज़ीरो लग जाएगी। और फिर नीचे क्या होगा, सौ में से जब हम ग्यारह माइनस करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, हमारे पास एटी नाइन यहाँ पे आ जाएगा। जब हम सत्रह हज़ार आठ सौ को इसको एटी नाइन से कट करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा टू हंड्रेड यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए टू हंड्रेड हमारे पास क्या है, ये है हमारा क्रय मूल्य है दोस्तों, जिस कीमत पे हमने चीज़ खरीदी है वो है। अब आगे हमें क्या निकालना है, अब ग्यारह प्रतिशत लाभ कमाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा। अब हमें इसका विक्रय मूल्य निकालना है, यानी कि सेलिंग प्राइस हमें निकालना है। और ये जो अभी हमने दो सौ निकाला ये है कॉस्ट प्राइस है हमारी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप ध्यान में रख लेना, हमने जो कॉस्ट प्राइस है वो कितनी निकालनी है, निकाली है दो सौ रुपये निकाली है। और दो सौ रुपये निकालने का जो फॉर्मूला ये है, और ये फॉर्मूला मैंने आपको पीछे भी दिखाया था, वहाँ से आप नोट कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे कॉस्ट प्राइस निकाल ली, यानी कि सीपी निकालनी। अब हम सेलिंग प्राइस निकालेंगे, एसपी निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, अब देखिए इसका जो फॉर्मूला है दोस्तों, इसका फॉर्मूला ये है, लाभ होने पर विक्रय मूल्य क्या होगा। इसका जो फॉर्मूला है क्रय मूल्य इंटू में वन प्लस में लाभ प्रतिशत बटे में सौ। अब देखिए ये इसके अंदर हम रख के देखते हैं। अब देखिए जो एसपी है हमारा सेलिंग प्राइस हमें निकालना है। सेलिंग प्राइस क्या होगा दोस्तों, ये था हमारा कॉस्ट प्राइस सीपी। अब देखिए सेलिंग यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये हो गया विक्रय मूल्य और ये हो गया हमारा क्रय मूल्य। अब देखिए अब इनटू में वन परसेंट में जो लाभ है हमारा प्रॉफिट है, प्रॉफिट प्रतिशत बटे में सौ, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला है। अब देखिए इसको हम किस तरह से करेंगे, एक मिनट ये थोड़ा छोटा लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे। अब देखिए इसके अंदर हम पूरा का पूरा फॉर्मूले के अंदर पुट करते हैं। अब देखिए जो विक्रय मूल्य वो निकालेंगे तो यहाँ पे क्रय मूल्य लिखेंगे। क्रय मूल्य कितना निकाला था दोस्तों, हमने दो सौ रुपये निकाला था। इंटू में एक जमा में जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट कितना है ग्यारह प्रतिशत है, ग्यारह बटे में यहाँ पे हमने लिख दिया सौ। अब देखिए अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे मैं थोड़ा इरेज कर देता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। अब देखिए यहाँ पे हम लिख लेते हैं, थोड़ी जगह कम है इसमें। यहाँ पे ये आ गया हमारा दो सौ इंटू में, अब सौ को इससे मल्टीप्लाई करेंगे एक, एक के साथ तो सौ रहेगा, सौ जमा में ग्यारह, यानी कि ये हो जाएगा दोस्तों हमारे पास एक सौ ग्यारह बटे में सौ। ये दोस्तों इस तरीके से जो जमा करते हैं ये हम सभी को आता है, नॉर्मल चीज़ है, शायद ये मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल बेसिक चीज़ है। अब देखिए अब आगे क्या होगा दोस्तों, अब ये होगा जैसे कि दो जीरो से दो जीरो हमारी ये कट गई, और जब एक सौ ग्यारह को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास दो सौ बाईस हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। और दो सौ बाईस जो है दोस्तों हमारे ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है इसका आंसर। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन निकाल सकते हैं दोस्तों।
और मेरे को लग रहा है कि शायद आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं इसके अंदर, भाई पता नहीं कैसे करके क्या निकाल दिया। आप, आप सभी केवल और केवल एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे ये जो दो फॉर्मूले हैं आप इनको रट लेना, याद कर, आप इन दोनों को ज़रूर याद रखना क्योंकि इसी के बेस पे हमारा क्वेश्चन निकलेगा। अब देखिए, अब हम अगला क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। ये जो क्वेश्चन आया हमारा 26 जून 2019 को आया था, ये क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या कहा है कि एक जो है वॉच है वो 10% हानि पे अठारह सौ रुपये में बेची जाती है, तो 10% लाभ कमाने के लिए उसे कितने रुपए में बेचा जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या है दोस्तों, इसका क्रय मूल्य पता करना है, यानी कि सीपी हमें पता करना है। अब देखिए इसका वही फॉर्मूला जो मैंने अभी आपको बताया था, यानी कि क्रय मूल्य, क्रय मूल्य किसके इक्वल होगा दोस्तों, इंग्लिश में इसे हम सीपी कहेंगे। ये क्या होगा, हमारा जो विक्रय मूल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में जो हमारा लॉस हुआ है वो, ठीक है। अब विक्रय मूल्य हमारे पास यहाँ पे कितना है, यहाँ पे अठारह सौ रुपये गुना में 100 हमने कर दिया, बटे में क्या होगा, 100 माइनस में लॉस, लॉस कितना था हमारा 10, यानी कि 10 जब 100 में से माइनस करेंगे तो ये क्या आ जाएगा अपने पास, 90 हो जाएगा। और जब हम नब, अब देखिए 0 से 0 ही कट गया, नौ दूनी अट्ठारह, टू डबल जीरो दो सौ ये आ गया, और एक जीरो ये टोटल यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास दो हज़ार रुपये आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे दो हज़ार रुपये हमारा क्या है, सेलिंग प्राइस है, एस पी है, ठीक है। अब थोड़ा सा एक बार फिर से मैं आपको समझा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ये देखिए क्रय मूल्य हमें निकालना है, ये देखिए ये हमारा विक्रय मूल्य है, दस प्रतिशत लाभ पर, सॉरी दस प्रतिशत हानि पर किसी वस्तु को अठारह सौ रुपये में बेचा जाता है, और जो चीज़ बेची जाती है वो क्या होता है, विक्रय मूल्य होता है। अब आगे देखिए इसमें क्या कहा है, at which price should the watch be sold to earn ten percent profit. अब दस प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे किस कीमत पर बेचा जाएगा। अब बेचने से पहले हमारे पास क्रय मूल्य होना चाहिए, और सीपी जो है इसका जो फॉर्मूला था वो मैंने पीछे भी बताया है, यानी कि विक्रय मूल्य गुना में सौ बटे में सौ माइनस में जो हमारी हानि हुई है वो। तो ये सारे के सारे फॉर्मूले में जब हम इस क्वेश्चन को रखेंगे तो हमारे पास दो हज़ार आ जाएगा। अब देखिए दो हज़ार हमारा क्या आया है, ये हमारा विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस आया है। अब हम आगे इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए अब हमें विक्रय मूल्य निकालना है। विक्रय यानी कि विक्रय को वी से डिनोट कर देते हैं, इसको इंग्लिश में एस पी, ठीक है। अब देखिए अब जो फॉर्मूला था हमारा वो था क्या था, क्रय मूल्य यानी कि सी पी इंटू में वन परसेंट जमा में जो हमारा प्रॉफिट है वो पी बटे में हंड्रेड, ये हमने कर दिया, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर हम पूरा का पूरा रखने की कोशिश करते हैं। क्रय मूल्य कितना था दोस्तों हमारे पास, दो हज़ार रुपये इंटू में वन जमा में प्रॉफिट कितना है, टेन परसेंट है, बटे में हंड्रेड। अब देखिए अब वही वही काम करेंगे जो पीछे किया था हमने, ये दो हज़ार का दो हज़ार रखेंगे, सौ को जब एक से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, सौ ही आएगा। सौ में जब दस ऐड करेंगे तो एक सौ दस आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों हमारे पास, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, रुकिए ये एक मिनट, यहाँ पे लिख देते हैं, थोड़ी जगह की प्रॉब्लम है। गुना में यहाँ पे एक सौ दस बटे में यहाँ पे हमारे पास सौ, दो जीरो से हमारी ये दो जीरो कट गई। अब देखिए अब बीस को जब हम एक सौ दस से गुना करेंगे तो ये क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास बाईस सौ रुपये आ जाएगा। और जो बाईस सौ जो आंसर है दोस्तों ये हमारा ऑप्शन नंबर थ्री के अंदर दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से इस तरह से इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। हाँ मैं मानता हूँ थोड़ा सा डिफिकल्ट ज़रूर है ये, लेकिन अगर आप कोशिश करेंगे तो ऐसी बात भी नहीं है कि ये आ नहीं सकता। अगर किसी दोस्त को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो प्लीज़ आप इसको, इस वीडियो को आप दोबारा देखना, और किसी भी तरह की अगर दिक्कत हो तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। और अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों ये भी हमारा इसी तरह का क्वेश्चन है, ये आप करके देखना, अगर कोई प्रॉब्लम आए तो हमें बताना। अब देखिए दोस्तों हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो हमारा लॉस एंड प्रॉफिट से बिल्कुल अलग है। ये है हमारा जो टाइम एंड डिस्टेंस है उससे क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन भी हमारे आए हैं। अब देखिए इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है, Two cyclist start from the same place in opposite direction, यानी कि दो साइकिल वाले हैं वो अपोजिट डायरेक्शन के अंदर जा रहे हैं। One goes toward north at nine kilometre per hour, एक बंदा है वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है नौ किलोमीटर प्रति हावर की स्पीड से, और जो दूसरा जो बंदा है other goes toward south दस किलोमीटर पर हावर की स्पीड से। अब देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ बिल्कुल आसान भाषा में। देखिए ये एक पॉइंट है हमारे पास, यहाँ पे दो साइकिल वाले हैं। अब एक क्या कर रहा है कि वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है और जो दूसरा है वो साउथ की तरफ जा रहा है, दोनों के दोनों अलग अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। अब एक बंदा है जो वो है नाइन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है और जो दूसरा है वो दस किलोमीटर की स्पीड से जा रहा है। अब आगे इसने कहा है कि what time will we take to be forty seven point five kilometre apart, यानी कि दोनों एक दूसरे से साढ़े सैंतालीस किलोमीटर दूर जाने में उनको कितना टाइम लगेगा, ये बात ये यहाँ पे पूछ रहा है। अब देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन अगर ऐसे देखा जाए तो काफ़ी डिफ़िकल्ट है, पता नहीं क्या है, कौन कहाँ पे जा रहा है, समझ में नहीं आ रहा कैसे होगा ये क्वेश्चन, लेकिन अगर इसे ध्यान से देखा जाए तो हम इसे बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों अब थोड़ी सी कॉमन सेंस लगानी है हमें कि ये जब चलेंगे तो दोनों एक साथ चलेंगे और जो टाइम लगेगा दोनों में बराबर बराबर टाइम लगेगा। अब देखिए यहाँ पे ये साढ़े सैंतालीस साढ़े सैंतालीस की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए अगर हम दोनों को दो घंटे लगाते हैं, मान के चलिए नौ इसमें भी दो घंटे लगाते हैं और इसमें भी, तो ये क्या हो गया, नौ, नौ दूनी अठारह घंटे हो गए। ये क्या हो गया, दस दूनी बीस घंटे हो गए। तो ये कितने हो गए दोस्तों, ये अड़तीस घंटे हमारे पास हो गए। तो सबसे पहली बात हमारी क्या आ रही है दोस्तों, वो या तो ए ऑप्शन होगा या फिर हमारा चार ऑप्शन यानी कि फोर्थ ऑप्शन होगा। इन दोनों ऑप्शन में से एक होना चाहिए। अब अब हमें क्या करना है दोस्तों, इसके अंदर हम ये दोनों के दोनों यूज़ करके देखेंगे। एक बार तो ये यूज़ करके देखेंगे, एक बार ये यूज़ करके देखेंगे। अब देखिए इनको हम कैसे लागू करेंगे, ये देखिए अब हम ये ढाई घंटे, ये ढाई घंटे लेके चलते हैं। ढाई घंटे का मतलब कितना होता है दोस्तों, हम यहाँ पे लिख लेते हैं two point five multiply by nine कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा। जब हम ढाई को नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों हमारे पास क्या आ जाएगा, साढ़े बाईस किलोमीटर आ जाएगा। अब दूसरा जो दस है इसको यूज़ करके देखते हैं, दस गुना में अब दोबारा से फिर इसमें ढाई घंटे करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों को जब हम प्लस करते तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास साढ़े सैंतालीस किलोमीटर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप थोड़ा सा लॉजिक लगा के बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। हाँ, मैं थोड़ा सा मानता हूँ कि डिफ़िकल्ट है, लेकिन आप प्रैक्टिस करेंगे तो यही क्वेश्चन हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाएंगे। अब हम दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला, हाँ ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन भी अभी तक बहुत बार आ चुका है और ये क्वेश्चन अब दोबारा आने स्टार्ट हो गए हैं। पहले क्या था, ये सन 2011 से पहले पहले काफ़ी क्वेश्चन आए हैं। ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है दोस्तों। इस तरह के क्वेश्चन कैसे होते हैं, ये जैसे हमने कोडिंग डिकोडिंग करवाई थी उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है और उस टाइम हम करवाना भूल गए थे, तो अब कर लेते हैं। अब देखिए इसने कहा है कि बैट, बैट को कोई आदमी तेईस लिखता है और कैट को चौबीस लिखता है, तो बॉल को किस तरह से लिखा जाएगा। अब देखिए बैट को तेईस किस तरीके से लिखते हैं। अब देखिए मैंने बताया था बी है वो कितने पे दोस्तों, दो पे है, ए है वो कितने पे, एक पे, टी कितने पे, बीस पे। अब इन तीनों को प्लस कीजिए, ये कितना हो गया हमारे पास, तेईस हो गया। इसी तरीके से कैट है, कैट हम यहाँ पे लिख लेते हैं कैट। अब देखिए कैट सी कितने पे, तीन पे, ए कितने पे, एक पे, टी कितने पे, बीस पे, और ये कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया हमारे पास चौबीस, यानी कि चौबीस हो गया। इसी तरीके से बॉल है, बॉल कितने नंबर पे आएगा दोस्तों, तो बॉल के लिए आप यहाँ पे लिख लीजिए बी ए डबल एल। तो बी कितने पे है, दो पे, ए कितने पे, एक पे, एल कितने पे, बारह पे, और एल दोबारा कितने पे, बारह पे। अब इन सभी को प्लस कीजिए, प्लस करने पे क्या होगा दोस्तों, बारह बारह दूनी चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, ये कितना आ गया, ट्वेंटी सेवन यहाँ पे आ गया। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और ऐसे ही ये हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आप करके देखना, बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है, ये करके देखना। और इसके अलावा जैसे हाँ एक ये क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन भी पहले आया है, काफ़ी बार आए हैं इस तरह के क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी हमारे लिए करना ज़रूरी है। अब देखिए इसमें इसने क्या कहा है, इन ए सर्टेन कोड सात सौ को क्या लिखा जाता है? स्टडी वेरी हार्ड। 786 को क्या लिखा जाता है दोस्तों? स्टडी वेरी हार्ड। और 958 को क्या लिखा जाता है? हार्ड वर्क पेज ये लिखा जाता है। और 645 को क्या लिखा जाता है? स्टडी एंड वर्क। इस तरीके से इनको लिखा जाता है। तो आगे ये कह रहा है which of the following is the code very. अब वेरी के लिए क्या शब्द यूज होगा? 8 होगा, 6 होगा, 7 होगा या कैन नॉट बी डिटरमाइन, इनमें से क्या होगा? अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन कैसे करेंगे, बिल्कुल आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। अब देखिए यहाँ पे 786 को स्टडी वेरी हार्ड लिखा जाता है और 958 को हार्ड वर्क पेज लिखा जाता है। अब सबसे पहले इन दोनों के अंदर देखिए 786 और 958 के अंदर क्या चीज़ कॉमन है। यहाँ पे आप 8 देखिए, 8 इसमें भी है और इसमें भी है, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये देखिए कि इनके अंदर स्टडी वेरी हार्ड यहाँ से यहाँ तक और हार्ड वर्क पेज, इन दोनों के अंदर क्या कॉमन चीज़ है, इन दोनों के अंदर आपको क्या लग रहा है। अब देखिए इसके अंदर हार्ड है और इसके अंदर भी हार्ड है। अब इसका मतलब क्या है दोस्तों, जो हार्ड है, हार्ड को हम क्या दे देंगे, मार्क 8 दे देंगे, 8 हम मान लेंगे। अब हम आगे चलते हैं। अब 645 को क्या लिखा जाता है, रुकिए मैं इरेज कर लेता हूँ यहाँ पे, रुकिए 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 रुकिए, हाँ अब देखिए 645 को क्या लिखा जाता है, स्टडी एंड वर्क लिखा जाता है। तो अब देखिए स्टडी एंड वर्क, स्टडी की बात कहाँ पे चल रही है, अब यहाँ यहीं पे चल रही थी। और इसमें देखिए यहाँ पे स्टडी है और इसमें भी स्टडी है, तो इन दोनों में 786 में और 645 में क्या कॉमन है वो चीज़ देखिए। अब देखिए यहाँ पे 6 है और इसमें भी 6 है, तो 6 का मतलब क्या हो गया दोस्तों, स्टडी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिख लेते हैं, ये जो स्टडी है, एक मिनट दोस्तों, ये जो स्टडी है इसको हमने लिख लिया 6, और जो हार्ड है, हार्ड का आया था हमारा यहाँ पे 8, यहाँ पे हमने लिख लिया। अब आगे हम क्या देखते हैं कि ये कह रहा है कि which of the following is the code very, very जो कोड है उसका मतलब क्या होगा। अब देखिए वेरी कहाँ पे है, कौन से सेंटेंस में है, 786 वाले में है, स्टडी वेरी हार्ड। अब देखिए स्टडी का हमने 6 निकाल लिया, हार्ड का हमने 8 निकाल लिया, तो हमारे पास क्या बच गया, वेरी बच गया ओनली। और यहाँ पे कौन सा अक्षर बच गया, यहाँ पे हमारे ब-, पास बच गया ओनली 7 बच गया, क्योंकि 8 और 6 का हमने दोनों का कोड निकाल लिया है। तो वेरी का क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारे पास 7 इसका आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इस तरह के क्वेश्चन कर सकते हैं। और मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ कि अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी है, कोई क्वेश्चन समझ में ना आए तो प्लीज़ आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए। व्हाट्सएप नंबर हमारा ये है, यहाँ पे आप मैसेज कीजिए, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi G Net पर। दोस्तों Mathematical Reasoning में वैसे तो बहुत सारे टाइप्स आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि हम आपको वो क्वेश्चन जरूर करवाएं जो ugc net के अंदर बार बार आते हैं या कभी ना कभी आए हैं और उनमें से कभी संभावना बनती है दोस्तों वही क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए कुछ और ऐसे टाइप्स लेके आए हैं जो ugc net के अंदर आए हैं और जो हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इस वीडियो का
हमारा न्यू सिलेबस आया है दोस्तों ugc net paper 1st के लिए, तो उसके अंदर एक और टॉपिक नया ऐड हुआ है Mathematical Reasoning में, साधारण ब्याज, मूलधन और मिश्र धन वगैरह के बारे में ये टॉपिक ऐड हुआ है। इसमें से 2019 में क्वेश्चन आए हैं एक दो, पहले इसमें से क्वेश्चन नहीं आए, तो संभावना है कि आगे जो एग्ज़ाम हो हमारा दिसंबर का उसमें क्वेश्चन आ सकते हैं। तो देखते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरह से होंगे। इसमें देखिए दोस्तों, वैसे तो हमने जो हमारी पिछली क्लासेस होती थी, 10वीं क्लास में हमने पढ़ा है, 8वीं क्लास में पढ़ा है, साधारण ब्याज क्या होता है, मूलधन क्या होता है, मिश्र धन क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, वही कॉन्सेप्ट है हमारा, लेकिन अब थोड़ा सा हमें इसे रिवाइज करने की ज़रूरत है। अब देखिए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि साधारण ब्याज जो होता है उसका फॉर्मूला क्या है और साधारण ब्याज, मूलधन वगैरह क्या होते हैं, ये देखते हैं। देखिए सबसे पहली बात आती है मूलधन। मूलधन क्या होता है? मूलधन वो होता है दोस्तों जो हमारी शुरू की जो कॉस्ट होती है, जो पैसे हम किसी से लेते हैं, यानी कि जो हमारी ओरिजिनल कॉस्ट होती है उसे हम कहते हैं मूलधन कहते हैं। दर कहते हैं यानी कि जो रेट होता है, यानी कि 2% सैकड़ा ब्याज लिया है, 10% लिया है, या जितने प्रतिशत भी लिया हुआ होता है उसे हम कहते हैं रेट या दर कहते हैं। फिर समय यानी कि कितने टाइम के लिए हमने ब्याज लिया है तो वो होता है। और उसके बाद में जैसे कि हम बात करते हैं कि साधारण ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या है, तो इसका है दोस्तों मूलधन गुना में दर गुना में समय बटे में 100। और ये हमने जो पिछली क्लासेस होती थी 10वीं क्लास में बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है।
तो ये दोस्तों बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है। अब उसके बाद में आता है दोस्तों, अगर हमारे पास दर निकालनी हो, दर नहीं दी हुई, ब्याज मूलधन समय दिया हुआ हो, तो दर कैसे निकालेंगे? तो इसका फॉर्मूला ये है दोस्तों, ब्याज गुना में सौ बटे में मूलधन गुना में समय। तो इस तरह से ये निकाल सकते हैं। उसके बाद है दोस्तों, अगर हमारे पास समय ना दिया हुआ हो और मूलधन दिया हुआ हो, दर ब्याज दी हुई हो, तो इसका फॉर्मूला ये है ब्याज गुना में सौ बटे में मूलधन गुना में दर। और उसके बाद जो एक और इम्पोर्टेंट आता है वो है दोस्तों चक्रवर्ती ब्याज। अब चक्रवर्ती ब्याज का जो फॉर्मूला वो ये है दोस्तों, मूलधन इंटू में वन प्लस में दर बटे में सौ, ये इसका फॉर्मूला है। और इसकी जो पावर है दोस्तों वो होगी समय होगी, और उसमें से फिर जो मूलधन हमारा है वो हम माइनस कर देंगे। और एक और चीज़ इसके अंदर आती है दोस्तों, वो है मिश्र धन। मिश्र धन क्या होता है? ब्याज प्लस में मूलधन का जोड़ होता है। तो दोस्तों ये बेसिक फॉर्मूले हैं, आप एक बार इन सभी को देख लेना, याद कर लेना जैसे तैसे करके, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आने की काफ़ी संभावना है दोस्तों। अब इसमें ये देखते हैं दोस्तों, एक क्वेश्चन है, इसको करके देखते हैं। सालाना 12% की दर से एक निश्चित राशि को दोगुना होने में कितना समय लगेगा? ये कह रहा है कि हमारे पास कोई राशि है और उस पे 12% का ब्याज लगाते हैं तो उसे दोगुना होने में कितना टाइम लगेगा, ये हमें दिया हुआ है। यहाँ पे राशि है वो नहीं दी हुई, वो हमें अज्यूम करनी पड़ेगी। अब हम मान के चलते हैं कि हमने मान लिया कि जो मूलधन है हमारा वो हमने मान लिया दोस्तों 200 हमने मान लिया, और जो दर है दोस्तों, दर कितनी है यहाँ पे 12%। ये दोस्तों माना है दोस्तों, ये एज्यूम किया है हमने। और अब देखिए इसके अंदर क्या पूछा हुआ है, टाइम हमें निकालना है, समय यहाँ पे हमें निकालना है। और जो ब्याज है दोस्तों, ब्याज क्या होगा? अब देखिए इसके अंदर यहाँ पे इसने कहा है कि एक निश्चित राशि को दोगुना होने में, यानी कि वो दोगुना हो जाते है कुछ टाइम बाद में, कितनी हो जाती है? दोगुना हो जाती है। तो यहाँ पे हम 200 का दोगुना कितना होगा दोस्तों? 400 होगा। तो ब्याज कितना होगा दोस्तों? ब्याज जो है को इंटरेस्ट कितना होगा? 400 माइनस में 200 हम कर लेते हैं, तो कितना आ जाएगा हमारे पास? 200 यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, ये क्या आ गया हमारे पास? ये आ गया ब्याज आ गया, 200 रुपये ब्याज लगा है। ठीक है, और अब हम देखते हैं कि ये हमारे पास ब्याज आ गया तो इसका समय कैसे निकालेंगे, ये देखिए। अब देखिए दोस्तों, ब्याज यहाँ पे हमने निकाल लिया, 200 रुपये निकाल लिया। ठीक है, अब यहाँ पे टाइम निकालेंगे, टाइम किस तरीके से निकालेंगे उसका फॉर्मूला देखिए दोस्तों, यहाँ पे है ब्याज गुना में 100 बटे में मूलधन गुना में दर। तो यहाँ पे इसको रखने की कोशिश करते हैं, यहाँ पे पहले लिख लेते हैं ब्याज गुना में 100 ये मूलधन गुना में दर, ठीक है। ब्याज हमने कितना निकाला, 200 गुना में 100, मूलधन कितना था हमारे पास, 200 ही हमारे पास मूलधन था। हमने माना था ना कि माना कि शुरू की जो हमारी अमाउंट होगी वो 200 रुपये, और जमा में ये क्या दर, दर कितनी है 12%। अब 200 से 200 कट गया, अब 12 से जब हम 100 को कट करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 8.33 यहाँ पे हमारे पास आएगा। और 8.33 को हम क्या कह सकते हैं दोस्तों, 8 साल और 4 महीने हम इसको कह सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे इसका आंसर डी आ जाएगा। तो इसी तरीके से थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देंगे वो हमें करने होंगे, लेकिन आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको ये सभी के सभी क्वेश्चन आ जाएंगे। आप इन फॉर्मूले को याद रखना। अब ये देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा, इस तरह के क्वेश्चन जून 2019 के अंदर आए थे। और इसके अंदर क्या कहा जाता है कि इसके अंदर हमें एक सीरीज़ दी जा दे दी जाती है, जैसे 1 से लेके 50 तक, 100 से लेके 200 तक, और उनमें पूछा जाता है कि इनमें इवन नंबर का जोड़ क्या होगा या नेचुरल नंबर का जोड़ क्या होगा। तो इन क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे बिल्कुल आसानी से ये देखते हैं। ये देखिए इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है कि find the sum of all first 50 natural number. इसने कहा है कि शुरू के 50 प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं। प्राकृतिक संख्याएं जैसे 1 2 3 4 5 6 इस तरीके से कंटिन्यू जो चलती जाए उसे हम कहते हैं प्राकृतिक संख्या कहते हैं, नेचुरल नंबर कहते हैं। तो ये कहते हैं कि 1 से लेके 50 तक जो संख्या है उनका जोड़ कितना होगा वो हमें बताना है। अगर हम ऐसे मैनुअली जोड़ने जोड़ने लगे 1 2 3 4 5 तो ऐसे में हमारा बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अब देखिए इसे फॉर्मूले के थ्रू किस तरह से करेंगे। ये देखिए इन्होंने कहा है कि नेचुरल नंबर, और नेचुरल नंबर का फॉर्मूला यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। अब बात आती है एन। एन यहाँ पे क्या होगा, एन वो होगा जो सबसे लास्ट की जो टर्म हमें दी हुई होती है वो एन, एन होता है। अब देखिए इसमें ये फॉर्मूले में पुट करके देखते हैं। एन यानी कि 50 इंटू में एन प्लस में 1 यानी कि 50 प्लस में 1 यहाँ पे हमने कर दिया और बटे में 2 हमने यहाँ पे कर दिया इस तरीके से। अब देखिए 2 से ये 50 कटेगा तो कितना आ जाएगा, 25 यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा। और यहाँ पे क्या आएगा, आगे हम लिख लेते हैं 25 इंटू में 51 हो गया, ठीक है। अब 25 को 51 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आई थिंक 1275 यहाँ पे इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा 5 सेकंड लगते हैं ये सब करने में। लेकिन अगर आप मैनुअली तरीके से करते हैं, जोड़ जोड़ के देखते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो इसलिए हमें फॉर्मूले भी याद होना ज़रूरी है।
Find the sum of all first fifty even number. यहाँ पे अगर इवन नंबर दे दिया जाए तो हमारा फॉर्मूला क्या लगेगा, एन इंटू में एन प्लस में वन। इसका क्या होगा, पचास इंटू में पचास प्लस में वन, तो ये क्या आ जाएगा दोस्तों, पचास इंटू में फिफ्टी वन। जब हम पचास और इक्यावन को मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा पच्चीस सौ पचास, इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इसको कर सकते हैं। और अगर ये ओड नंबर की बात कर ले, यानी कि विषम संख्या की बात कर ले, तो उसका फॉर्मूला ये लगेगा। इवन वो होते हैं जैसे दो चार छः आठ दस को हम इवन नंबर कहते हैं। तो ये क्वेश्चन वैसे ज़्यादा बार तो नहीं आया है, अभी आया जून 2019 में आया, पहले इस तरह का कोई क्वेश्चन नहीं आया है। तो आप थोड़ा सा ध्यान देना दे लेना, वैसे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो नहीं है ये। और आगे देखते हैं दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा करीब तीन से चार बार अभी तक आ चुका है और ये जून 2019 के एग्ज़ाम में भी आया था इस तरह का क्वेश्चन। इसमें क्या होता है दोस्तों, चार चीज़ें दी हुई होती है और उनमें पूछा जाता है कि कौन सी चीज़ दूसरी चीज़ों से अलग है, वो हमें बताना है। अब इसमें जैसे लखनऊ, ऋषिकेश, इलाहाबाद, पटना यहाँ पे दिया हुआ, हमें बताना है कि कौन सा अलग है। यहाँ पे जो लखनऊ है दोस्तों वो सबसे अलग है, क्योंकि लखनऊ जो है गोमती के किनारे बसता है और ऋषिकेश, इलाहाबाद और पटना ये गंगा किनारे बसते हैं। तो इस तरह से हमें अलग देखना कि कौन सा अलग है। अब इससे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन देख लेते ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब ये देखिए दोस्तों, उदाहरण 48, एक शब्द का चयन करें जो समूह में दूसरे शब्दों से मेल नहीं खाता। अब देखिए यहाँ पे कैलेंडर है, तिथि है, मास है, दिवस है। अब यहाँ पे बिल्कुल आसानी से हम देख सकते हैं कि कैलेंडर, मास, तिथि ये सारे के सारे किसके अंदर आती है, कैलेंडर के अंदर आती है। ये जो तीनों बी सी डी कैलेंडर के पार्ट है, तो जो कैलेंडर है वो थोड़ा अलग हो जाएगा इससे। आगे की 49 नंबर उदाहरण है, निम्नलिखित ऐसे शब्दों का चयन करें जो समूह में दूसरे शब्दों से मेल नहीं खाते। अब देखिए मयूर दिया है, गिद्ध दिया है, हंस दिया है, चिड़िया दिया है। तो इसके अंदर जो हंस जो है, हंस बिल्कुल अलग हो जाएगा। क्यों हो जाएगा दोस्तों? इन सब में केवल हंस ही जल पक्षी है। हंस क्या है जो पानी में तैरता है, लेकिन और जो है चिड़िया है, गिद्ध है, वो मयूर है, वो पानी में तैरते नहीं है। हाँ वैसे नॉर्मली तैर सकते हैं वो, लेकिन उनकी फितरत नहीं है तैरना। ज़्यादातर हंस ही पानी के अंदर तैरता हुआ हम देखते हैं। और इसके अलावा जैसे इस तरह के क्वेश्चन भी आ सकते हैं हमारे एग्ज़ाम के अंदर कि इन्होंने दिया हुआ जैसे लोहा, कॉपर, अब जिंक के आगे क्या आएगा वो हमें बताना है। तो सबसे पहले हमें इन दोनों के अंदर रिलेशन देखना होता है, इन तीनों के अंदर भी हम रिलेशन देख सकते हैं क्या रिलेशन है, और फिर इसमें से देखते हैं कि कौन इनमें से मैच कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो निकल और लोहा पावर जिंक ये क्या है कि सॉलिड स्टेट में होते हैं, तो ये क्या होगा, ठोस धातु होगी ये हमारी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन जो ए बी और डी क्यों नहीं होगा, वो सॉलिड स्टेट में नहीं होता। जो कार्बन जो होती है वो क्या होती है, गैस के रूप में होती है, और जो पारा जो होता है वो हमारा लिक्विड रूप में होता है। तो इस तरह से ये जो निकल जो है ये इन चारों से तीनों से अलग है। तो यहाँ से हमें आंसर निकल जाएगा। अब आगे है दोस्तों हमारे पास आलू, गाजर, मूली। अब इन, इन तीनों से देखते हैं कि कौन सा मेल खाता है। अब देखिए इसने दिया है टमाटर, पालक, तिल और मूंगफली। अब देखिए यहाँ पे आलू, गाजर, मूली ये तीनों के तीनों क्या है, ज़मीन के अंदर उगते हैं, यानी कि एज ए जड़ टाइप में होते हैं ये। इसी तरीके से जो मूंगफली है वो भी ज़मीन के अंदर उगती है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो जिनकी संभावना बनती है आगे आने की। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।